पार्वती के कहने से शनेश्चर का गणेश पर द्रिष्टी पात करना, गणेश के सिर का कटकर गो लोक में चला जाना, पार्वती की मूर्चा, श्री हरी का आगमन और गणेश के धड़ पर हस्ती का सिर जोड़ कर जीवित करना, फिर पार्वती को होश में लाकर बालक को श्री नारायन जी कहते हैं नारद शनेश्चर का वचन सुनकर दुर्गा ने परमेश्वर श्री हरी का स्मरण किया और सारा जगत इश्वर की इच्छा के वशी भूत ही है यों कहा फिर देव वशी भूता पारवती देवी ने कौतुहल वश शनेश्चर से कहा तुम मेरी तथा मेरे बालक की और देखो भला इस निशेक को कौन हटा सकता है तब पारवती का वचन सुनकर शनेश्चर स्वयम मन ही मन यों विचार करने लगे अहो क्या मैं इस पारवती नंदन पर दृष्टी पात करूं अत्वा न करूं क्योंकि यदि मैं बालक को देख लूँगा तो निशे ही उसका अनिश्च हो जाएगा यों कहकर धर्मात्मा शनेश्चर ने धर्म को साक्षी बना कर बालक को तो देखने का विचार किया पर अन्तु बालक की माता को नहीं शनेश्चर का मन तो पहले से ही खिन था उनके कंट ओष्ट और तालू भी सूख गए थे फिर भी उन्होंने अपने बाय नेत्र के कोने से शिशु के मुख की और निहारा मुने शनी की द्रिष्टी पढ़ते ही शिशु का मस्तक धड़ से अलग हो गया तब शनेश्चर ने अपनी आँख फेर ली और फिर वे नीचे मुख करके खड़े हो गए इसके बाद उस बालक का खून से लत्पत हुआ सारा शरीर तो पारवती की गोद में पड़ा रह गया परन्तु मस्तक अपने अभीष्ट गो लोक में जाकर श्री कृष्ण में प्रविष्ट हो गया यह देखकर पारवती देवी बालक को चाती से चिप्टा कर फूट फूट कर विलाब करने लगी और उनमत की भांती भूमी पर गिर कर मुर्चित हो गई तब वहां उपस्थित सभी देवता देवियां परवत गंधर्व शिफ तथा कैलास वासी जन यह द्रिश्य देखकर आश्चर्य चकित हो गए उस समय उनकी दशा चित्र लिखित पुतलिका के समान जड़ हो गई इस प्रकार उन सब को मुर्चित देखकर श्री हरी गरुड पर सवार हुए और उत्तर दिशा में स्थित पुष्प भद्रा के निकट गए वहां पुष्प भद्रा नदी के तट पर वन में स्थित एक गजेंद्र को देखा जो निद्रा के वशीभूत हो बच्चों से घिर कर हथनी के साथ सो रहा था उसका सिर उत्तर दिशा की और था मन पर्मानन से पूर्ण था और वह सुरत के परिश्रम से ठका हुआ था फिर तो श्री हरी ने शीग्र ही सुदर्शन चक्र से उसका सिर काट लिया और रक्त से भीगे हुए उस मनुहर मस्तक को बड़े हर्श के साथ गरुड पर रख लिया गज के कटे हुए अंक के गिरने से हथनी की नींद तूट गई तब अमंगल शब्द करती हुई उसने अपने शावकों को भी जगाया फिर वह शोक से विवहल हो शावकों के साथ बिलक बिलक कर चीतकार करने लगी तत पश्चात जो लक्ष्मी के स्वामी है जिनका स्वरूप परम शांत है जिनके करकमलों में शंक, चक्र, गदा और पद्म शोभा पाते हैं जो पितामभरधारी, परातपर, जगत के स्वामी, निशेक का खंडन करने में समर्थ, निशेक को उत्पन करने वाले, सर्व व् पक, निशेक के भोग के दाता और भोग के निस्तार के कारण स्वरूप हैं, तथा जो गरूड पर आरूड हो, मुस्कुराते हुए सुदर्शन चक्र को घुमा रही हैं, उन परमेश्वर का उसने स्तवन किया, विप्रवर उसकी स्तुती से प्रसन होकर भगवान ने उसे वर दिया और दूसरे गज का मस्तक काट कर इसके धर से जोड दिया, फिर उन भ्रह्म वेता ने भ्रह्म ज्यान से उसे जीवित कर दिया, और उस गजेंद्र के सरवांग में अपने चरण कमल का स्पर्श कराते हुए कहा, गज तु अपने कुटुम्ब के साथ एक कल पर्यं उन्होंने उस बालक को अपनी चाती से चिप्टा लिया और हाथी के मस्तक को सुन्दर बनाकर बालक के धर से जोड दिया, फिर ब्रह्म स्वरूप भगवान ने ब्रह्म ज्यान से हुंकारों चारण किया और खेल खेल में ही उसे जीवित कर दिया, पुन्हे श्री कृष्ण ने पार्वती को सचेत करके उस शिशु को उनकी गोद में रख दिया और आध्यात में ज्यान द्वारा पार्वती को समझाना आरंभ किया, विश्णु ने कहा, शिवे तुम तो जगत की बुद्धी स्वरूपा हो, क्या तुम नहीं जानती कि ब्रह्मा से लेकर कीट पर्य एक योनी में शुब अशुब फल रूप से नित्य प्राप्त होता रहता है, सती इंद्र अपने कर्म वश कीडे की योनी में जन्म ले सकते हैं, और कीड़ा पूर्व कर्म फला अनुसार इंद्र भी हो सकता है, पूर्व जन अमर्जित कर्म फल के बिना सीह मक्षी को मारने में भी असमर्थ है और मच्छर अपने प्राक्तन कर्म के बल से हाथी को भी मार डालने की शक्ती रखता है सुक तुक भैशोक आनंद ये कर्म के ही फल हैं इनमें सुक और हर्ष उत्तम कर्म के और अन्यपाप कर्म के परिणाम हैं कर्म का भोग शुप अशुब रूप से इह लोक अथ्वा पर लोक में प्राप्त होता है परंतु कर्म और पार्जन के योग्य पुर्ण्यक्षेत्र भारत ही है स्वयम श्री कृष्ण कर्म के फल दाता विधी के विधाता मृत्यू के भी मृत्यू काल के काल निशेक के निशेक करता संहर्ता के भी संहारक पालक के भी पालक, परातपर, परि पूर्णतम, गो लोकनात हैं, हम ब्रह्मा, विष्नु और महेश्वर जिस पुरुष की कलाए हैं, महा विराट जिसका अंश है जिसके रोम विवर में जगत भरे हैं, कोई-कोई उनके कलांश हैं और कोई-कोई कलांश के भी अंश हैं, और जो सम्पू उन चराचर जगत स्वरूप हैं उन्हीं श्री कृष्ण में विनायक स्थित है इस प्रकार श्री विश्णु का कथन सुनकर पार्वती का मन संतुष्ट हो गया तब वे उन गदाधर भगवान को प्रणाम करके शीशु को दूद पिलाने लगी तदनंतर प्रसन्न हुई पार भक्ति पूर्वक उन कमलापती भगवान विश्णु की स्तुती की तब विश्णु ने शिशु को तथा शिशु की माता को आशीरवाद दिया और अपने आभूशन कौस्तुब मनी को बालक के गले में डाल दिया ब्रह्मा ने अपना मुकुट और धर्म ने रत्न का रमशह देवियों ने तथा उपस्तित सभी देवताओं, मुनियों, पर्वतों, गंधर्वों और समस्त महीलाओं ने यतोचित रूप से रत्न प्रदान किये। उस समय महादेवजी का हृदय अत्यंत हर्ष्मग्न था वे विश्णु का स्तवन करने लगे। नारद वहां मरकर जीवित हुए बालक को देख कर शिव पार्वती ने ब्रहमनों को असंख्य रत्न दान किये। मरे हुए बालक के जी उठने पर हर्ष गदगद हुए हिमाले ने वंदियों को एक सो हाथी और एक सहस्त्र गोडे प्रदान किये। तथा देवगन हर्षित ह ब्रहमनों को और सभी नारियों ने वंदियों को दान दिया। लक्ष्मी पती विश्नु ने मांगलिक कार्य संपन कराया। ब्रहमनों को भोजन से त्रिप्त किया और वेदों तथा पुरानों का पाठ कराया। तथ पश्चात शनेश्चर को लज्जा युक्त देखकर पा विश्नु आदी देवताओं द्वारा गनेश की अगर पूजा पार्वती कृत विशोष अप्चार सहित गनेश पूजन विश्नु कृत गनेश स्तवन और संसार मोहन नामक कवच का वर्णन श्री नारायन जी कहते हैं नारत तदनंतर विश्नु ने शुब जमय आने पर हवस तुम सर्व पूज तथा योगिंद्र हो यों कहकर श्रीहरी उसके गले में वनमाला डाल दी और उसे मुक्ति दायक ब्रह्मग्यान तथा संपून सिध्या प्रदान करके अपने समान बना दिया फिर शोडशोपचार की सुन्दर वस्तुएं दी और मुनियों तथा द पुनह सनातन श्रीहरी ने उन मुनियों को बुलवा कर उसे आशिरवात दिलाया तदनंतर सभी देव देवियों तथा मुनियों आदी ने अनेक प्रकार के उपहार श्रीगनेश को दिये और पिर क्रमशह उन्होंने भक्ति पूर्वक उसकी पूजा की नारद तदनंतर द्वारा वेद मनत्रो चारण पूर्वक उसे स्नान कराया और अगनी में तपा कर शुद्द किये हुए दो वस्त्र दिये फिर पाद्द के लिए गोदावरी का जल अर्ग के लिए गंगा जल और आचमन के तू दुरुआ अक्षद पूश्प और चंदन से युक्त पुश पुश्प तुल्सी के अतिरिक्त पूजोप योगी तरह तरह के पत्र चंदन अगरू कस्तूरी कुमकुम धेर के धेर रत्न प्रदीप और धूप सादर समर्पित किये तत्पश्चात उसे प्रिये लगने वाले नैवैध्यों तिल के लड़ू जो और गेहुं के चूड प पनोहर पक्वान शंक्रा मिश्रित स्वादिष्ट स्वास्तिक के आकार का बना हुआ त्रिकोन पक्वान विशेश गुड युक्त खीर चिवड़ा और अगनी के चावल के आटे के बने हुए पदार्थ नाना प्रकार के वेंजनों के साथ पहार लगा दिया नारत फिर उस के खजूर कैथ जामुन आम कटहल केला और नारियल के असंग के फल दिये इनके सिवा और जो भी रितु के अनुसार विभिन देशों में उत्पन्न हुए स्वादिष्ट वे मधुर पके हुए फल थे उन्हें भी महमाया ने समर्पित किया पुनह आच्मन और पान करने के लिए अत्यंत निर्मल करपूर आदी से सुवासित स्वच्छ गंगा जल दिया नारद इसके बाद उसी प्रकार सुवासित उत्तम रमणी पान के बीड़े और वायन से परिपूर्ण सेकड़ों स्वण पात्र दिये तदनंतर मेंका हिमालय हिमालय के पुत्र और प्रिय अत सर्व सिद्धी प्रदेशाय विगनेशाय नमो नमह इसी मंत्र से भक्ति पूर्वक वस्तुएं समर्पित करके परमानंद से मंगन थे इस मंत्र में 32 अक्षर हैं यह संपूर्ण कामनाओं का दाता धर्म अर्थ काम मोक्ष का फल देने वाला और सर्व सिद्धी प्रद है इ जाता है उसके नाम स्परण से सारे विगन भाग जाते हैं निश्य ही एक महान वक्ता महा सिद्ध संपूर्ण सिद्धियों से संपन स्रेष्ट कवियों में भी स्रेष्ट गुणवान विद्वानों के गुरू का गुरू तथा जगत के लिए साक्षात व्याकपती हो जाता ने इस मंत्र से शिशु की पूजा करके अनेक प्रकार के बाजे बजवाय उत्सव कराया ब्राम्वनों को भोजन से त्रिप्त किया फिर उन ब्राम्वनों को तथा विशेष्टया वंदिनों को दान दिया श्री नारायन जी कहते हैं नारद तदनंतर उस सभा के बीच परनतु आपके अनुर्व निरूपन करने में मैं सरवता असमर्त हूं क्योंकि आप इच्छा रहित संपूण देऊ में स्रेष्ठ सिद्धों और योग्यों के गुरू सर्व सुरूप सरवेश्वर ज्यान राशी स्वरूप अव्यक्त अविनाशी नित्य सत्य आत्म भक्तों पर अनुग्रह करने वाले श्रेष्ट वरणी वर्दाता वर्दानियों के भी इश्वर सिध्ध सिध्धि स्वरूप सिध्धि दाता सिध्धि के साधन ध्यान से अतिरिक्त ध्ये ध्यान द्वारा असाध्य धार्मिक धर्म स्वरूप ध्यान के ग्याता धर्म और आश्रय श्त्री पुरुष और नपुन्सक के सुरूप में विराजमान तथा इनकी इंद्रियों से परे सबसे आदी अगर पूजी सर्व पूजी गुण के सागर स्वेच्छा से सगुण ब्रह्म तथा स्वेच्छा से ही निर्गुण ब्रह्म का रूप धारन करने वाले प्रकृति से परे प्राकृत रूप हैं शेश अपने सहस्त्रों मुख से आपके स्तूति करने में मैं असमर्थ हूं आपके स्तवन में मैं पंजमुख महेश्वर समर्थ हैं ना चत्रमुख ब्रह्मा ही ना ही सरस्वती की शक्ति है और ना ही मैं कर सकता हूं ना चारों वेदवादियों की क्या गणना इस प्रकार देवसभा में देवताओं के साथ सुरेश्वर गणेश की इस्तुति करके सुराधिश रमापति मौन हो गए मौने जो मनुष्य एकाकरचित हो भक्ति भाव से प्राता मध्यान और साहे काल इस विश्णुकृत गणेश तोत्र का सतत पाठ करता है विगनेश्वर उसके समस्त विगनों का विनाश कर देते हैं सदा उसके सब कल्यानों की वृध्धी करते हैं और वो स्वयम कल्यान जनक ह हो जाता है जो यात्रा काल में भक्ति पूर्वक इसका पाठ करके यात्रा करता है निसंदिह उसकी सभी अभिसंट प्ouleब हो जाती है उसके द्वारा देखा गया दुस्वपन सुसवपन में परिनीथ हो जाता है उसके दारुन ग्रह पीडा नहीं भोगनी पड़ती उसके का विनाश और बंदूं का विशेश उतकर्ष होता है निरंतर विग्नों का शय और सदा संपत्ति की वृद्धी होती रहती है उसके घर में पूत्र पौत्र को बढ़ाने वाली लक्षमी तीर रूप से निवास करती है वह इस लोक में संपून एश्वरों का भागी होकर अंत के मनोहर पूजन को तो मैंने सुन लिया अब मुझे जन्मृत्यू के चक्र से छुडाने वाले कवच को सुनने के इच्छा है श्रे नारायन ने कहा नारत उस देवसभा के मध्धे जब गणेश की पूजा समाप्त होई तब सनेश्चर ने सब के तारत जगत गुरू विश उस विग्ण के प्रशमन के लिए मैं उस कवच को धारन करूँगा तदनंतर भगवान विश्णू ने कवच की गोपनियता और महिमा बतलाते हुए कहा सूर्य नंदन दस लाग जब करने से कवच सिद्ध हो जाता है जो मनुष्य कवच सिद्ध कर लेता है बुमृत्यू को जीतने में समर्थ हो जाता है सिद्ध कवच वाला मनुष्य उसके ग्रहन पांड से भूतल वागमी चिरजीवी सरवत्र विजयी और पुज्य हो जाता है इस माला मंत्र को तथा इस पुन्य कवच को धारन करने वाले मनुष्य के सारे पाप निश्य ही नश्ठ हो जाते हैं भूत, प्रेत, पिशाच, कुश्मांड, ब्रह्मराक्षष, डाकनी, योगिनी, वेताल, आधी, बाल गरह, गरह तता शेत्रपाल, आधी कवच के शब्द मात्र श्रवन से भैभीत होकर भाग खड़े होते हैं। जैसे गरुड के निकट सर्प नहीं जाते, उसी तरह कवच धारी पुरुषों के सन निकट, आधी, व्याधी और भैदायक शोग फटकते नहीं। इसे अपने सरल्स भाव वाले गुरुभक्त शिश्य को भी बतलाना चाहिए। ये मेरे मस्तक की रक्षा करें। ओम लम श्री लंबोदराय स्वाहा सदा गंड स्थल की रक्षा करें। ओम कलीम हीम विगनाशाय स्वाहा सदा कानों की रक्षा करें। ओम श्री गम गजाननाय स्वाहा सदा कंधु की रक्षा करें। ओम श्री विनाकाय स्वाहा सदा प्रिष्ट भाग की रक्षा करें। ओम कलीम हीम कंकाल की और गम वक्षिस्थल की रक्षा करें। विगन हिंता हाथ पैर और सरवांग को सुरक्षित रखें। पूरुदेशा में लंबोदर और अगनी कोण में विगन नायक रक्षा करें। दक्षिन में विगनेश और नैरिर्त कोण में गजानन रक्षा करें। पश्चिम में पार्वति पुत्र वावव्य कोण में शंकरात्मज उत्तर में परिपून्तम श्रीकृष्ण का अंश इशान कोण में एकदंत और उर्दु भाग में हिरंब रक्षा करें अधो भाग में सर्वपूज गणाधि पती तथा सब और से मेरी रक्षा करें सयन और जागरन काल में योगियों के गुरु मेरा पालन करें वत्स इस प्रकार जो संपून मंत्र समूहों का विग्रह स्वरूप है उस परम उद्भूत संसार मोहन नामक कवच का तुमसे वर्णन कर दिया सूरिनन इसे प्राचीन काल में गोलोक के वरंदावन में रास मंदल के अउसर पर स्रीक्रिष्ट ने मुझे विनीद किया था वही तुम्हें प्रदान कर दिया है तुम इसे जिस किसी को मद्दे डालना ये परमश्रेष्ट सर्वपूज और संपून संकटों से उबारने वाला है जो मनुष्य विधिपुर्वक गुरू की अभ्यर्चना करके इस कवच को गले में अत्वा दक्षिन भुजा पर धारन करता है वो निसंदेह विष्णु ही है ग्रहेंद्र हजारों अशुमेध और सैकड़ों वाजपे यग इस कवच की सोलुई कला की समानता नहीं कर सकते जो मनुष्य इस कवच को जाने बिना शंकर सुवन श्री गने शुप हो गए तब समीप में इस्ठित पर्मानंद में निमगन हुए देवताओं ने कहा पार्वति को देवताओं द्वारा कार्तिके का समाचार प्राप्त होना, शिवजी का कृतिकाओं के पास दूतों का भेजना, वहां कार्तिके और नंदी का समवाद तदनंतर पहले शंकर का वीर्य पृत्वी पर गिरने से कार्तिके के उत्पन होने की बात आई थी उसी के संबंध में बात छिरने पर श्री धर्म ने कहा भगवन प्रकोप के कारण रती से उठते हुए शंकर जी का वह अमोग वीर्य भूतल पर गिरा था ये मुझे ग्यात है भूमी ने कहा ब्रह्मन उस वीर्य का वहन करना अत्यंत कठिन था इसलिए जब मैं उसका भार सहन न कर सकी तब मैंने उसे अगनी में डाल दिया अतह मुझ अबला को शमा कीजिए अगनी ने कहा जगननात मैंने भी उस वीर्य का भार उठाने में असमर्थ होकर उसे सरकंडों के वन में फैंक दिया भला दुर्बल का पुरुशार्थ ही क्या और उसका यश ही कैसा वायू ने कहा विश्णो स्वर्ण रेखा नदी के तट कर सरकंडों में गिरा हुआ वह वीर्य तुरंथी अत्यंत सुंदर बालक हो गया श्री सूर्य ने कहा भगवन काल चक्र से प्रेरित हुआ मैं उस रोते हुए बालक को देखकर अस्ताचल की और चला गया क्योंकि मैं रात में ठहरने के लिए असमर्थ हूं चंद्रमा ने कह विश्णों उसी समय कृतिकाओं का समुदाय बद्रिका आश्रम से आ रहा था उन्होंने उस रुदन करते हुए बालक को देखा और उसे उठाकर वे अपने भवन को चली गई जल ने कहा प्रभो कृतिकाओं ने उस रोते हुए शिशु को अपने घर लाकर और उसके भावशाली था दोनों संध्याओं ने कहा भगवन इस समय वह बालक छेहों कृतिकाओं का पौश्य पूत्र है उन्होंने स्वयम ही प्रेम पूर्वक उसका कार्ति के ऐसा नाम रखा है रातरी ने कहा प्रभो वे कृतिकाओं उस बालक को आखों से ओजल नहीं करती हैं उन वह पुत्र कहलाता है दिन ने कहा देव जो जो वस्तुएं त्रिलोकी में दुरलब हैं और अपने स्वात के लिए प्रशंसित हैं उन्हीं को वे उस बालक को खिलाती हैं जब उस सभा में उन सब लोगों ने प्रसन्न मन से श्री हरी से यों कहा तब उनके उस कथन को सुनक मधु सुदन संतुष्ट हो गए पुत्र का पूरा समाचार पाकर पार्वती का मन हर्श से खिल उठा उन्होंने ब्रह्मनों को करोडों रत्न बहुत सा धन और विभिन्य प्रकार के सभी वस्त्र दिये तत पश्चात लक्ष्मी सरस्वती सावित्री मेना आदी सभी ने तथा विष्णु आदी सभी देवताओं ने ब्रह्मनों को धन दिया श्री नारायन कहते हैं मुने पुत्र का समाचार मिल जाने पर जब विष्णु देवगंड मुनी समुदाए और परवतों ने पार्वती सहित शंकर को प्रेरित किया तब उन्होंने लाखों क्षेत चत्रपाल, भूत, बेताल, यक्ष, कूश्मांड, भ्रह्मराक्षस, डाकिनी, योगिनी और भैरवों के साथ महान बल पराकरम संपन्वीर भद्र, विशालाक्ष, शंकुकर्ण, कबंध, नंदीश्वर, महाकाल, वज्रदंद, भगंदर, गोधा मुक, दधी मुक, आदी दूतों को जो धधकती हुई आग की लपट के समान उद्दीप्त हो रहे थे भेजा, उन सभी शिव दूतों ने जो नाना प्रकार के शस्त्र अस्त्रों से सुसजित थे, शिग्रही जाकर कृतिकाओं के भवन को चारों ओर से घेर लिया, उन्हें देखकर सभी कृतिकाओं का मन भए से व्याकुल हो गया, तब वे भ्रह्मतेज से उद्दीप्त होते हुए कार्तिके के पास चाकर कहने लगी, कृतिकाओं ने कहा, बेटा कार्तिके, असंख्यों कराल सेनाओं ने भवन को चारों ओर से घेर लिया है, और हमें पता भी नहीं है कि ये किसकी हैं, तब कार्तिके बोला, माताओ, आप लोगों का भए दूर हो जाना चाहिए, मेरे रहते आपको भए कैसा, ये कर्म भोग दुर निवारिय है, इसे कौन हटा सकता है, इसी बीज, सैनापती नंदिकेश्वर भी वहां कार्तिके के समक्ष उपस्तेत हुए और कृतिकाओं से बोले, नंदिकेश्वर ने कहा, भ्राता, संगहार करता सुर्ष रेष्ठ शंकर और माता पार्वती द्वारा भेजे गए शुप समाचार को मुझसे श्रवन करो। तब विश्णु ने तुम्हारी प्राप्ति के निम्मित क्रमशह उन सभी देवों से पूछा, उनमें से प्रत्येक ने यतोचित उत्तर भी दिया। उन्ही में धर्म अधर्म के साक्षी, धर्म आती सभी देवताओं ने परमेश्वर को तुम्हारे यहां कृतिकाओं के भवन में रहने की सूचना दी। प्राचीन काल में शिव पार्वती की जो एकांत क्रीडा हुई थी, उसमें देवताओं द्वारा देखे जाने पर शंभू का शुक्र भूतल पर गिर पड़ा था। भूमी ने उस शुक्र को अगनी में और अगनी ने उसे सरकंडों के वन में फैंक दिया था। वहां से इन क्रितिकाओं ने तुम्हें पाया है। अब तुम अपने घर चलो, वहां तुम्हें संपूर्ण शस्त्र अस्त्रों की प्राप्ती होगी। विश्णु देवताओं को साथ लेकर तुम्हारा अभिशेक करेंगे और तब तुम तारका सुर का वध करोगे। तुम विश्व संहर्ता, शंकर के पुत्र हो। अतह ये क्रितिकाओं तुम्हें उसी तरह नहीं छिपा सकती। जैसे शुष्क व्रिक्ष अपने कोटर में अगनी को गुप्त नहीं रख सकता। तुम तो विश्व में दीप्ती मान हो। इन क्रितिकाओं के घर में तुम्हारी उसी प्रकार शोभा नहीं हो रही है। जैसे महा कूप में पड़े हुए चंद्रमा शोभित नहीं होते। जैसे सूर्य मनुश्यों के हाथों की ओट में नहीं छिप सकते। उसी तरह तुम भी इनके अंग तेज से आच्छादित ना होकर जगत को प्रकाशित कर रहे हो। शंभू नंदन तुम तो जगत व्यापी विश्णू हो अतह इन कृतिकाओं के व्याप्य नहीं हो। जैसे आकाश किसी का व्याप्य नहीं है बलकि वह स्वयम ही सबका व्यापक है। तुम विश्यों से निरलिप्त योगींद्र हो तथा विश्व के आधार और ऐसी दशा में कृतिकाओं के भवन में तुम सरवेश्वर का निवास होना उसी प्रकार संभव नहीं है जैसे एक शूद्र गोरईया के उदर में गरुड का रहना असंभव है। तुम भक्तों के लिए मूर्तिमान अनुक्रह तिथा गुणों और तेजों की राशी हो। द भक्ति हिन मनुश्यों को हरी की उत्कृष्ट भक्ति का ज्यान नहीं होता। उसी तरह ये कृतिकाओं तुम्हें कैसे जान सकती हैं क्योंकि तुम अनिर्वच्निय हो। भ्राता जो लोग जिसके गुण को नहीं जानते वे उसका अनादर ही करते हैं। जैसे मेंड़क एक स साथ रहने वाले कमलों का आदर नहीं करते। कार्तिके ने कहा भ्राता जो भूत भविश्यत वर्तमान तीनों का ग्यान है वह सब मुझे ग्यात है। तुम भी तो ग्यानी हो क्योंकि मृत्यूंजे के आश्रित हो। ऐसी दशा में तुम्हारी क्या प्रशंसा की जाए। भ निर्वृत्ति लाप करते हैं। वे चाहे संत हो अत्वा मूर्ख हो जिन्हें कर्म भोग के परिणाम स्वरूप जिस योनी की प्राप्ती हुई है। वे विश्णु माया से मोहित होकर उसी योनी को बहुत बढ़कर समझते हैं। जो सनातनी विश्णु माया सबकी आदी सर वस्व प्रदान करने वाली और विश्व का मंगल करने वाली है। उन्हीं जग जन्नी ने इस समय भारत वर्ष में शैल राज की पत्नी के गर्भ से जन्मधारण किया है। और दारून तपस्या करके शंकर को पती रूप में प्राप्त किया है। ब्रह्मा से लेकर त्रिण पर्यंत सारी श्रिष्टी कृत्रिम है अतेव मिथ्या ही है सभी श्री कृष्ण से उत्पन हुए हैं और समय आने पर केवल श्री कृष्ण में ही विलीन हो जाते हैं प्रत्यक कल्प में श्रिष्टी के विधान में मैं नित्य होते हुए भी माया से आभध्ध होकर जन्म धार करता हूं उस समय प्रतेक जन्म में जगत जन्नी पारवती मेरी माता होती है जगत में जितनी नारियां हैं वे सभी प्रकृती से उत्पन हुई हैं उनमें से कुछ प्रकृती की अंच भूता हैं तो कुछ कलात्मिका तथा कुछ कलांच के अंच से प्रकट हुई हैं ये ज्या तता उपहार से मेरा पालन पूशन किया है अतह मैं उनका पोश्य पुत्र हूँ और पोशन करने के कारण ये मेरी माताएं हैं साथ ही मैं उन प्रकृती देवी का भी पुत्र हूँ क्योंकि तुम्हारे स्वामी शंकर जी के वीर्य से उत्पन हुआ हूँ नंदिकेश्वर मैं गिरी राज नंदिनी के गर्ब से उत्पन नहीं हुआ हूँ अतह जैसे वे मेरी धर्म माता हैं वैसे ही ये कृतिकाएं भी सर्व सम्मती से मेरी धर्म माताएं हैं क्योंकि स्थन पिलाने वाली, गर्ब में धारन करने वाली, भोजन देने वाली, गुरु पत्नी, अभीष्ट देवता की पत्नी, पिता की पत्नी, कन्या, बेहन, पुत्र वधू, पत्नी की माता, माता की माता, पिता की माता, सहोधर भाई की पत्नी, माता की बेहन, पिता की बहन तथा मामी ये सोलहें मनुश्यों की वेद विहित माताएं कहलाती हैं ये कृतिकाएं संपूर्ण सिध्यों की ग्याता परम एश्वर्य संपन और तीनों लोकों में पूजित हैं ये एक शूद्र नहीं है बलकि ब्रह्मा की कन्याएं हैं तुम भी सत्व संपन तथा विष्णु ने तुम्हें भीजा है अतह चलो मैं तुम्हारे साथ चलता हूं वहां देव समुदाय का दर्शन करूंगा कार्तिके का नंदिकेश्वर के साथ कैलास पर आगमन उनका स्वागत सभा में जाकर विष्णु आदी देवों को नमस्कार करना और शुब आशीरव श्री नारायन जी कहते हैं नारद शंकर सुवन कार्तिके नंदिकेश्वर से यों कहकर शीग्रही कृतिकाओं को समझाते हुए नीती युक्त वचन बोले कार्तिके ने कहा माताओ मैं देव समुदाय बंधुवर्ग तथा माता को देखना चाहता हूं अतह शंकर जी के प्रदान करें सारा जगत शुबदायक जन्मकर्म संयोग वियोग सभी देव के अधीन हैं देव से बढ़कर दूसरा कोई बली नहीं है वह देव श्री कृष्ण के वश में रहने वाला है क्योंकि वे देव से परे हैं इसलिए संत लोग उन एश्वर्य शाली परमात्मा का निरंतर भजन करते हैं अविनाशी श्री कृष्ण अपनी लीला से देव को बढ़ाने और घटाने में समर्थ हैं उनका भक्त देव के वशीभूत नहीं होता ऐसा निर्णेत है इसलिए आप लोग इस दुख दायक मोह का परित्या कीजिए और जो सुक दाता मोक्षप्रत स संसार सर्वस्व जन्म मृत्यू के भए का विनाश करता पर्मानंद के जनक और मोह जाल के उच्छेदक हैं तथा ब्रह्मा विश्णू और शिव आदी सभी देवगन जिनका निरंतर भजन करते हैं उन गोविंद की भक्ति कीजिए इस भवसागर में मैं आप लोगों का संसार परवाह का वह सारा कर्म फेन की भांती पुंजी भूत हो गया है संयोग अत्वा वियोग यह सब इश्वर की इच्छा से ही होता है यहां तक की सारा ब्रह्मान इश्वर के अधीन है वह भी स्वतंत्र नहीं है ऐसा विद्वान लोग कहते हैं सारी त्रिलो की जल के ब मोहित्चित वले लोग इस अनित्य जगत में माया का विस्तार करते हैं परंतु जो कृष्ण परायन संथ हैं वे जगत में रहते हुए भी वायू की भांती लिप्त नहीं होते इसलिए माताओ आप लोग मोह का परित्याग करके मुझे जाने की आग्या दीजिए यों कहकर जी के पार्षदों के साथ यात्रा के लिए प्रस्थान किया इसी बीज उन्होंने वहां एक उत्तम रत को देखा वह बहु मूल्य रतनों का बना हुआ था जिसे विश्व कर्मा ने भली भांती निर्मान किया था उसमें स्थान स्थान पर मानिक्य और हीरे जड़े गए थ पारिजात पुश्पों की माला वली से वह सुशोभित था मनियों के दरपन तथा श्वेद चम्वरों से वह अत्यंत उद्भासित हो रहा था और चित्रकारी युक्त रमनिय क्रीडा भवनों से वह भली भांती सुसजित था वह मनोहर तो था ही उसका विस्तार भी बड़ा था उसमें सौ पहिये लगे थे उसका वेग मन के समान था और श्रेष्ठ पार्षद उसे घेरे हुए थे उस रत को पार्वती ने भेजा था उस रत पर कार्तिके को चड़ते देख कर कृतिकाओं का हृदय दुख से फटा जा रहा था उनके केश खुल गए थे और वे शोक से व्याकुल थी सहसा चेतना प्राप्त होने पर अपने सामने सकंद को देख वे अत्यंत शोक के कारण ठगी सी रह गई फिर वहीं भैवश उनमत की भांती कहने लगी कृतिकाओं ने कहा हाई अब हम लोग क्या करें कहा चली जाएं बेटा हमारे आश्रे तो तुम ही हो इस तुम्हारे लिए धर्म संगत बात नहीं है हम लोगोंने बड़े स्नेह से तुम्हें पाला पोसा है अतह तुम धर्मा अनुसार हमारे पुत्र हो भला उपयोक्त पुत्र मात्र वर्गों का परित्याक कर दे यह भी कोई धर्म है यों कहकर सभी कृतिकाओं ने कार्तिके को से चिपका लिया और पित्र वियोग जन्या दारुण दुख के कारण वे पुन्हे मुर्चित हो गई मुने तत पश्चात कुमार कार्थिके ने अध्यात्मिक वच्णों द्वारा उन्हें समझाया और फिर उनके तथा पार्षदों के साथ वे उस रत पर सवार हुए मुने यात्रा काल में उन्होंने अपने सामने सांड, गजराज, गोडा, जलती हुई आग, भरा हुआ सुवर्ण कलश, अनेक प्रकार के पके हुए फल, पति पुत्र से युक्त स्त्री, प्रदीप, उत्तम मनी, मोती, पुष्प माला, मचली और चंदन, इन मांगलिक वस्तुओ को वाम भाग में श्रिगाल, नकुल, कुम्भ और शुप दायक शव को तथा दक्षिन भाग में राजहंस, मयूर, खंजन, शुप, कोकिल, कबूतर, शंक चिल, मांगलिक चक्रवाग, कृष्ण सार म्रिग, सुर्भी और चमरी गौं, श्वेक चमर, सवत्सा धेनू और हरी कीर्तन तथा घंटा और शंक का शब्द होने लगा, इस प्रकार मंगल शकुनों को देखते तथा सुनते हुए, कार्ति के आनंद पूर्वक उस मन के समान वेकशाली रत के द्वारा, क्षण मातर में ही पिता के मंदिर पर जा पहुँँचे, वहां कैलास पर पहुँच कर वे अविनाशी वट वरिक्ष के नीचे, कृतिकाओं तथा श्रेष्ठ पार्षदों के साथ कुछ देर के लिए ठहर गए, उस नगर के राजमार्क बड़े मनुहर थे, उन पर चारों और पदमराग और इंद्र नील मनी जड़ी हुई थी, समोह के समोह केले के खंबे ग सुशोभित था, उस पर चंदन मिश्रित जल का छड़काव किया गया था, असंख्यों रत्न प्रदीपों तथा मणियों से उसकी विशेश शोभा हो रही थी, वे सदा उत्सवों से व्याप्त, हाथों में दूप और पुश्प लिये हुए, वंदियों और भ्रामनों से य रस्वती, दुर्गा, सावित्री, तुलसी, रती, अरुन्धती, अहल्या, दिती, सुंदरी तारा, अधिती, शत रूपा, शची, संध्या, रोहिनी, अंसुया, स्वाह, संघ्या, वरुनपत्नी, आकूती, प्रसूती, देवहूती, मेनका, एक रंग तथा एक प्रकृती पाली मैनाग पत्नी वसुंधरा और मंसा देवी को आगे करके वहां आई तद नंतर देवगण मुनी समुदाये परवत गंधर्व तथा किन्नर सबके सब आनंद मगन हो कुमार के स्वागत में गए महेश्वर भी नाना प्रकार के बाजों रूद्र गणों पार्शदों भैर तद क्षेत्रपालों के साथ वहां पधारे तत पश्चात शक्तिधारी कार्तिके पार्वती को निकट देखकर हर्श गदगद हो गए उस समय वे तुरंथी रत से उतर पड़े और सिर जुका कर उन्हें प्रणाम करने लगे तब पार्वती ने कार्तिके को देखकर लक्ष भाशन किया और उन्हें अपनी गोद में उठाकर वे चुमने लगी फिर शंकर देवगण परवत शैल पत्नियों पार्वती आदी देवियों तथा सभी मुनियों ने कार्तिके को शुभाशीरवाद दिया तद नंतर कुमार गणों के साथ शिव भवन में आए वहां सभा क के मध्य में उन्होंने एक शीर सागर में शयन करने वाले भगवान विश्णु को देखा वे रत्न भर्णों से विभूशे थो रत्न सिंहासन पर विराज मान थे धर्म ब्रह्मा इंद्र चंद्रमा सूर्य अगनी वायू आदी देवता उन्हें गेरे हुए थे उनका मुख प्रसन था तथा उस पर थोड़ी थोड़ी मुस्कान की चटा च्छा रही थी वे भक्तों पर अनुग्रह करने के लिए कातर हो रहे थे उन पर श्वेट चमर डुलाया जा रहा था और देवेंद्र तथा मुनींद्र उनका स्तवन कर रहे थे उन जगननात को देखकर कार्त चो आया उन्होंने भक्ति भाव पूर्वक सिर जुका कर उन्हें प्रणाम किया इसके बाद ब्रह्मा धर्म देवताओं और हर्शित मुनिवरों में प्रतेक को प्रणाम किया और उनका शुभाशीरवात पाया फिर बारी-बारी से सबसे कुशल समाचार पूच कर वे एक प्रत्न सिंहासन पर बैठे उस समय पार्वती सहित शंकर ने भ्रह्मनों को बहुत सा धन दान किया कार्तिके का अभिशेक तथा देवताओं द्वारा उन्हें उपहार प्रदान श्री नारायन जी कहते हैं नारत तद्रनंतर जगदीशुवर विश्णू ने प्रसन्न मन से शुब मुहुरत निश्य करके कार्तिके को एक रमणी सिंहासन पर बैठाया और कौतुकवश नाना प्रकार के जांज मंजीरा तथा यंत्र में बाजे बजवाए और अमुल्य रत्नों के बने हुए सैकड़ों घड़ों से जो वेद मंत्रों द्वारा अभिक्षिक्त तथा चंपून तिर्थों के जलों से परिपूर्ण थे कार्तिके को हर्ष पूर्वक्स नान कराया तथ कार्तिके को प्रसंद मन से बहुमुल्य रत्नों द्वारा निर्मित किरिट दो मांगलिक बाजुबंद अमुल्य रत्नों के बने हुए बहुत से आभूशन अगनी में तपाकर शुद्ध किये हुए दो दिव्यवस्त्र शीर्षागर से उत्पन्न हुई कोस्तुब मनी और और समस्त जीवों पर दया समर्पित की शिव ने पर्मोत कृष्ट मृत्यूंजय ग्यान संपूर्ण शास्त्रों का ग्यान निरंतर सुख प्रदान करने वाला परम्मनोहर तत्त्व ग्यान योग सत्व सिध्धी सत्व परमदुरलब ब्रम्ह ग्यान त्रिशूल पिनाक फर सा शक्ती पाशुपताष्ट्र धनुष और संधान संहार के ज्यान सहित संहाराष्ट्र अर्पित किया वरुन ने श्वेच्छत्र और रत्नों की माला महेंद्र गजराज अम्रित सागर ने अम्रित का कलश चूर्य ने मन के समान वेग वाली रत और मनोहर कवच यम ने दम दंड और अगनी ने बहुत बड़ी शक्ति प्रदान की इसी प्रकार अनान्य सभी देवताओं ने भी हर्ष पूर्वक नाना प्रकार के शस्त्र उन्हें भेंट किये काम देव ने हर्ष मगन होकर उन्हें काम शास्त्र और शीर सागर ने अमुल्य रत्न तथा रत्नों के बने हुए विशिष्ट नुपूर दिये पारवती का मन तो उस समय पर्मानंद से विमगन था उन्होंने मुस्कुराते हुए महाविध्या सुशील विध्या मेधा दया स्मृति अत्यंत निर्मल बुद्धी शांती तृष्टी पुष्टी शमा धृती श्रीहरी में सुद कर लेने वाली अत्यंत सुंदरी थी जिसे विद्वान लोग शिशुओं की रक्षा करने वाली महाशश्टी कहते हैं वैवाहिक विधी के अनुसार वेद मंत्रों चारण पूर्वक कार्थी के अर्पित कर दिया इस प्रकार कुमार का अभिशेक सभी देवता करके मुनीग और गंधर्व जगदिश्वरों को प्रणाम करके अपने अपने घर चले गए नारत इसके बाद शंकर ने नारायन ब्रह्मा और धर्म के स्तुति की और धर्म का अलिंगन करके परंप्रिय श्रीहरी को मस्तक जुकाया तदनंतर शंकरद्वारा सत्कृत होकर शैल राज हिमा कुछ समय बीतने के बाद शंकर ने पुना उन सभी देवों को बिलाकर विवाह विधी के अनुसार पुष्टी को महात्मा गणेश के हाथों समर्पित कर दिया इस प्रकार दोनों पुत्रों तथा गणों के साथ रहती हुई पार्वती का मन बड़ा प्रसन्न था वे पूजन और विवाह तथा गणेश का विवाह ये सारा व्रतान तुमसे वर्णन कर दिया अब तुम्हारे मन में और कौन सी अभिलाशा है फिर और क्या सुनना चाहते हो गणेश के शिरश छेदन के वर्णन के प्रसंग में शंकर द्वारा सूर्य का मारा जाना कश्यप का शाप देना सूर्य का जीवित होना और माली सुमाली की रोग निव्रति नारत ने पूछा महाभाग नारायन आप तो वेद वेदांगों के परमगामी विद्वान है परमेश्वर मैं आप से एक बहुत बड़े संदेह का समाधान जानना चाहता हूं प्रभो जो देवेश् महात्मा शंकर के पुत्र तथा विग्णों के विनाशक हैं उन गणेश्वर के लिए जो विग्ण घटित हुआ उसका क्या कारण है जब परिपूर्णतम परात पर परमात्मा श्रीमान गो लोपनात स्वयम ही अपने अंश से पार्वती के पुत्र होकर उत्पन हुए थे तब उन ग्रह अधिराज भगवान श्री कृष्ण के मस्तक का ग्रह के द्रिष्टी से कट जाना बड़े आश्चर्य की बात है आप इस वृत्तांत को मुझे पतलाने की कृपा करें श्री नारायन ने कहा ब्रह्मन विग्णेश्वर का यह विग्ण जिस कारण से हुआ था उस प्राचीन इतिहास को तुम सावधान होकर श्रवन करो नारत एक समय की बात है भक्त वत्सल शंकर ने माली और सुमाली को मारने वाले सूर्य पर बड़े क्रोध के साथ त्रिशूल से प्रहार किया वह शिव के समान तेजस्पी त्रिशूल अमोग था अतह उसकी चोट स सूर्य की चेतना नश्ट हो गई और वे तुरंथी रत से नीचे गिर पड़े जब कश्यप जी ने देखा कि मेरे पुत्र की आँखें उपर की और चड़ गई है और वे चेतना हीन हो गया है तब वे उसे च्छाती से लगा कर फूट फूट कर विलाप करने लगे उस समय सा सारे देवताओं में हाहाकार मच गया वे सभी भैभीत होकर जोर-जोर से रुदन करने लगे अंधकार चा जाने से सारा जगत अंधी भूत हो गया तब भ्रह्मा के पौत्र तपस्वी कश्यप जी जो भ्रह्मतेच से प्रज्वलित हो रहे थे अपने पुत्र को प्रभाही देख कर शिव को शाप देते हुए बोले जिस प्रकार आज तुम्हारे त्रिशूल से मेरे पुत्र का वक्ष स्थल विदेण हो गया है उसी तरहें तुम्हारे पुत्र का मस्तक कट जाएगा शिव जी आशूतोष तो हैं ही अतहिक्षण मात्र में ही उनका क्रोध जाता र किया तदनंतर जो भ्रह्मा विष्णू और महेश के अंच से उत्पन है वे त्रिगुनात्मक भक्त वत्सल सूर्य चेतना प्राप्त करके पिता के समक्ष खड़े हुए फिर भक्ति पूर्वक पिता को तथा शंकर को नमस्कार किया साथ ही शंभू के शाप को जानकर वे कुद्ध हो गए जिससे उन्होंने अपने विशे को ग्रहन नहीं किया और क्रोधा वेश में यों कहा इश्वर के बिना यह सब कुछ तुछ अनित्य और नश्वर है अतेह विद्वान को चाहिए कि वह मंगल कारक सत्य को छोड़कर अमंगल की इच्छा न करे इसलिए अब मैं विशे का परित्या करके परमेश्वर श्री कृष्ण का भजन करूंगा यह सुनकर देवताओं ने ब्रह्मा को प्रेरित किया तब उन प्रभु ने शीग्रता पूर्वक वहां पधार कर सूर्य को समझाया और उन्हें इनके कार्य पर नियुक्त किया फिर ब्रह्मा शि सूर्य को आशीरवाद देकर अपने अपने भवन को चले गए इधर सूर्य भी अपनी राशी पर आरूड हुए तत्पश्चात माली और सुमाली व्याधी ग्रस्त हो गए उनके शरीर में सफेद कोड हो गई जिससे सारा अंग गल गया शक्ति जाती रही और पहे अनों को सूर्य का कवज स्तोत्र और पूजा की सारी विधी बतलाकर भ्रह्म लोग को चले गए मुने दिन अंतर्वे दोनों पुष्कर में जाकर सूर्य का भजन करने लगे वहां वे तीनों काल स्नान करके भक्ती पूर्वक उत्तम सूर्य मंत्र के जप में तल्लीन हो फिर समयानुसार सूर्य से वर्दान पाकर वे पुन्हे अपने असली रूप में आ गए इस प्रकार मैंने यह सारा वृत्तान प्वर्णन कर दिया अब और क्या सुनना चाहते हो ब्रह्मा ध्वारा माली सुमाली को सूर्य के कवच और स्तोत्र की प्राप्ति तथा सूर्य की कृपा से उन दोनों का निरोग होना तदनंतर नारद जी के पूछने पर नारायन बोले नारद मैं श्री सूर्य के पूजन का क्रम तथा संपूर्ण पापों और व्याधियों से विमुक्त करने वाले कवच और स्तोत्र का वर्णन करता हूँ सुनो, जब माली और सुमाली ये दोनों दैत्य व्याधी ग्रस्त हो गए तब उन्होंने स्तवन करने के लिए शिव मंत्र प्रदान करने वाले ब्रह्मा का स्मरण किया ब्रह्मा ने वैकुंट में जाकर कमलापती विश्नु से पूछा उस समय शिव भी वहीं श्री हरी के सन्निकट विराज मान थे ब्रह्मा बोले हरे माली और सुमाली दोनों दैत्य व्याधी ग्रस्त हो गए हैं अतेह उनके रोग के विनाश का कौन सा उपाय है ये बतलाईए बिश्नु ने कहा ब्रह्मन वे दोनों पुष्कर में जाकर वर्ष भरतग मेरे अंश भूत व्याधी हंता सूर्य की सेवा करें इस से वे रोग मुक्त हो जाएंगे शंकर ने कहा जगदीश्वर उन दोनों को रोग नाशक महात्मा सूर्य का स्तोत्र कवच और मंत्र जो कल्प तरू के समान है प्रदान कीजिए ब्रह्मन स्वयम श्री हरी तो सर्वस्व प्रदान करने वाले हैं और सूर्य रोग नाशक हैं जिसका जो जो विशे है अपने विशे में ये दोनों समपत्ती प्रदायक हैं इस प्रकार विश्णू और शिव की अनुमती पाकर भ्रह्मा उन दैतियों के घर गए तब दैतियों ने उन्हें प्रणाम करके कुशल समाचार पूछा और बैटने के लिए आसन दिया उन दैतियों का शरीर गल गया था उसमें से पीब और दुरगंध निकल रही थी आहार रहित होने के कारण वे चलने फिरने में असमर्थ हो गए थे तब स्वयम दैालू ब्रह्मा ने उन दोनों से कहा ब्रह्मा बोले वत्सो तुम दोनों कवज, स्तोत्र और पूजा की विधी का क्रम ग्रहन करके पुशकर में जाओ और वहां विनम्र भाव से सूर्य का भजन करो उन दोनों ने कहा ब्रह्मन किस विधी से और किस मंत्र से हम सूर्य का भजन करें उनका स्तोत्र कौन सा है और कवच क्या है वे सब हमें प्रदान कीजिए ब्रह्मा ने कहा वत्स वहां त्रीकाल स्नान करके इस मंत्र से भक्ति पूर्वक भासकर की भली भांती सेवा करने पर तुम लोग निरोग हो जाओगे ओम रीम नमो भगवते सूर्याय परमात्मने स्वाहा इस मंत्र से साफधानत्या सूर्य का पूजन करके उन्हें भक्ति पूर्वक सोल्हे उपहार प्रदान करना चाहिए योहीं पूरे वर्ष भरतक करना होगा इससे तुम लोग निश्चे ही रोगमुक्त हो जाओगे पूर्वकाल में अहल्या का हरन करने के कारण गौतम के शाप से जब इंद्र के शरीर में सहस्त्र भग हो गए थे उस संकट काल में ब्रहस्पति जी ने प्रेम पूर्वक पाप युक्त इंद्र को जो कवच दिया था वही अपूर्व सूरे कवच मैं तुम लोगों को प्रदान करता हूँ ब्रहस्पति ने कहा इंद्र सुनो मैं उस परम अद्भुत कवच का वर्णन करता हूँ जिसे धारन करके मुनिगन पवित्र हो भारत पर्ष में जीवन मुक्त हो गए इस कवच के धारन करने वाले के सननिकट व्याधी भय के मारे उसी प्रकार नहीं जाती है जैसे गरुड को देख कर साप दूर भाग जाते हैं इसे अपने शिश्य को जो गुरु भक्त और शुद्ध हो बतलाना चाहिए परंतु जो दूसरों के दुष्ट स्वभाव वाले शिश्य को देता है वे मृत्यों को प्राप्त हो जाता है इस जगत विलक्षन कवच के प्रजापती रिशी हैं गायतरी चंद हैं और स्वयम सूर्य देपता हैं व्याधी नाश तथा सौंदर्य के लिए इसका विनियोग किया जाता है यह सार स्वरूप कवच ततकाल ही पवित्र करने वाला और संपूर्ण पापों का विनाशक है ओम रीम क्लीम श्रीम श्री सूर्याय स्वाहा मेरे मस्तक की रक्षा करें वो प्रियुक्त अश्टा दशाक्षर मंत्र सदा मेरे कपाल को बचावे ओम रीम रीम श्रीम श्री सूर्याय स्वाहा मेरे नासिका को सुरक्षित रखें शूर्य मेरे नेत्रों की विकर्तन पुतलियों की भासकर ओठों की और दिनकर दातों की रक्षा करें प्रचंड मेरे गंड स्थल का, मारतंड कानों का, मिहिर सकंधों का और पूशा जंगाओं का सदा पालन करें रवी मेरे वक्षे स्थल की, स्वयम सूर्य नाभी की और सर्व देव नमस्कृत कंकाल की सदा देख रेक करें ब्रधन हाथों को, प्रभाकर पैरों को, और सामर्थ्य शाली विभाकर मेरे सारे शरीर को निरंतर सुरक्षित रखे वत्स, यह जगद विलक्षन नामक कवच, अत्यांत मनुहर तथा त्रिलोकी में परम दुरलब है, इसे मैंने तुम्हें बतला दिया पूर्वकाल में पुलस्ते ने पुषकर क्षेतर में प्रसन होकर इसे मनु को दिया था, वही मैं तुम्हें दे रहा हूँ इसे तुम जिस किसी को मत दे देना, इस कवच की क्रिपा से तुम्हारा रोग नश्ट हो जाएगा और तुम निरोग और श्री संपन हो जाओगे, इसमें संशे नहीं है एक लाख वर्ष तक हविश्य भोजन से मनुष्य को जो फल मिलता है, वह फल निश्चे ही इस कवच के धारण से प्राप्त हो जाता है इस कवच को जाने बिना जो मूर्ख सूर्य की भक्ति करता है, उसे दस लाख जप करने पर भी मंत्र सिध्धी नहीं प्राप्त होती सूर्य स्तवन का वर्णन साम वेद में हुआ है, यह व्याधी विनाशक सर्व पापहारी, परमोतक्रिष्ट, सार रूप और श्री तथा आरोग्यों को देने वाला है भगवन जो सनातन ब्रह्म, परमधाम, जोती रूप, भक्तों पर अनुग्रह करने वाले, त्रिलोकी के नेत्र रूप, जगन्नात, पापनाशक, तपस्याओं के फलदाता, पापियों को सदा दुख दाई, कर्मान रूप फल प्रदान करने वाले, कर्म के बीच स्वरूप दया सागर, कर्म रूप, क्रिया रूप, रूप रहित, कर्म बीच, ब्रह्मा, विश्नु और महेश के अंच रूप, त्रिगुनात्मक, व्याधी दाता, व्याधी हंता, शोक मोह, भय के बिनाशक, सुख दायक, मोक्ष दाता, सार रूप, भक्ति प्रद, संपूर्ण कामन के दाता, सर्वेश्वर, सर्वरूप, संपूर्ण कर्मों के साक्षी, समस्त लोकों के दृष्टी गोचर, अप्रत्यक्ष, मनोहर, निरंतर रस को हरने वाले, ततपश्चात रस दाता, सर्व सिध्धी प्रद, सिध्धी स्वरूप, सिध्धेश, और सिद्धों के परम जाता हूं वत्स मैंने इस तव राज का वर्णन कर दिया है यह गोपनिये से भी परम गोपनिये हैं जो नित्य तीनों काल इसका पाठ करता है वह समस्त व्याधियों से मुक्त हो जाता है उसके अंधापन कोड़ दरिद्धरता रोग शोग भय और कलह यह सभी सूर्य की कृपा से निश्चे ही नश्ट हो जाते हैं जो भयंकर कुष्ट से दुखी गलित अंगों वाला नेत्रहीन बड़े-बड़े घावों से युक्त यक्ष्मा से ग्रस्त महान शूल रोग से पीडित अत्वा नाना प्रकार की व्याधियों से युक्त हो वह भी यद स्नान करने का फल प्राप्त होता है इसमें तनिक भी संदेह नहीं है अतह पुत्रो तुम लोग शीग्र ही पुष्कर में जाओ और वहां सूर्य का भजन करो यो कहकर ब्रह्मा आनंद पूर्वक अपने भवन को चले गए इधर वे दोनों दैत्य सूर्य की सेवा करके निरो विग्न हर सूर्य कवज और सूर्य स्तव आदी सुना दिये अब तुम्हारी और क्या सुनने की इच्छा है भगवान नारायन के नवोदित पुष्प की अवहेलना से इंद्र का श्री भ्रष्ठ होना पुना ब्रस्पती के साथ ब्रह्मा के पास जाना ब्रह्मा द्वारा दिये गए नारायन स्तोत्र कवच और मंत्र के जब्ट से पुना श्री प्राप्त करना तब श्री नारायन ने कहा नारत एक बार देवराज इंद्र निर्जन वन में एक पुष्पोत दान में गए थे वहां रंभा अपसरा से उनका समागम हुआ तदनंतर वे दोनों जल व भगवान नारायन का दिया हुआ पारिजात पुष्प इंद्र को देकर मुनी ने कहा देवराज भगवान नारायन के नवेदित ये पुष्प सब विगनों का नाश करने वाला है ये जिसके मस्तक पर रहेगा वो सरवत्र विजय प्राप्त करेगा और देवताओं में अग भगवान हरी के तुल्य पर आक्रमी होगा परंतु जो पामर अहंकार वश्ट भगवान श्री हरी के नवेदित इस पुष्प को मस्तक पर धारण नहीं करेगा वो अपनी जाती वालों सहित श्री भ्रष्ट हो जाएगा इतना कहकर दुर्वासाजी शंकरालय को चले गए महान अरण्य में चला गया और हथिनी के साथ विहार करने लगा उस वन में उसके बहुत से बच्चे हुए इसी समय श्री हरी ने उस हाती का मस्तक काटकर बालक गणेश के सर पर लगा दिया वत्स गजमुक के लगाने का प्रसंग तुमको सुना दिया इसके श्रवन से जननी कमला को प्राप्त किया उस समय महेंद्र ने क्या किया आप उस परम दुरलब गोपनी रहस्य को बतलाने की कृपा करें नारायण ने कहा नारत जिसकी बुद्धी अत्यंत मंद हो गई थी श्री से भ्रष्ठ होने के कारण जिस पर दीनता चाय हुई थी और जिसका आन प्रष्ठ का नाम निशान नहीं है वह दीनता से ग्रस्त बंधूओं से हीन और शत्र वर्गों से खचाखच भर गई है तब दूत के मुख से सारा व्रतांत सुनकर वह गुरु ब्रहस्पती के घर गया और फिर गुरु तथा देवगणों के साथ वह ब्रह्मा जी की सभा म को नमस्कार किया और भक्ति भाव सहीत वेद विधिक के अनुसार स्तोत्र द -"वारा उनके सतूती की ततपश्यात ब्रहस्पती ने प्रजापती ब्रह्मा से सारा वरतांत कहध सुनाया उसे सुनकर ने नीचे मुख करके कहना आरंभ किआ ब्रह बोले देविंद्र तुम मेर के प्रपौत्र हो और श्री संपन्न होने से सदा प्रज्वलित होते रहते हो किन्तु राजन लक्षमी के समान सुन्दरी शची के पती होने पर भी तुम आचरन भ्रस्थ हो जाते हो जो आचरन भ्रस्थ होता है उसे लक्षमी अत्वायस की प्राप्ति कहां से हो सकती है वह प इस समय सब के द्वारा भोगी जाने वाली वो रंभा कहां है और श्री से भ्रष्ट हुए तुम कहां जिसके कारण तुम्हें लक्ष्मी से रहित होना पड़ा वो रंभा भी तुम्हें शन भर में ही त्याक कर चली गई क्योंकि वेश्या चंचला होती है वो धनवानों को पस नहीं आता अब तुम श्री लक्ष्मी की प्राप्ति के लिए भक्ति पूर्वक नारायन का भजन करो इतना कहकर नारायन परायन ब्रह्म्हा ने इंद्र को जगत्त्रिष्टा नारायन का स्तोत्र कवच और मंत्र दिया तब इंद्र देवताओं तथा गुरू के साथ का हार रहकर लक्ष्मी की प्राप्ति हितु उन्होंने लक्ष्मी पति की सेवा की तब श्रीहरी ने प्रकट होकर इंद्र को मनवांचित वर्त अथा लक्ष्मी का स्तोत्र कवच और एश्वर्य वर्धक मंत्र प्रदान किया उन्होंने ये सब देकर श्रीहरी तो पती को अपने अधिकार में कर लिया इसी प्रकार सभी दियोता एक एक करके अपने चित इस्थान को प्राप्त हुए श्री हरी का इंद्र को लक्ष्मी कवच तथा लक्ष्मी स्तोत्र प्रदान करना नारद जी ने पूछा तपोधन लक्ष्मी पती श्री हरी ने प्रकट होकर इंद्र को महालक्ष्मी का कौन सा स्तोत्र और कवच प्रदान किया था वे मुझे बतलाईए नारायन ने कहा नारद जब पुष्कर में तपस्या करके देवराज इंद्र शान्त हुए तब उनके कलेश को देखकर स्वयम श्री हरी वहीं प्रकट हुए उन रिशी केश ने इंद्र से कहा तुम अपने इच्छा अनुसार वर मांग लो तब इंद्र ने लक्ष्मी को ही वर रूप से वरन किया और श्री हरी ने हर्ष पूर्वक उन्हें दे दिया वर देने के पश्चात रिशी केश ने जो हितकारक, सत्य, सार रूप और परिणाम में सुक दायक था ऐसा वचन कहना आरंभ किया श्री मधु सुदन बोले इंद्र तुम लक्ष्मी कवच ग्रहन करो यह समस्त दुखों का विनाशक परम एश्वर्य का उत्पादक और संपूर्ण शत्रूओं का मर्दन करने वाला है पूर्वकाल में जब सारा संसार जल मगन हो गया था उस समय मैंने इसे ब्रह्मा को दिया था जिसे धारण करके ब्रह्मा त्री लोकी में श्रेष्ठ और संपूर्ण एश्वर्यों से संपन्न हो गये थे इसी के धारण से सभी मनू लोग संपूर्ण एश्वर्यों के भागी हुए थे देवराज इस सर्व एश्वर्य प्रत कवच के भ्रम्मा रिशी हैं पंक्ति छंद है स्वयम पदमाल्या लक्ष्मी देवी हैं और सिध्धैश्वर्य के जपों में इसका विनी योग कहा गया है इस कवच के धारण करने से लोग सर्वत्र विजई होते हैं पदमा मेरे मस्तक की रक्षा करें हरे प्रिया कंट की रक्षा करें लक्ष्मी नासिका की रक्षा करें कमला नेत्र की रक्षा करें केशव कांता केशों की, कमलाल्या कपाल की, जगत जन्नी दोनों कपूलों की और संपत प्रदा सदा सकंध की रक्षा करें। ओम श्रीम कमल वासिनई स्वाहा मेरे प्रिष्ट भाग का सदा पालन करें। ओम श्रीम पदमालियाई स्वाहा वक्षय स्थल को सदा सुरक्षित रखें। श्री देवी को नमस्कार हैं, वे मेरे कंकाल तथा दोनों भुजाओं को बचावें। ओम रीम श्रीम लक्षमई नमह चिरकाल तक निरंतर मेरे पैरों का पालन करें। ओम रीम श्रीम नमह पदमाए स्वाहा नितंब भाग की रक्षा करें। ओम श्रीम महालक्षमी स्वाहा मेरे सर्वांग की सदा रक्षा करें। ओम रीम श्रीम क्लीम महा लक्षमेई स्वाहा सब और से सदा मेरा पालन करें वत्स इस प्रकार मैंने तुमसे इस सर्व एश्वर्य प्रद नामक परमोत क्रिष्ट कवच का वर्णन कर दिया यह परम अद्भुत कवच संपूर्ण संपत्तियों को देने माला है जो मनुष्य विधी पूर्वक गुरू की अर्चना करके इस कवच को गले में अत्वा दाहिनी बुझा पर धारन करता है वे सबको जीतने वाला हो जाता है महालक्ष्मी कभी उसके घर का त्याग नहीं करती बलकि प्रत्येक जन्म में छाया की भांती सदा उसके साथ लगी रहती है जो मंद बुध्धी इस कवच को बिना जाने ही लक्ष्मी की भक्ती करता है उसको एक करोड जब करने पर भी मंत्र सिद्धी दायक नहीं होता नारायन कहते हैं महा मुने यो जगदीश्वर श्री हरी ने प्रसन्न हो इंद्र को यह कवच देने के पश्चात पुन्हे जगत की हित कामना से कृपा पूर्वक उन्हे ओम रीम श्रीम क्लीम नमो महा लक्षमी हरी प्रियाई स्वाहा यह शोटशा अक्षर मंत्र भी प्रदान किया फिर जो गोपनिये परम दुरलब सिद्धों और मुनीवरों द्वारा दुष प्रापय और निश्चित रूप से सिद्धी प्रद है वे सामवेदोक्त शुप ध्यान भी बतलाया जिनके शरीर की आभा श्वेट चमपा के पुष्प के सद्रिश तथा कांती सैंक्डों चंद्रमाओं के समान है जो अगनी में तपाकर शुद्ध की हुई साड़ी को धारन किये हुए तथा रत्न निर्मित आभूशनों से विभूशित है जिनके प्रसन्न मुख पर मंद मुस्कान की छटा चाई हुई है जो भक्तों पर अनुग्रह करने वाली स्वस्त और अत्यंत मनुहर है सहस्त्र दल कमल जिनका आसन है जो परम शांत तथा शुरी हरी की प्रियतमा पत्नी है उन जगत जन्नी का भजन करना चाहिए देवेंद्र इस प्रकार के ध्यान से जब तुम मनोहारनी लक्ष्मी का ध्यान करके भक्ती पूर्वक उन्हें शोडश उपचार समर्पित करोगे और आगे कहे जाने वाले स्तोत्र से उनकी स्तुती करके सिर जुकाओगे तब उनसे वर्दान पाकर तुम दुख से मुक्त हो जाओगे देवराज महा लक्ष्मी का वह सुक प्रत्स्तोत्र जो परम गूपनिये तथा त्रीलोकी में दुरलब है बतलाता हूँ सुनो नारायन कहते हैं देवी जिनका स्तवन करने में बड़े बड़े देवेश्वर समर्थ नहीं है उन्हीं आपकी मैं स्तुती करना चाहता हूँ आप बुद्धी के परे सुक्षम तेजो रूपा सनातनी और अत्यंत अनिर्वचनिया है फिर आपका वर्णन कौन कर सकता है जगदंबिके आप स्वेच्छामई निराकार भक्तों के लिए मूर्ती मान अनुग्रह स्वरूप और मन वानी से परे हैं तब मैं आपकी क्या स् करूं आप चारों वेदों से परे भव सागर को पार करने के लिए उपाए स्वरूप संपूर्ण अन्नों तथा सारी संपदाओं की अधि देवी हैं और योगियों योगों ज्यानियों ग्यानों वेदों वेद्वेताओं की जननी है फिर मैं आपका क्या वर्णन कर सकता जिसके बिना सारा जगत निश्चे ही उसी प्रकार वस्तुहीन एवं निश्पल हो जाता है जैसे दूद पीने वाले बच्चे को माता के बिना सुख नहीं मिलता आप तो जगत की माता हैं अतेह प्रसन हो जाईए और हम अत्यांत भवैभीतों की रक्षा कीजिए हम लोग आपके चरण कमल का आश्रय लेकर शरणापन हुए हैं आप शक्ती स्वरूपा जगत जन्नी को बारम बार नमस्कार है ज्यान बुद्धी तथा सर्वस्व प्रदान करने वाली आपको पुन्हे पुन्हे प्रणाम है महालक्ष्मी आप हरी भक्ती प्रदान करने वाली मुक्तिदाइनी सर्वग्या और सब कुछ देने वाली हैं आप बारम बार मेरा प्रणीपात स्विकार करें मा कुपुत्र तो कहीं कहीं होते हैं परंतु कुमाता कहीं नहीं होती क्या कहीं पुत्र के दुष्ट होने पर माता उसे छोड़ कर चली जाती है हे मातेह आप कृपा सिंधु श्री हरी की प्राण प्रिया है और भक्तों पर अनुग्रह करना आपका स्वभाव है अतेह दुद्मुहे बालकों की तरहें हम लोगों पर कृपा करो हमें दर्शन दो वत्स इस प्रकार लक्ष्मी का वह शुप कारक स्थोत्र जो सुकदायक, मोक्षप्रद, साररूप, शुभद और संपत्ती का आश्रे स्थान है तुम्हे बता दिया, जो मनुश्य पूजा के समय इस महान पुन्या कारक स्थोत्र का पाठ करता है, उसके ग्रह का महालक्ष्मी कभी परित्याग नहीं करती इंद्र से इतना कहकर श्री हरी वही अंतरधान हो गए तब उनकी आग्या से देवताओं के साथ देवराज शीर सागर पर गए देवताओं के स्थवन करने पर महालक्ष्मी का प्रकट होकर देवों और मुनियों के समक्ष अपने निवास योग्य स्थान का वर्णन करना नारायन कहते हैं नारद, तदनंतर इंद्र, गुरु, ब्रहस पती तथा अन्यान्य देवों को साथ लेकर लक्ष्मी की प्राप्ती के लिए प्रसन्न मन से शीग्र ही शीर सागर के तड़ पर गए वहां उन्होंने अमूल्य रत्न की गुटिका से युक्त कवच को गले में बांध कर पुनहे पुनहे उस दिव्य स्थोत्र का मन ही मन स्मरण किया फिर सब लोगोंने भक्ती भाव पूर्वक कमल वासनी लक्ष्मी का स्थवन किया उस समय उनके सिर भक्ती के कारण जुके हुए थे और अत्यंत दीनता वश नेत्रों में आंसु छलक आये थे उनके द्वारा की गई स्थुती को सुनकर सहस्त्र दल कमल पर वास करने वाली तथा सैंक्णों चंद्रमाओं के समान कांती मती महालक्ष्मी तुरंत ही वहां प्रकट हो गई मुने उन जगन माता की उत्तम प्रभा से सारा जगत व्याप्त हो गया तदनंतर जगत का धारन पोशन करने वाली लक्ष्मी ने देवताओं से यतोचित, हितकारक इवं सार रूप वचन कहा श्री महालक्ष्मी बोली बच्चो तुम लोग भ्रहमशाप के कारण ब्रश्ट हो गए हो अतह मेरा तुम लोगों के घर जाने का विचार नहीं है इस समय मैं ऐसा करने में समर्थ नहीं हूँ क्योंकि मैं ब्रहमशाप से डर रही हूँ ब्रहमण मेरे प्राण हैं वे सभी सदा मुझे पुत्र से भी बढ़कर प्रिये हैं वे ब्रहमण जो कुछ देते हैं वही मेरी जीविका का साधन होता है यदि वे विप्र प्रसनता पूर्वक मुझसे कहें तो मैं उनकी आग्या से चल सकूंगी वे तपस्वी मेरी पूजा करने में समर्थ नहीं है जब अभाग्य का समय आ जाता है तभी वे गुरू, ब्रहमण, देव, सन्यासी तथा वैश्नवो द्वारा शापित होते हैं जो सबके कारण एश्वर्यशाली, सर्वेश्वर और सनातन हैं वे भगवान नारायन भी ब्रहमशाप से भय मानते हैं प्रहमण, इसी बीच अंगीरा, प्रचेता, क्रतु, भ्रिगु, पुलह, पुलस्ते, मरीची, अत्री, सनक, सनन्दन, तीसरे सनातन, साक्षात, नारायन, स्वरूप, भगवान, सनतकुमार, कपिल, आसुरी, बोढु, पंशिक, दुर्वासा, कश्यप, अगस्ते, गोतम, क परव, कात्यायन, कनाद, पानिनी, मारकंडे, लोमेश और स्वयम भगवान वसिष्ट, ये सभी ब्रहमण, हर्षपूर्ण चित से वहां आए, वे सभी ब्रहम तेच से प्रजवलित हो रहे थे और उनके मुखों पर मुस्कुराहट थी, उन्होंने अनेक प्रकार की पूज सामगरी से भगवती लक्ष्मी का पूजन किया और देवताओं ने उन्हें वन्य पदार्थों का नैवेद्य समर्पित किया, फिर उन मुनीश्वरों ने हर्ष के साथ उनकी स्तुती करके भक्ती पूर्वक उनका आराधन किया और कहा, जगदंबी के आप देव लोक तथा मर्ते लोक में पधारिये, उनका वह वचन सुनकर जगद जन्नी संतुष्ट हो गई और ब्रहमनों की आग्या से निर्भय हो चलने के लिए उध्यत होकर उनसे बोली, श्री महालक्ष्मी ने कहा, विप्रवरो मैं आप लोगों की आग्या से देवताओं के घर जाऊंगी, क घर में तो मैं स्थिर रूप से निवास करूंगी और पुत्र की भांती उनकी रक्षा करूंगी, जिस जिसके प्रती उसके गुरू, देवता, माता, पिता, भाई बंदू, अथिती और पित्र लोग रुष्ट हो जाएंगे, उसके घर में नहीं जाऊंगी, जो मिथ्याव पराक्रम हीन और दुष्ट स्वभाव वाला है, तथा मेरे पास कुछ नहीं है, यो सदा कहता रहता है, उसके घर में नहीं जाऊंगी, जो सत्य हीन, धरोहर हडप लेने वाला, जूठी गवाही देने वाला, विश्वास खाती और कृत्गन है, उसके ग्रह में नहीं जाऊ जो चिंता ग्रस, भैभीत, शत्रू के चंगुल में फसा हुआ, महान पापी, करजदार और अत्यंत कृपन है, ऐसे पापियों के घर में नहीं जाऊंगी, जो दीक्षाहीन, शोकार्थ, मंदबुद्धी और सदास्त्री के वश में रहने वाला है, तथा जो कुल्टास्त् अत्वा पुत्र है, उसके घर में कभी नहीं जाऊंगी, जो दुष्ट वचन बोलने वाला और जगडालू है, जिसके घर में निरंतर कलह होता रहता है, तथा जिसके घर में स्त्री का स्वामित्व है, ऐसे लोगों के घर में नहीं जाऊंगी, जहां श्री हरी की पूजा और उनके गुणों का कीर्टन नहीं होता, तथा उनकी प्रशंसा में उत्सुकता नहीं है, उसके घर मैं नहीं जाओंगी। जो कन्या, अन्न और वेद को बेचने वाला मनुश्य घाती और हिंसक है, उसका घर नरक कुंड के समान है, अतेह मैं उसके घर नहीं जाओंगी। जो क्रिपन्टा वश, माता, पिता, भार्या, गुरु पत्नी, गुरु, पुत्र, अनात बहन और आश्रे हीन बांधवों का पालन पोशन नहीं करता, सदधन संग्रह में ही लगा रहता है, उसके नरक कुंड सद्रिश घर में मैं नहीं जाओंगी। जिसके दांत और वस्त्र मलिन, मस्तक रूखा और ग्रास तथा हास विक्रित रहते हैं, उसके घर में नहीं जाओंगी। जो पहले मस्तक पर तेल लगाकर पीछे उस तेल से अन्य अंगों का सपर्श करता है, अत्वा सारे शरीर में लगाता है, उसके घर में नहीं जाओंगी। जो मस्तक और शरीर में तेल लगाकर मल मूत्र का त्याग करता है, नमस्कार करता है और पुष्प तोड़ कर लाता है, उसके घर में नहीं जाओंगी। जो नक्खों से त्रिन तोड़ता और नक्खों से भूमी कुरेता है, तथा जिसके शरीर और पैर में मैल जमी रहती है, उसके घर में नहीं जाओंगी। जो अपने द्वारा अत्वा पराय द्वारा दी हुई भ्रह्मन की और देवता की वृत्ती का अफरन करता है, वे ज्यान शील ही क्यों ना हो, उसके घर में नहीं जाओंगी। जो मूर्क कर्म करके दक्षिना नहीं देता, वे शट पापी और पुन्यहीन है, उसके घर में नहीं जाओंगी। जो दिन में स्त्री प्रसंग करता है, उसके घर में नहीं जाओंगी। नारद इतना कहकर महालक्ष्मी अंतरधान हो गई, फिर उन्होंने देवताओं के ग्रह तथा मृत्यू लोग की और देखा, तब सभी देवता और मुनिगण आनंद पूर्वक महालक्ष्मी को प्रणाम करके शिग्र ही अपने अपने वास्थान को चले गए। उस समय उनके ग्रहों को शत्रूओं ने छोड़ दिया था और वे सूह रिदों से परिपूर्ण थे। मुने फिर तो स्वर्ग में दुन्दुबियां बजने लगी और फूलों की वर्षा होने लगी। इस प्रकार देवताओं ने अपना राज्य और स्थिरा लक्ष्मी को प्राप्त किया। वत्स इस प्रकार मैंने लक्ष्मी के उत्तम चरित का जो सुखदायप, मोक्षप्रद और सार रूप है वर्णन कर दिया। अब और क्या सुनना चाहते हो। गणेश के एक दंत वर्णन प्रसंग में जमदगनी के आश्रम पर कार्तवीरी का स्वागत, सत्कार, कार्तवीरी का बलपूर्वक कामधेनु को हरन करने की छप्रकट करना, कामधेनु द्वारा उत्पन की हुई सेना के साथ कार्तवीरी की सेना का युद्ध। नाराज जी ने पूछा, हरी के अंश से उत्पन हुए महाभाग नारायन, आपकी कृपा से मैंने गणेश का सारा शुब चरित सुन लिया, किन्तु ब्राम्हन, विश्णु ने उस बालक के धड़ पर गजराज के दो दातों वाला मुख जोड़ा था, फिर वो शिशु एक द दात कहां चला गया, वो प्रशंग बतलाने की कृपा कीजिए, क्योंकि आप सरवेश्वर, सरवग, कृपालू और भक्स वत्सल हैं, नारायन ने कहा नारत, एक दंत का चरित संपून मंगलों का मंगल करने वाला है, मैं उस प्राचीन इतिहास का वर्णन करता हूं, सुनो, मुने एक समय की बात है, राजा कार्तवीर ये शिकार खेलने के लिए वन में गया, वहां वो बहुत से वन्य पश्वों का वद करके ठक गया, इतने में सुर्यास्त हो चला, तब उस राजा ने साइकाल में सेना सहीत वहीं वन में जमदगनी रिशी के आश्रम के निकट काल राजा सरोवर में स्नान करके पवित्र हुआ और अपने शरीर को अलंकरित करके ततात्रे द्वारा दिये गए मंत्र का भक्ति पुर्वक जब करने लगा, मुनिवर जमदगनी ने देखा कि राजा के कंठ ओट और तालू सूख गए हैं, तब उन्होंने प्रेम के साथ आदर पूर्वक कोमल वानी से राजा का कुशल समाचार पूछा, तदनंतर राजा ने बड़ी उतावली के साथ सूरे के समान तेजस्वी मुनि को प्रणाम किया और मुनि ने चर्णों में पड़े हुए राजा को स्नेह पूर्वक शुभाशिरवात दिया, राजा ने उन्होंने लक्षमी सद्रशी माता कामधेनु से सारा व्रतांत कह सुनाया, तब कामधेनु भैवीत हुए मुनी से बोली मुने, मेरे रहते आपको भै कैसा, आप तो मेरे द्वारा सारे जगत को भोजन कराने में समर्थ हैं, फिर राजा की क्या बात है, आप राजाओं के भोजन योग्य त्रिलोकी में दुरलब जिन जिन पदार्थों की आचना करेंगे, वो सब मैं आपको प्रदान करूँगी, तदनंतर कामधेनु ने अनेक प्रकार के भोजन करने योग्य सोने और चांदी के बरतन, असंख्यों भोजन बनाने के पात्र और बहुत से लग गई, जोव और गेहूं के आटे की बनी हुई पूडियों और भाती-भाती के पकवानों का परवत तथा उत्तम उत्तम अन्नों का धेर लग गया, दूद दही और घी की नदियां बह चली, शक्कर का धेर तथा मोदुकों का पहाड लग गया, उत्तम धान के चूड़ का सामगरी से संपन्न हो, मुनी ने खेल ही खेल में सेना सहित राजा को मनोहर पदार्थ देकर भोजन कराया, तब जो वस्तुएं परम दुरलब थी, उन्हें भरी पूरी देखकर राजा धिराज कार्थ वीरी को महान विसमय हुआ, फिर उन बरतनों को देखकर वो कहने बोला महाराज, मैंने मुनी के आश्रम में सब कुछ देख लिया है, सुनिए, वहां तो अगनीकुंड, समिधा, कुष, पुष्प, हल, कृष्ण मर्ग, चर्म, तुरुआ, तुरुक, शिश्य समुदाय और सूरी के तेज के आधार पर पकने वाले अन्नादी भी हैं, वो स उसके अंग बड़े सुन्दर हैं, चांदनी किसी उसकी कांती है और लाल कमल के समान उसके नेत्र हैं, पुर्णिमा के चंद्रमा किसी कांती मई वो गौव वहां तेज से उद्विप्थ हो रही है, वही साक्षात लक्षमी की तरह संपून संपत्यों और गुणों की आधा हुआ था, भला पुन्य अत्वा उत्तम बुद्धि क्या कर सकती है, क्योंकि होनहार ही सब तरह से बली होता है, इसी कारण पुन्यमान एवं बुद्धिमान होकर भी राजेंद्र कार्त वीर्य देववश ब्राम्वन से याचना करना चाहता है, पुन्य से भारत वर्ष में पुन्य रूप कर्म और पाप से भय दायक पाप रूप कर्म प्रकट होता है, पुन्य कर्म से स्वर्ग का भोग करके मनुष्य पुन्य स्थल में जन्म लेते हैं और पाप कर्म से नरक का भोग करने के पश्षात प्राणियों के निंदित योनी में उत्पत्ति होती है, ना प्राणियों के कर्मों का शुब अशुब भोग दारुण रोग के समान है जिसे भक्त रूपी वैद्ध्य श्रीकृष्ण भक्ती रूपी रसायन के द्वारा नश्ट करते हैं जगत का धारण पोशन करने वाली बुद्धिदायनी माया प्रत्यक जन्मे सेवा किये जाने पर संतुष्ठो कर भय को वह भक्ती प्रदान करती है तद्रंतर माया से विमुग्द हुए राजा कार्थ वीर्य ने यतन पूर्वक मुनी को अपने पास बुलाया और हर्ष के साथ अंजली बांध कर भक्ती पूर्वक उनसे विनैपूर्ण वचन कहा राजा बोला भक्तों प आप जैसे दाताओं के लिए भारत में कोई वस्तू अदे नहीं है मैंने सुना भी है कि पूर्वकाल में दधीची ने देवताओं को अपनी हड़ी दे डाली थी तपो राशे आप तो भारत वर्ष में लीला पूर्वक भुरूब्रंग मात्र से समूह की समूह कामधेनु क की स्रिष्टी करने में समर्थ हैं मुनी ने कहा राजन आश्यर्य है तुम तो उल्टी बात कर रहे हो अरे मूर केवं छली नरेश मैं ब्रामन होकर शत्री को कैसे दांदूंगा इस कामधेनु को परमात्मा स्री कृष्ण ने गोलोक में यग्य के आउसर पर ब्रह्मा को दि इस प्रकार ये कपिला मेरी पैत्रिक संपत्ति है ये कामधेनु गोलोक में उत्पन्न होई है अथा त्रिलोकी में दुरलब है तब भला मैं लीला पूर्वक ऐसी कपिला की स्रिष्टी करने में कैसे समर्थ हो सकता हूं ना तो मैं हलवाहा हूं और ना तुम्हारी साहत्या से बुद्धिमान हुआ हूँ मैं अतिथी को छोड़ कर शेष सब को एक मात्र से भस्म साथ करने की शक्ति रखता हूँ अता अपने घर जाओ और इस्त्री पुत्रों को देखो मुनी के इस वचन को सुनकर राजा को क्रोध आ गया तब वो मुनी को नमस्कार करके सेना के मध्धि में चला गया उस समय भाग्ये ने उसे बोधित कर दिया अता क्रोध के कारण उसके होट फड़क रहे थे उसने सेना के निकट जाकर बलपूरवक गो को लाने के लिए नौक रह करने के लिए उद्वत रहने वाली वो गव जो साक्षात लक्षमी सुरूपा थी ब्राम्हन को रोते देखकर बोली सुरभी ने कहा मुने जो निरंतर अपनी वस्तूओं का शाशक पालक और दाता है चाहे वो इंद्र हो अथवा हलवाह वही अपनी वस्तू का दान कर स रखता है तपोधन यदि आप स्विच्छा नुशार मुझे राजा को देंगे तब ही मैं स्विच्छा से अथवा आपकी आग्या से उसके साथ जांगी यदि आप नहीं देंगे तो मैं आपके घर से नहीं जाओंगी आप मेरे द्वारा दी गई सेना के सहरे राजा को जब तक ये संबंद है तभी तक आप मेरे हैं मन जब तक जिस वस्तु को केवल अपना मानता है और उस पर अपना अधिकार समझता है तभी तक उसके वियोग से दुखी होता है इतना कहकर कामधेनु को झाह Lev Bend法 ने सूरिक सद्रुष्र max ऑना प्रकार के सश्त् sû्थ्रास्थ्र और अध्येर करोणों करोणों छड़कधारी शूल धारी provide दंड शक्ति और गदा धारी शूरविर निकला वा न इस प्रकार कपिला ने मुनी को सेनाय देकर उन्हें निर्भय कर दिया और कहा ये सेनाय युद्ध करेंगी आप मत जाएए उस सामगरी से संपन्न होने के कारण मुनी को महान हर्ष प्राप्थ हुआ इधर राजा द्वारा भेजे गए भृत्य ने लौटकर राजा को सारा व दूत भेज कर अपने देश से और सेना मंगवाई जमद अगनी और कार्थ वीर्य का युद्ध तथा ब्रह्मा द्वारा उसका निवारण नारायन कहते हैं नारद तदनंतर कार्थ वीर्य ने दुखी हृदय से श्री हरी का स्मरण किया और कुपित हो मुनी के पास दूत भ आंचित गो दीजिए भली भांती विचार करके जो उचित समझिए वही कीजिए दूत की यह बात सुनकर मुनी वर जमद अगनी ठहाका मार कर हस पड़े और जो हित कारक सत्य नीती का सार तत्व था वह सब दूत से कहने लगे मुनी बोले दूत राजा को अहार रहित देख कर मैं उसे अपने घर ले आया और यतोचित रूप से शक्ती के अनुसार अनेक प्रकार के व्यंजन भोजन कराए अब वह राजा मेरी प्राणों से प्यारी कपिला को बल पूर्वक मांग रहा है मैं उसे देने में सर्वता असमर्थ हूं अतह युद्ध दान दूंगा यह निश्चित है मुनी का यह वजन सुनकर दूद लौट गया और सभा के मध्य भाग में भय के कारण कवच धारन करके बैठे हुए नरेश से सारा वृतांध कह सुनाया इधर मुनी ने कपिला से कहा इस समय में क्या करूं क्योंकि जैसे कर्ण धार के बिना नौका अनियंत्रित रहती है अस्त्र की शिक्षा और उसके उप्योग में आने वाले संधान आदी का ज्यान प्रदान करते हुए कहा विप्रवर आपकी जै हो आप युद्ध में निश्चे ही शत्रू को जीत लेंगे तथा यह भी ध्रूव है कि अमोग दिव्य अस्त्र के बिना आपकी मृत्यू नही है ब्रह्मन इतना कहकर मनस्विनी कपिला चुप हो गई तब मनस्वी मुनी ने सेना को सुसजित किया और उस सारी सेना को साथ लेकर वे युद्ध स्थल को उपस्तित हुए उधर राजा भी युद्ध के लिए आडटा उसने मुनीवर जमद अगनी को प्रणाम किया फिर दोनों सेनाओं में अत्यंत दुशकर युद्ध होने लगा उस युद्ध में कपिला की सेना ने बल पूर्वक राजा की सारी सेना को जीत लिया और खेल ही खेल में राजा के विचित्र रत को चूर चूर कर दिया फिर हस्ते हस्ते राजा के कवच और धनुष को भी छिन भ वर्षा से राजा को हत्यार रख देने के लिए विवश कर दिया तत पश्चात बाणों तथा शस्त्रों की वर्षा से राजा मुर्चित हो गया उस समय राजा की कुछ सैना तो मर चुकी थी और कुछ भाग खड़ी हुई मुने जब कृपा सागर मुनिवर जमद अगनी ने देखा कि मेरा अतिथी बना हुआ राज राजेश्वर कार्त वीर्य मुर्चित हो गया है तब कृपा पर वश हो उन्होंने उस सैना को लोटा लिया फिर तो वह कृत्रिम सैना जाकर कपिला के शरीर में विलीन हो गई तदनंतर कृपालू मुनिने शीग्र ही राजा को अप चीरवात प्रदान किया और अपने कमंडलू के जल के छीटे देकर उसे चैतन्य कराया होश में आने पर वह राजा युद्ध भूमी में उठकर खड़ा हो गया और भक्ती पूर्वक हाथ जोड़े हुए उसने मुनिवर को सिर जुका कर प्रणाम किया तब मुनी ने राज को शुप आशीष देकर हृदे से लगा लिया और पुन्हें उसे स्नान कराकर यतनपूर्वक भूजन कराया क्योंकि भ्रामनों का हृदे सदा मखन के समान कोमल होता है परंतु दूसरों का हृदे सदा चुरी की धार के सद्रिश्ट तेज असाध्य और दारुन होता है तर प्राजा ने कहा महा बाहो युद्ध कीजिए अत्वा मेरी अभीष्ट गौँ मुझे समर्पित कीजिए नारायन कहते हैं नारद भूपाल के वचन को सुनकर मुनीवर ने श्री हरी का स्मरण करके जो हितकर सत्य और नीती का सार रूप था ऐसा वचन कहना आरंब किया मुनी ने कहा महा भाग अपने घर जाओ और सनातन धर्म की रक्षा करो क्योंकि धर्म के सुरक्षित रहने पर सारी संपत्तियां सदा स्थेर रूप से निवास करती हैं यह पूर्णत्या निश्चित है राजन तुम्हें भोजन से वंचित देखकर मैं अपने घर लाया और विधी पूर्वक यथा शक्ति तुम्हारा आदर सत्कार किया इस समय तुम्हें मूर्चित देखकर मैंने चरंदुली और शुभाशीरवा दिया जिससे तुम्हारी मूर्चा दूर हुई अतेह तुम्हारा ऐसा कहना उचित नहीं है उस वचन को सुनकर राजा ने मुनीवर को प्रणाम किया और एक दूसरे रत पर सवार हो युद्ध कीजिए ऐसे ललकारा तब मुनी भी कवच धारन करके उससे युद्ध करने के लिए उध्यत हो गए क्रोध के कारण राजा की बुद्धी मारी गई थी अतेहवे मुनी के साथ जूजने लगा मुनी ने कपिला द्वारा दी गई शक्ती और शस्त्र के बल से राजा को शस्त्र हीन करके मूर्चित कर दिया तब कमल लोचन राजा कार्त वीर्य पुन्हे होश में आकर क्रोध पूर्वक मुनी के साथ लोहा लेने लगा उस निरिप श्रेष्ट ने समर भूमी में आगने अस्त्र का प्रियोग किया तब मुनी ने वारून अस्त्र द्वारा उसे हस्ते हस्ते शांत कर दिया फिर राजा ने रण भूमी में मुनी के उपर वारून अस्त्र फैंका तब मुनी ने लीला पूर्वक वायवय अस्त्र द्वारा उसे शांत कर दिया तब राजा ने युद्ध स्थल में वायवय अस्त्र चलाया मुनी ने उसी क्षण गांधर्व अस्त्रद्वारा निवारन कर दिया फिर नरेश ने रण के मुहाने पर नाग अस्त्र छोड़ा मुनी वर ने उसे हर्ष पूर्वक ततकाल ही गारुड अस्त्रद्वारा प्रतिहत कर दिया तब निरिप वर ने जो सैंक्डों सूर्यों के समान कांतिवान एवं दसों दिशाओं को उदीप्त करने वाला था उस माहेश्वर नामक महान अस्त्र का प्रियोक किया नारद तब मुनी ने बड़े यत्न के साथ त्रिलोक व्यापी तिव्य वैश्नव अस्त्र द्वारा उसका निवारन कर दिया और फिर यत्न पूर्वक नारायन अस्त्र चलाया उस अस्त्र को देख कर महाराज कार्ट वीरे उसे नमस्कार करके शरनागत हो गया तब प्रलय अगनी के समान वह अस्त्र वहाँ उपर ही उपर घूम कर क्षण भरतक दसो दिशाओं को प्रकाशित करके स्वयम अंतरधान हो गया फिर मुनी ने रण के मुहाने पर ज्रिम्भन अस्त्र चोड़ा उस अस्त्र के प्रभाव से राजा को निद्रा ने आघेरा और वह मृतक तुल्य होकर सो गया तब राजा को निद्रित देखकर मुनी ने उसी क्षण अर्ध चंद्रद्वारा उस भूपाल के सार्थी, रत और धनुश बान को छिन भिन कर दिया शुर्पर से मुकुट, छत्र और कवच काट डाला तथा भांती-भांती के अस्त्र प्रियोक से उसके अस्त्र, तरकस और गोडों की दज्जियां उड़ा दी फिर युद्ध सल में हसते हुए मुनी ने खेल ही खेल में ना गस्त्र द्वारा राजा के सभी मंत्रियों को बांध कर कैद कर लिया फिर लीला पूर्वक उत्तम मंत्र का प्रियोक करके उस राजा को जगाया और उन बंदे हुए सभी मंत्रियों को उसे दिखाया राजा को दिखा कर मुनी ने ततकाल ही उन्हें बंधन मुक्त कर दिया और नरेश को आशीरवा दे कर कहा राजन अब अपने घर जाओ परन्तु राजा क्रोट से भरा हुआ था उसने उठकर त्रिशूल उठा लिया और यतन पूर्वक उसे मुनीवर जमद अगनी पर चला दिया तब मुनी ने उस पर शक्ती से प्रहार किया इसी बीच उस युद्ध स्थल में ब्रह्मा ने आकर उत्तम नीती द्वारा उन दोनों में परस्पर प्रेम स्थापित कर दिया तब मुनी ने संतुष्ट होकर रणक शेत्र में ब्रह्मा के चरणों में प्रणी पात किया और राजा ब्रह्मा तथा मुनी को नमस्कार करके अपने घर को प्रस्थान कर गया फिर मुनी और ब्रह्मा अपने अपने भवन को चले गए इस प्रकार इसका वर्णन तो कर दिया अब आगे तुमसे कुछ और कहूंगा जमद अग्नी कार्ट वीर्य युद्ध जमद अग्नी का वद, रेणुका का विलाप, परशुराम का आना और क्षत्रिय वद की प्रतिग्या करना भ्रिगु का आकर उन्हें सांतावना देना नारायन कहते हैं नारत राजा घर लोट तो गया पर उसके मन में युद्ध की लगी रही इस से उसने लाखों सैना संग्रह करके फिर जमद अग्नी के आश्रम पर जाकर आश्रम को घेर लिया राजा की विशाल सैना को देखकर जमद अग्नी के आश्रम वासी भय से मूर्चित हो गए महरिशी ने मंत्रो चारण पूर्वक बानों का एक ऐसा जाल बिछाया कि उससे आश्रम भूमी पूरी ढग गई सारी सैना उसी में आबध हो गई तब राजा ने रत से उतर कर महरिशी को नमस्कार किया महर्शी ने उसे आशिरवाद दिया राजा ने फिर आक्रमन किया यो कई बार राजा आक्रमन करता रहा मूर्चित होता रहा पर क्षमाशील मुनी ने उसका वद्ध नहीं किया, बड़ा घोर युद्ध हुआ अंत में राजा कार्थ वीरिया ने दत्तात्रे मुनी के द्वारा प्राप्त एक पुरुष का नाश करने वाली अमोक शक्ती का प्रियोग किया वे भगवान विश्णू की शक्ती थी, उसने मुनी के हृदे को बींद डाला, मुनी ने उसके आघात से जीवन विसर्जन कर दिया, शक्ती भगवान विश्णू के पास चली गई, जगत में हाहाकार मच गया, कपिला गों तात तात पुकारती हुई, गों लोग को प्रस्थ कर गई, तदनंतर राजाकार्त वीरे आर्जुन भ्रह्म हत्या जनित पाप का प्राइश्चित करके अपनी राजधानी को लोड गया, इधर पती व्रता महर्शी पतनी रेणु का पती के मरण से अत्यंत दुखी होकर रोने लगी, वे अपने पुत्र परशुराम को पुका में थे, वे उसी क्षण मानस गती से चलकर माता के पास आ पहुंचे, उन्होंने माता को प्रणाम किया और पिता की अंतेश्टी क्रिया की तैयारी की, सारी बातें सुनकर माता के युद्ध न करने का अनुरोध करने पर भी, भारगव परशुराम ने 21 बार प्रिथ्वी को चत्रिये हीन करने की प्रतिग्या कर ली, और राजाकार्त वीर्य अर्जुन के वध करने का प्रण कर लिया, फिर विलाब करती हुई, पति शोख पिडिता माता को समझाते हुए बोले, परशुराम ने कहा, माता जो पिता की आग्या भंग करने वाले तथा पिता की हिंसक का वध नहीं करता वह महान मूरक है उसे निश्चे ही रौरव नर्क में जाना पड़ता है आग लगाने वाला, विश देने वाला, हाथ में हत्यार लेकर मारने के लिए आने वाला, धन का अफरन करने वाला, छेतर का विनाश करने वाला, स्त्री को चुराने वाला, पिता का वध करने वाला, बंधूों की हिंसा करने वाला, सदा अपकार करने वाला, निंदक और कटू वजन कहने माला ये ग्यारह वेद विहित गोर पापी हैं ये मार डालने योग्य हैं इसी बीच वहां स्वयम महरिशी भ्रिगु आ पहुँचे वे मनस्वी मुनी अत्यंत भैभीत थे और उनका हृदय दुखी था उन्हें देखकर रेणुका और परशुराम उनके चर्णों पर गिर पड़े तब भ्रिगु मुनी उन दोनों से ऐसी वेदोक्त बात कहने लगे जो पर लोग के लिए हितकारिनी थी भ्रिगु जी बोले बेटा तुम तो मेरे वंश में उत्पन और ज्ञान संपन्न हो फिर विलाप कैसे कर रही हो इस संसार में सभी चराचर प्राणी जल के बुलबुले के समान क्षन भंगुर हैं पुत्र सत्य के सार तथा सत्य के बीच तो शिरी कृष्ण ही है तुम उन्ही का स्मरंड करो वत्स जो बीद गया सो गया क्योंकि बीती हुई बात पुन्हें लोटती नहीं जो होने वाला है वे होता ही है और आगे भी जो होने वाला होगा वे होकर ही रहेगा क्योंकि निशेक जन्य कर्म सत्य होता है भला कर्म फल भोग को कौन हटा सकता है वत्स श्री कृष्ण ने जिस प्रकार के भूत वर्तमान और भविश्य की रचना की है उनके द्वारा निरूपित उस कर्म को कौन निवारण कर सकता है बेटा माया का कारण मायावियों के पंच भौतिक शरीर और संकेत पूर्वक नाम ये प्रातह काल के स्वप्न सद्रिश निरर्थक हैं परमात्मा के अंच भूत आत्मा के चले जाने पर भूप, निद्रा, दया, शान्ती, शमा, कान्ती, प्राण, मन तथा ज्यान सभी चले जाते हैं जैसे राजा धिराज के पीछे नौकर चाकर चलते हैं, उसी प्रकार बुद्धी तथा सारी शक्तियां उसी का अनुगमन करती हैं। अतह तुम यतन पूर्वक श्री कृष्ण का भजन करो। बेटा कौन किसके पित्र हैं और कौन किसके पुत्र हैं। ये सभी इस दूसतर भ रुदन मत करो। क्योंकि रोने के कारण आसूओं के गिरने से मृत्कों को निश्चे ही नर्क में जाना पड़ता है। भाई बंदू, आदी कुटुम के लोग जिस सांकेतिक नाम का उच्चारण करके रुदन करते हैं, उसे वे सौ वर्ष तक रोते रहने पर भी नहीं पा सकते। यह निश्चित है क्योंकि त्वचा आदी पृत्वी के अंश को पृत्वी, जलांश को जल, शुन्यांश को आकाश, वायू के अंश को वायू, तिथा तेजांश को तेज ग्रहन कर लेता है। इस प्रकार सभी अंश अपने अपने अंशों में विलीन हो जाते फिर रोने से कौन वापिस आएगा। मरने के बाद तो नाम, शास्त्र, ज्यान, यश और कर्म की कथा मात्र अवशिष्ट रह जाती है। इसलिए जो वेद विहित पारलौकिक कर्म हैं, इस समय तुम वही करो। क्योंकि जो पर लोग के लिए हितकारी हो, वही वास्तव में पुत्र है और वही बंधू है। ब्रिगु के उस वचन को सुनकर महा साधवी रेणुका ने उसी क्षन शोक का परित्याक कर दिया और मुनी से कहना आरंब किया। रेणुका ने कहा, ब्राम्हन, अब मैं अपने प्राणनात का अनुगमन करना चाहती हूँ। दूसरों को मान देने वाले ये मेरे पती देव आज मेरे रितुकाल के चौन्थे दिन मृत्यु को प्राप्तु हैं। अतावेद वेताओं में स्रेश्ट मुने बतलाईए। अ अपने पुर्ण्यात्मा पती का अनुगमन करो। क्योंकि रितु का चौथा दिन पती के सभी कारियों में शुद्ध माना चाहता है। जो भक्ती दाता हैं वही पुत्र हैं। जो अनुगमन करती है वही स्त्री है। जो दान देता है वही बंधु है। जो गुरु की अर्चना करता है वही शिष्य है। जो रक्षा करे वही अभिष्ट देवता है। जो रजा का पालन करे वही राजा है। जो अपनी पतनी की मुने भारत वर्ष में कैसी नारियां अपने पती के साथ सती हो सकती हैं और कैसी नहीं हो सकती तपोधन ये मुझे बतलाने की कृपा कीजिए ब्रिगु ने कहा रेणु के जिनके बच्चे छोटे हो जो गर्विनी हो जिन्होंने रितुकाल को देखा ही नहो जो रजस्वला क उल्टा कुष्ट रोग से ग्रस्त पती की सेवा ना करने वाली पती भक्ती रहित और कटुवादनी हो ये यदि देववश सती हो भी जाएं तो वे अपने पती को प्राप्त नहीं होती पती व्रताय चिता में शेहन करने वाले पती को पहले संसकार से शुद्ध हुई आग परीर जन्में उसी के साथ सवव्ग में पुर्णे का उप्भोग करती है पतीव्रते ग्रहस्तों की ये वैवस्था मैंने तुम्हे बतला दी अब तेर्थ में मरने वाले तधा वैशनों के विशें में स्रवन करो जो सादवी नारी जहां जहां अपने वैशनों पती आंव करती है वहाँ वहाँ वह स्वामी के साथ वैकुंट में जाकर श्रीहरी की सन्निधी प्राप्त करती है नारत कृष्ण भक्ति परायन जीवन भक्तों के तीर्थ में अथ्वा अन्यत्र मरने में कोई विशेष्टा नहीं है क्योंकि उन दोनों जगा समान फल मिलता है इसलिए यदि स्त्री अथ्वा पुरुष भगवान नारायन तथा कमला लया लक्ष्मी का भजन करें तो उस भजन के प्रभाव से महाप्रलय होने पर अंगलिक शोक को त्याग दो ब्रिगुनंदन अपने पिता को दक्षिन सिर करके उत्तान कर दो नया वस्त्र और यग्यो पवित पहनाओ और आंसु रोख कर दक्षिना भीमुख हो बैट जाओ और भक्ति पुर्वक अरणी से उत्पन्न हुई अगनी हाथ में लो और प्रि पुष्प भद्रा भद्रा नर्मदा सरस्वती गोदावरी कावेरी सुर्ण रेखा पुष्कर रेवत वराह श्रीशेल गंध मादन हिमाले कैलास समेरू रत्न परवत वारण असी प्रयाग पुण्यमे वनवरंदावन हरिद्वार और बद्री इनका बारंबार स्मरण करो पिर चंदन अगरू कस्तूरी तता सुगंधित पुष्प देकर और वस्त्र से अच्छादित करके पिता के शव को चिता के उपर स्थापित करो तात फिर सोने की सलाई से कान आँख नाक और मुख में निर्मंधन करके उसे आदर सहित ब्राम्मन को दान कर दो तत्पशात में अध्वा अंजान में पाप कर्म करके मृत्युकाल के वशी भूत हो पंचुत्वत्त को प्राप्त हुआ है ओम धर्म अधर्म से युक्त तथा लोब मोह में समावरित उस मनुष्य के सारे शरीर को जलाता हूं यह दिव्य लोकों में जाए इस मंत्र को पढ़कर पिता क की प्रदिक्षणा करो और फिर ओम तुम हमारे कुल में उत्पन्य हुए हो मैं पुनाह तुम्हारा होकर उत्पन्य हो तुम्हें स्वर्ग लोग की प्राप्ति हो स्वाहा इस प्रकार उच्चारण करो तथा श्रीहरी का स्मरण करते हुए इसी मंत्र से पिता का दाह करो हे ये पहले तुम भाइयों के साथ सिर में आग लगाओ तब भ्रिगुम मुनि के आग्ज्यानवसार परषुराम ने अपने गोत्र वालों के साथ यह सारा कारिसम पर ने किया तदनंतर रेणुका ने वहाँ अपने पुत्र परशुराम को छाती से लगा लिया और परिणाम में सुख दायक कुछ वचन कहे बेटा इस भव सागर में विरोध ना करना संपूर्ण मंगलों का मंगल है और विरोध कारण तथा समस्त उपद्रवों का हेतु है अता भयंकर शत्रियों के साथ विरोधना करना ही उचित है किन्तु मेरे सुनते सुनते तुमने जो प्रतिग्या की है उसे पूर्ण करना चाहिए इसके लिए तुम दिव्य मंत्रों के ग्याता भ्रगु और ब्रह्मा के साथ विश परशु राम की और निहारती होई चिता में सो गई तब भाइयों के साथ परशु राम नेастा अग लगा दि फिर भाईयों और पिता के सिस्चों के साथ विविलाप करने लगे। इतने में ही सती रेंगषा राम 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 यो चारण करके परशु राम के देख़ते, देखते जलके राख हो गई तब अपने स्वामी का नाम सुनकर वहां श्री हरी के दूता पहुँचे वे सभी रत में सवार थे उनके शरीर का रंग श्याम था सुंदर चार भुजाय थी जिनमें शंक चक्र गदा और पद्म धारन किये हुए थे उनके गले में वनमाला लटक रही थी और वे किरीट कुंडल तथा रेश्मी पितांबर से विभूशित थे वे उस रेणुका को रत में बिठा कर रंभलोक ले गए और जमदगनी को लेकर श्री हरी के सन्निकट जा पहुँचे वहां बैकुंट में वे दोनों पती पत्नी निरंतर श्री हरी की परिचर् पादुका फल मनोहर माला फल मूल जल और मनोहर मिष्थान तथा धन ब्रामनों को दे कर वे ब्रह्म लोक को चल पड़े ब्रह्म लोक में पहुचकर परशूराम ने भक्ती भाव से अव्यात्मा ब्रह्मा जी को नमस्कार करते हुए रोते हुए सारी घटना कह सुनाई कृपा मैं ब्रह्मा जी ने सारी बाते सुनकर उन्हें शुभा शिरवात दिया और अपने हिर्दे से लगा लिया प्रिगुवंशी परशूराम की बहुत से जीवों का विनाश करने वाली दुशकर एवं भयंकर प्रतिग्या को सुनकर चतुरमुक ब्रह्मा को महान विश्मय हुए वे प्रारब्द वश सब कुछ घटित हो सकता है ऐसा मन में विचार कर परशूराम से परिणाम में सुखदायक वचन बोले ब्रह्मा ने कहा वच्ष बहु संख्यक जीवों का विनाश करने वाली तुम्हारी प्रतिग्या दुशकर है क्योंकि ये सृष्टी भगवान श्रीहरी की इच्छा से उत्पन्न होती है बेटा उनी परमेश्वर की आग्या से मैंने बड़े कश्ट से इस सृष्टी की रश्णा की है किन्तु तुम्हारी निर्देता पूर्ण घोर प्रतिग्या सृष्टी का लोब कर देने वाली है तुम्हें एक शत्री के अपराज से प्रिध्री को 21 बार भूप रहित कर देना चाहते हो और शत्री जाती को समूल नश्ट करने की तुमने ठान ली है किन्तु ब्राम्मन शत्री वैश शूद्र ये चार प्रकार की सृष्टी नित्य है जो श्री हरी की आग्या से पुना-पुना आविर भूत और तिरोहित होती रहती है अन्यता किसी प्राक्तन कर्मा नुसार तुम्हारी प्रतिग्या पूर्ण होगी तुम्हें अपनी कार्य सिध्धी के लिए बड़ा परिश्रम करना पड़ेगा अतहवत्स तुम शिवलोक में जाओ और शंकर की शरण ग्रहन करो क्योंकि भूतल पर बहुत से नरेश शंकर के भक्त हैं जब वे शक्ती सोरूपा पारवती और शंकर के दिव्य कवच को धारण करके खड़े होंगे तब महेश्वर की आग्या के बिना उन्हें मारने में कौन समर्थ हो सकता है अतह जो विजय का कारण एवं शुब कारक है उस उपाय को तुम यत्न पूरवक करो क्योंकि उपाय पूरवक आरंब किये गए कार्य ही सिद्ध होते हैं इसलिए तुम शंकर से स्रिक्रिष्ण के मंत्र और कवच को ग्रहन करो वो वैश्णव तेज परम दुरलब है उसके प्रभाव से तुम शैव और शाक्त दोनों तेजों पर विजय पासकोगे जगदीश्वर शिव तुमारे जन्म जन्मांतर के गुरु है अता मुझसे मंत्र ग्रहन करना तुम्हारे लिए युक्त नहीं है क्योंकि जो उप्योक्त होता है वही विधी है कर्म भोग से ही मंत्र स्वामी, त्री, गुरु और दियोता प्राप्त होते हैं जो जिनके हैं वे उनके पास स्वयम ही उपस्तित होते हैं यह धुरू है भ्रिगुनंदन तुम त्रिलोक के विजय नामक स्रेष्ट कवच ग्रहन करके 21 बार प्रिथ्वी को भूप रहित कर डालोगे दानी शंकर तुम्हें दिव्य पाशु पताश्त्र प्रदान करेंगे उ उस दिये हुए मंत्र के बल से तुम शत्री समुदाय को जीत लोगे परशु राम का शिव लोक में जाकर शिव जी के दर्शन करके उनकी स्तुति करना नारायन कहते हैं नारद तद नंतर परशु राम ने भ्रम्मा की बात सुनकर उन जगत गुरु को प्रणाम किया और उन लाख योजन उचा तथा ब्रह्म लोक से विलक्षन है उसका वर्णन करना अत्यंत कठिन है उसके दक्षिन भाग में वैकुन और वाम भाग में गौरी लोक है नीचे की और धुरुव लोक है जो संपूर्ण लोकों से परे कहा जाता है उन सब के उपर पचास करोड योजन के विस्तार वाला गो लोक है उससे उपर दूसरा लोक नहीं है वही सर्वोपरी कहा जाता है मन के समान वेक्षाली योगिंद्र परशुराम ने उस शिव लोक को देखा वह महान अद्भुत लोक उपमान और उपमे से रहित अर्थात अनुपम प्रेष्ठ योगिंद्रों सिधों, विध्या विशारदों, करोडों गल्पों की तपस्या से पवित्र शरीर वाले फुर्णे आत्माओं से निशेवित, मनोरत पूर्ण करने वाले कल्प व्रिक्षों की समूहों से परिवेश्टित अ संख्य काम धेनुओं के समुदायों से सुशोभित, पारिजात व्रिक्षों की वनावली से विशेश शोभायमान, दस हजार पुश्पु ध्यानों से युक्त, सदा उतक्रिष्ट शोभा से संपन, बहु मूल्य मनियों द्वारा रचत, सुन्दर मनी वेदियों, तथा सैंक्णों दिव्य राज मार्गों द्वारा बाहर भीतर विभूशित और नाना प्रकार की पच्चिकारी से युक्त, उत्तम मनियों के कल्शों से उज्वल दिखने वाला अमुल्य मनियों द्वारा निर्मित सो करोड भवनों से युक्त था, उसके रमनिय मध्य भाग में उन्हें शंकर जी का भवन दिख पड़ा, उस परम मनोहर भवन के चारों और बहु मुल्य मनियों की चार दिवारी का निर्मान हुआ था, वह इतना उचा था कि आकाश का स्पर्श कर रहा था, उसका रंग दूद और जल के समान उज्वल था, उसमें सोलह दर्वाजे थे, तथा वह सैंक्डों ऐसे मंदिरों से सुशोभित था, ज रतनों की सीडियों से विभूशित थे, उनमें हीरे जड़े हुए रतनों के खंबे और किवार लगे थे, वे मनियों की जालियों से सुशोभित, उत्तम रतनों के कल्शों से प्रकाशित, नाना प्रकार के विचित्र चित्रों से चित्रित, अतैव, परम मनुहर थे, वहां भीतरी भाग, पदमराग एवं महा मरकत मनियों द्वारा रचित वेदियों से सदा बाहर भीतर सुशोभित रहता था। नाना प्रकार के चित्रों से चित्रित होने के कारण वह अत्यंत सुहावना लग रहा था। उसके द्वार पर दो भ्यंकर द्वारपाल नियुक्त थे जिन्हें परशुराम ने देखा, उनकी आकरिती बे डॉल थी। दांत और मुख बड़े विक्राल थे, तीन बड़े-बड़े नेत्र थे जिनमें कुछ पीलीमा और ललाई च्छाई हुई थी। वे जले हुए परवत के समान काले और महान बल पराक्रम से संपन्न थे। शरीर उत्तम बागंबर तथा विभूती से विभूशित था। त्रिशूल और पटिश धारण किये हुए वे दोनों भ्रमत एच से प्रज्वलित हो रहे थे। उन्हें देखकर परशूराम का मन भय ग्रस्त हो गया फिर भी वे डरते डरते कुछ कहने को उध्यत हुए। उन्होंने विनीत होकर बड़ी नम्रता के साथ उन दोनों महाबली उच्छ श्रिंकलों के सामने अपना सारा वृतांत कह सुनाया। ब्रह्मन की बात सुनकर उन दोनों के मन में दया का संचार हो आया। तब उन श्रेष्ट अनुचरों ने दूत द्वारा महात्मा शंकर की आग्या लेकर परशूराम को भीतर प्रवेश करने का आदेश दिया। परशूराम उनकी आग्या पाकर श्री हरी का स्मरण करते हुए भवन के अंदर प्रविष्ट हुए। वहाँ उन्होंने एक एक करके सोलहें दर्वाजों को देखा जो नाना प्रकार की चित्रकारी से चित्रित होने के कारण अत्यंत सुन्दर थे तथा उन पर द्वार पाल नियुक्त थे। उन्हें देख कर परशु राम को महान आश्चर्य हुआ। आगे बढ़ने पर उन्हें शंकर जी की सभा दिखाई पड़ी जो बहुत से सिध्ध गणों से व्याप्त, महरिश्यों द्वारा सेवित तथा पारिजात पुष्पों के गंध से युक्त वायू द्वारा सुवा पाजमान थे। उनके ललाट पर चंद्रमा सुशोभित हो रहा था। वे बागंबर पहने तथा त्रिशूल और पटिश धारण किये हुए थे। उनका शरीर विभूती से सुशोभित था। वे सर्प का यग्योपवीत पहने थे। तथा महान कल्यान स्वरूप कल्यान करन कल्यान के कारण, कल्यान के आश्रे स्थान, आत्मा में रमन करने वाले पूर्ण काम और करोडों सूर्यों के समान प्रभाशाली थे। उनका मुख प्रसन था जिस पर मंद मुस्कान की अध्भुत छटा बिखर रही थी। वे भक्तों पर अनुग्रह करने के लिए अधीर ह रहे थे। वे सनातन ज्योतिह स्वरूप, लोकों के लिए अनुग्रह के मूर्त रूप, जटाधारी, सती की हड्डियों से शोभित, तपस्याओं के फल देने वाले तथा संपूर्ण संपदाओं के दाता थे। उनका वर्ण शुद्ध स्वटिक के सद्रिश उज्वल था उनके पांच मुख और तीन नेत्र थे। वे तत्व मुद्रा द्वारा शिश्यों को गुहय ब्रह्मा का उपदेश कर रहे थे। योगींद्र उनके स्वन में तथा बड़े-बड़े सिध उनकी सेवा में नियुक्त थे। श्रेष्ठ पार्षद श्वेच चमरो द्वारा निरंतर उनकी सेवा कर रहे थे। वे बुढ़ापा और मृत्यू का हरण करने वाले गुणातीद स्वेच्छा में परिपूर्णतम परब्रह्म के ध्यान में निमगन थे। जो ज्योती रूप सबके आदी प्रकृती से परे और पर्मानंद में हैं। उन श्री कृष्ण का ध्यान करते समय उनके शरीर में रोमांच हो रहा था। तथा वे आँखों में आशु भरे उत्तम स्वर से उनकी गुणावली का गान कर रहे थे। और भूतेश्वर, रूद्रगन तथा क्षेत्रपाल उन्हें घेरे हुए थे। उन्हें देखकर पर्शुराम ने बड़े नंदीश्वर, महाकाल और वीरभद्र तथा उनकी गोद में उनकी प्रियतमा पत्नी गिरी राज नंदिनी गौरी को देखा। उन सबको भी पर्शुराम ने बड़े हर्श के साथ भक्ती पूर्वक सिर जुका कर नमस्कार किया। उस समय शिवजी का दर्शन करके पर्शुराम परम संतुष्ट हुए। शोक से पीडित तोवे थे ही अतेह आखों में आसु भरकर अत्यंत कातर हो हाथ जोड़कर शांद भाव से दीन एवं गदगद वानी के द्वारा शिवजी की स्तुती करने लगे। पर्शुराम बोले इश मैं आपकी स्तुती करना च मैं मंद बुद्धी हूं। मुझमें शब्दों क्योजना करने का ज्यान ही नहीं और चला हूं देवेश्वर की स्तुती करने भ़ला जिनका स्तवन करने की शक्ति वेदों में नहीं है उन आपकी स्तुती करके कौन पार पासकता है। आप मन, बुद्धी और वानी के अगोचर, सार से भी सार रूप, परातपर, ज्यान और पुद्धी से असाध्य, सिद्ध, सिद्धों द्वारा सेवित, आकाश की तरहें आदी, मध्य और अंत से हीन, तथा अविनाशी, विश्व पर शासन करने वाले, तंत्र रहित, स्वतं तंत्र के कारण, ध्यान द्वारा असाध्य, दुराराध्य, साधन करने में अत्यंत सुगम और दया के सागर हैं, दीन बंधो मैं अत्यंत दीन हूँ, करुणा सिंधो मेरी रक्षा कीजिए, आज मेरा जन्म सफल तथा जीवन सू जीवन हो गया, क्योंकि भक्तगन जिन्हे स्वपन में भी नहीं देख पाते, उन्हीं को इस समय मैं प्रत्यक्ष देख रहा हूँ, जिनकी कला से इंद्र आदी देवगण तिथा जिनके कलांच से चराचर प्राणी उत्पन हुए हैं, उन महेश्वर को मैं नमस्कार करता हूँ, जो सूर्य, चंद्रमा, अग्नी, ज और वायू के रूप में विराजमान है, उन महेश्वर को मैं अभिवादन करता हूँ, जो स्त्री रूप, नपंसुक रूप, पुरुश रूप धारन करके जगत का विस्तार करते हैं, जो सबके आधार और सर्व रूप हैं, उन महेश्वर को मैं नमस्कार करता हूँ, हिमा उन महेश्वर को मैं नमस्कार करता हूँ जो सब के लिए कल्प व्रिक्ष रूप हैं और अभिलाशा से भी अधिक फल प्रदान करते हैं जो बहुत शीग्र प्रसन्न हो जाते हैं और जो भक्तों के बंधू हैं उन महेश्वर को मैं नमस्कार करता हूँ जो लीला पूर्वग शन भर में अनन्त विश्व स्रिष्टियों का संहार करने वाले हैं उन भ्यंकर रूप धारी महेश्वर को मेरा प्रणाम है जो काल रूप, काल के काल, काल के कारण और काल से उत्पन होने वाले हैं तथा जो अजन्मा एवं बारंबार जन्म धारन करने वाले आदी सब कुछ ह उन महेश्वर को मैं मस्तक जुकाता हूँ यो कहकर ब्रिगुवन्शी परशुराम शंकर जी के चरण कमलों पर गिर पड़े तब शिवजी ने परम प्रसन होकर उन्हें शुप आशीरवाद दिये नारद जो भक्ती भाव सहीत इस परशुराम कृत स्तोत्र का पाठ करता है बह संपूर्ण पापों से पूर्णतियां मुक्त होकर शिव लोक में जाता है परशुराम का शिवजी से अपना अभिप्राय प्रकट करना उसे सुनकर भद्रकाली का कुपित होना परशुराम का रोने लगना शिवजी का कृपा करके उन्हें नाना प्रकार के दिव्य अस्त्र एवं शास्त्र अस्त्र प्रदान करना तद नंतर महादेव जी के पूछने पर परशु राम ने कहा दया निधान मैं ब्रिगुवंशी जमदगनी का पुत्र परशु राम हूँ आपका दास हूँ, आपके शरनागत हूँ, आप मेरी रक्षा करें इसके बाद सारी घटना विस्तार से सुनाकर परशु राम ने कहा कि मैंने पृत्वी को 21 बार शत्रिय शून्य करने का तथा मेरे पिता का वध करने वाले कार्ट वीर्य को मारने की प्रतिग्या की है आप मेरी प्रतिग्या को पूर्ण करें इस बात को सुनकर भगवती पारवती और भद्रकाली ने क्रुद होकर परशु राम की भर्टसना की तब परशु राम भगवती गौरी और कालिका के क्रोध भरे वचन सुनकर उच्छ स्वर से रोने लगे और प्राण विसर्जन के लिए तैयार हो गए तब दया सागर भक्त अनुग्रहकारी प्रभु महादेव ने ब्रह्मन बालक को रोते देखकर स्नेहाद्र चित से अत्यंत विनेपूर्ण वचनों के द्वारा गौरी और कालिका का क्रोध शांत किया और उन दोनों की तथा अन्याने सबकी अनुमती लेकर परशुराम से कहना आरंभ किया शंकर जी ने कहा हे वत्स आज से तुम मेरे लिए एक श्रेष्ठ पुत्र के समान हुए अतेह मैं तुम्हें ऐसा गुह्य मंत्र प्रदान करूँगा जो त्रिलोकी में दुरलब है इसी प्रकार एक ऐसा परम अद्भुत कवच बतलाऊंगा जिसे धारन करके तुम मेरी कृपा से अनायासी कार्थ वीर्य का वध कर डालोगे विप्रवर तुम 21 बार प्रित्वी को भूपालों से शुन्य भी कर दोगे और सारे जगत में तुम्हारी कीर्ती व्याप्त हो जाएगी नारत इतना कहकर शंकर जी ने परशू राम को परम धुरलब मंत्र और त्रेलोग के विजय नामक परम अद्भुत कवच प्रदान किया फिर स्तोत्र, पूजा का विधान, पुरश्चरन पूर्वक, मंत्र सिद्धी का अनुष्ठान, नियम का ठीक ठीक क्रम, सिद्धी स्थान और काल की संख्या आदी बतलाई उसी समय उन्हें संपूर्ण वेद वेदांग भी पढ़ा दिये तत पश्चात शिवजी ने परशु राम को नागपाश, पशुपत आस्त्र, अत्यंत दुरलब भ्रम्म आस्त्र, अग्ने आस्त्र, नारायन आस्त्र, वाईवै आस्त्र, वारुन आस्त्र, गांधर्व आस्त्र, गरुण आस्त्र, ज्रिम्भन आस्त्र, गदा, शक्ती, प अमोग उत्तम त्रिशूल, विधी पूर्वक नाना प्रकार के शस्त्र अस्त्रों के मंत्र, शस्त्र अस्त्रों के संहार और संधान, अक्षय धनुष, आत्म रक्षा का उपाय, संग्राम में विजय पाने का क्रम, अनेक प्रकार के माया युद्ध, मंत्र पूर्वक भूंका अपनी सैना की रक्षा तथा शत्रू सैना के विनाश का धंग, युद्ध संकट के समय नाना प्रकार के अनुपम उपाए, संसार को मोहित करने वाली तथा बुढ़ापा और मृत्यू का हरन करने वाली विद्या भी सिखाई। परशु राम ने चिर काल तक गुरु कुल में ठहर कर संपूर्ण विद्याओं को सीखा, फिर तीर्थ में जाकर मंत्र सिध्धी प्राप्त की, इसके बाद शिफ आदी को नमस्कार करके वे अपने आश्रम को लौट आए। शिफ जी का प्रसन्य होकर परशु राम को त्रेलोग के विजय नामक कवच प्रदान करना। संकर ने रत्न परवत के निकट स्वयम प्रभान अधी के तड़ पर पारिजात वन के मध्य स्थित आश्रम में लोकों के देवता माधों के समक्ष परशु राम को त्रेलोग के विजय नामक परम अदभुत कवच विभूती योग से संभूत महान पुर्णे में स्तव भ्रिगुवन्शी महाभागवत तुम प्रेम के कारण मुझे पुत्र से भी अधिक प्रिय हो अता आओ कवच ग्रहन करो राम जो ब्रह्मान में परम अदभुत तथा विजय प्रध्य स्रीकृष्ण के उस त्रेलोग के विजय नामक कवच का वर्णन करता हूं सुनो पुर्णेकाल में श्रीकृष्ण ने गोलोक में इस्थित वरंदावन नामक वन में राधिकाश्रम में रासमंडल के मध्ये ये कवच मुझे दिया था ये अत्यंत गोपनिये तत्व संपून मंत्र समुदाय का विग्रह स्वरू पुन्य से भी बढ़कर पुन्यत्तर परम किया था जिसे धारण करके मैं लोकों का संहारक और संपून तत्यों का जानकार हो गया हूं तथा पूर्वकाल में जो दुरंत और अवध्ये थे उन त्रिपूरों को खेली खेल में मैं दग्ध कर चुका हूं जिसे पढ़कर और धारण करके ब्रह्मा ने इस उत्तम की रचना की है जिसे धारण करके भगवान शेष सारे विश्व को धारण करते हैं जिसे धारण करके कूर्म राज शेष को लीला पूर्वक धारण किये रहते हैं जिसे धारण करके स्वयम सर्व व्यापक भगवान वायू विश्व के आधार हैं जिसे धारण करके वर्म सि बल और पराक्रम से सम्पन्न हुए हैं जिसे पड़कर एवंधारन करके महश्य अगस्त सातों स्मुद्रों को पी गए और उसके तेज घो पर्दू के पचाग안 इसे पड़कर एवंधारन करके प्रिठवी डेवी सब अधिस्ठात्री देवी हुई है जिसे धारनकर्क करके प्राध्प्रा लक्ष्मी लोकों को अन-प्रदान करने वाली हुई है जिसे पढ़कर अभर धारन करके सावित्री ने वेदों को जन्म दिया है monitoring veteran कर वेद वक्ता हुए हैं जिसे पढ़कर एवम धारण करके अगनी शुद्ध एवम तेजस्वी हुए हैं और जिसे धारण करके भगवान सनत कुमार को ज्यानियों में सर्वसेश्ट स्थान मिला है जो महात्मा साधु एवम स्रीकृष्ण भक्त हो उसी को ये कवज देना चाहिए क्य पर लोक्य की विजय प्राप्ति में इसका विनियोग कहा गया है यह परात पर कवच तीनों लोकों में दुरलब है ओम श्री कृष्णाय नमा सदा मेरे सिर की रक्षा करें कृष्णाय स्वाहा ये पंचाक्षर सदा कपाल को सुरक्षित रखें कृष्ण नेत्रों की तथा कृष्णाय स्वाहा पुतलियों की रक्षा करें हरिय नमा सदा मेरी भ्रिकुटियों को बचावे ओम गोविंदाय स्वाहा मेरी नासिका की रक्षा करें गोपालाय नमा मेरे गंडस्थलों की सदा सब और से रक्षा करें ओम गोपांग नेशाय नमा सदा मेरे कानों की रक् दांतों के उर्द भाग की रक्षा करे ओम श्री कृष्णाय स्वाह सदा मेरी जिव्भा की रक्षा करे राशेश्वराय स्वाह सदा मेरे तालू की रक्षा करे राधिके शाय स्वाह सदा मेरे कंठ की रक्षा करे गोपांग नेशाय नमह सदा मेरे वक्षिस्थल की रक्षा क करे ओम गोपेशाय स्वाह सदा मेरे कंधों की रक्षा करे नमा किशोरवेशाय स्वाह सदा प्रिष्ट भाग की रक्षा करे मुकुंदाय नमा सदा मेरे उदर की तथा ओम हीम क्लिम प्रिष्णाय स्वाह सदा मेरे हाथ पैरों की रक्षा करे ओम विश्णवय नमा सदा मेरी सदा मेरे कंकाल की रक्षा करे। ओम गोपी रमनाय स्वाहा सदा मेरे नितंब की रक्षा करे। मेरे शर्वस्व की सदा रक्षा करे के प्राणनात ऊर्द भाग में मेरी रक्षा करें महाबली बलिहारी माधव सदैव मेरी रक्षा करें नर्सिह जल स्थल तथा अंतरिक्ष में सदा मुझे सुरक्षित रखे माधव सोते समय तथा जागरित काल में सदा मेरा पालन करें तथा जो सब के अंतरात्मा निरलेप और सर्व व्यापक हैं देभगवान सब और से मेरी रक्षा करें बत इस प्रकार त्रिलोग के विजय नामक कवच जो परम अनोखा तथा समस्त्र मंत्र समुदाय का मुर पर धारन करता है वह भी विश्नु तुल्य हो जाता है इसमें संशय नहीं है यह भग्त जहां रहता है वहां लक्ष्मी और सरस्वती निवास करती है यदि उसे कवस्चिद्ध हो जाता है तो जीवन्मुक्ट हो जाता है और उसे करोड़ों वर्षों तक की पूजा का फल राप्त हो जाता है हजारों राजसुई सैकड़ों वाजपे दस हजार अस्वमेध संपूर्ण महादान तथा प्रिथ्वी की प्रदिक्षणा ये सभी इस्त्रिलों की विजय की सोलवी कला की भी समानता नहीं कर सकते व्रत उपवास का नियम स्वाध्याय अध्यन तपस्या और समस्त तीर्थों में स्नान ये सभी इसकी एक कला को भी नहीं पा सकते यदि मनुष्य इस कवच को सिद्ध कर ले तो निश्य ही उसे सिद्धी अमरता और श्रीहरी की दास्ता आरी सब कुछ मिल जाता है जो इसका 10 लाग जब करता है उसे ये कवच सिद्ध हो जाता है औ परन्तु जो इस कवज को जाने बिना स्रीक्रिष्ण का भजन करता है उसकी बुद्धी अत्यन्त मंद है जो करोणों कलपों तक जब करने पर भी मंत्र सिद्धी दायक नहीं होता वर इस कवज को धारण करके तुम आनंद पूर्वक निशंक होकर अनायासी 21 बार प्रित्री क को शक्त्रियों से शूनिकर डालो बेटा प्राण संकट के समय राज यह दिया जासकता है सिर्कटाया जासकता है और प्राणों का प्रिध्याग भी किया जा सकता है परंतु ऐसे कवज का दान नहीं करना चाहिए शिवजी का परशुराम को मंत्र ध्यान पूजा विधी और स्तोत्र प्रदान करना परशु राम ने कहा नात जो संपूर्ण अंगों की रक्षा करने वाला सुक दायक मोक्षप्रत सार सर्वस्व तथा शत्रूं के संगहार का कारण है वह कवच तो मुझे प्राप्त हो गया सामर्थ्य शाली भगवन अब मुझ अनात को मंत्र स्तोत्र और पूजा विधी प्रदान कीजिए क्योंकि आप शर्नागत के पालक हैं महादेवजी बोले भ्रिगु नंदन ओम श्रीम नमह श्री कृष्णाय परिपूर्णतमाय स्वाहा यह सब्त दशाक्षर महा मंत्र सभी मंत्रों में मंत्र राज है मुनीवर पांच लाख जब करन से यह मंत्र सिद्ध हो जाता है उस समय जब का दशांश हवन हवन का दशांश अभिशेक अभिशेक का दशांश तरपन और तरपन का दशांश मार्जन करने का विधान है तथा सो मोहरे इस पुरश चरण की दक्षिना बताई गई हैं मुने जिस पुरुष को यह मंत्र इधिध्ध हो जाता है। उसके लिए विश्व करतल गत्थ हो जाता है। वे समुद्रों को पी सकता है। विश्व का संहार करने में समर्थ हो जाता है। और इसी पांच भौतिक शरीर से वैकुंट में जा सकता है। उसके चरण कमल की धूली के स्पर्ष मात्र से सारे तीर्थ पवित्र हो जाते हैं और पृत्वी ततकाल पावन हो जाती है मुने जो भोग और मोक्ष का प्रदाता है सरवेश्वर श्री कृष्ण का वह सामवेदोक्त ध्यान मेरे मुख से श्रवन करो जो रत्न निर्मित सिंहासन पर आसीन है जिनका वर्ण नूतन जलदर के समान श्याम है नेत्र नीले कमल की शोभा छीन लेते हैं मुख शार्दिये पुर्णिमा के चंद्रमा को मात कर रहा है उस पर मंध मुसकान की मनोहर चटा चाई हुई है जो करोणों काम देवों की भांती सुंदर, लीला के धाम, मनोहर और रत्नों के आभुशनों से विभुशित हैं जिनके संपूर्ण अंगों में चंदन की खौर लगी है जो श्रेष्ठ पीतांबर धारन किये हुए हैं मुसकुराती हुई गोपियां सदा जिनकी और निहार रही हैं जो प्रफुल मालती पुश्पों की माला तथा वन माला से विभुशित हैं जो सिर्पर ऐसी कलंगी धारन किये हुए हैं जिसमें कुंद पुश्पों की बहुतायत हैं जो करपूर से सुवासित हैं और चंद्रमा एवं ताराओं से युक्त आकाश की प्रभा का उपहास कर रही हैं जिनके सरवांग में रत्नों के भूशन सुशोभित हैं जो राधा के वक्षय स्थल में विराजमान रहते हैं सिद्धेंद्र, मुनींद्र और देवेंद्र जिनकी सेवा में लगे रहते हैं तथा ब्रह्मा, विश्नु, महेश और शुरुतियां जिनका स्तवन करती रहती हैं उन श्री कृष्ण का मैं भजन करता हूँ जो मनुश्य इस ध्यान से श्री कृष्ण का ध्यान करके उन्हें शोड़ शुपचार समर्पित कर भक्ति भाव पूर्वक उनका भली भांती पूजन करता है वे सर्वग्यत्व प्राप्त कर लेता है पहले भगवान को भक्ति पूर्वक अर्ग्य, पाध्य, आसन, वस्त्र, भूशन, गौ, मधुपर्क, परमोतम यग्यसूत्र, धूप, दीप, नैवेद्य, पुन्हे आचमन, अनेक प्रकार के पुष्प, सुवासित तामबूल, चंदन, अगुरू, कस्तूरी, मनोहर दिव् शैया, माला और तीन पुषपांजली निवेदित करना चाहिए, तदन अंतर शडंग की पूजा करके फिर गण की विधिवत पूजा करें, तद पश्चात, श्रीदामा, सुदामा, वसुदामा, हरीभानू, चंद्रभानू, सूरेभानू और सुभानू, इन सातों शक्ति और कृष्ण द्वारा पूजय हैं, उन राधिका की भक्ति पूर्वक पूजा करें, विध्वान को चाहिए कि वह गोप और गोपियों के समुदाये, मुझ शान्त स्वरूप महादेव, ब्रह्मा, पार्वती, लक्ष्मी, सरस्वती, पृत्वी, विग्रह धारी सं पूर्ण देपता और देव शटक की पंचोप चार द्वारा सम्यक रूप से पूजा करें, तत पश्चात इसी क्रम से श्री कृष्ण का पूजन करें, फिर गणेश, सूर्य, अगनी, विष्णू, शिव और पार्वती, इन छे देवों की भली भांती अर्चना करके मुक्ति के लिए श्री विष्णू का, ज्यान के लिए शंकर का और परम एश्वरे की प्राप्ती के लिए दुर्गा का पूजन करने पर यह फल मिलता है, यदि इनका पूजन न किया जाए, तो विप्रीत फल प्राप्त होता है, तत नंतर भक्ती भाव सहित इस्ट देव क का परिहार करके भक्ति पूर्वक साम वेदोक्त स्तोत्र का पाठ करना चाहिए, वह स्तोत्र बतलाता हूँ, उसे श्रवन करो, महादेव जी ने कहा, जो परब्रम, परमधाम, परमज्योती, सनातन, निरलिप्त और सब के कारण है, उन परमात्मा को मैं नमस्कार करता हूँ जो स्थूल से स्थूलतम, सूक्षम से सूक्षमतम, सबके देखने योग्य, अद्रिश्य और स्वेच्छाचारी हैं, उन उत्क्रिष्ट देव को मैं प्रणाम करता हूँ, जो साकार, निराकार, सगुण, निर्गुण, सबके आधार, सर्वस्वरूप और करने वाले हैं, उन प्रभु को मेरा अभिवादन है, जिनका रूप अत्यंत सुन्दर है, जो उप्मा रही थै, और अत्यंत कराल रूप धारन करते हैं, उन सर्व व्यापी भगवान को मैं सिर्च उकाता हूँ, जो कर्म के कर्म रूप, समस्त कर्मों के साक्षी, फल और फ नमस्कार है, जो पुरुष अपनी कला से विभिन मूर्ती धारन करके श्रिष्टी का रचैता, पालक और संहारक है, तथा जो कलांच से नाना प्रकार की मूर्ती धारन करते हैं, उनके चरणों में मैं प्रणी पात करता हूँ, जो माया के वशी भूत होकर स्वयम प्रकृत हैं, और स्वयम पुरुष हैं, तथा स्वयम इन दोनों से परे हैं, उन परातपर को मैं सदा नमस्कार करता हूँ, जो अपनी माया से स्त्री, पुरुष और नपुन्सक का रूप धारन करते हैं, तथा जो देव, स्वयम माया और स्वयम मायेश्वर हैं, उन्हें मेरा प्र सबके कारण स्वरूप हैं, उन परमेश्वर को मैं प्रणाम करता हूँ। जो तेजस्वियों में सूर्य, संपूर्ण जातियों में ब्रह्मन और नक्षत्रों में चंद्रमा है, उन जगदीश्वर को मेरा अभिवादन है, जो रूद्रों, वैश्णवों और ज्यानियों में शंकर है, तथा जो नागों में शेश नाग है, उन जगत पती को मैं मस्तक जुकाता हूँ। जो प्रजापतियों में ब्रह्मा, सिद्धों में स्वयम कपिल और मुनियों में सनत कुमार है, उन जगत गुरु को मेरा प्रणाम स्विकार हो। जो पत्रों में तुलसी पत्र, लकडियों में चंदन और व्रिक्षों में कल्प व्रिक्ष है, उन जगत पती को मेरा अभिवादन है। जो पुष्पों में पारिजात, अन्नों में धान और भक्षे पदार्थों में अम्रित है, उन अनेक रूप धारी को मैं सिर जुकाता हूँ। जो गजराजों में एरावत, पक्षियों में गरुड और गोओं में काम धेनु है, उन सर्व रूप को मैं नमन करता हूँ। जो तैजस पदार्थों में सुवर्ण, धान्यों में यव और पश्यों में सिह है, उन श्रेष्ठ रूप धारी के समक्ष मैं नत होता हूँ। जो यक्षों में कुबेर, ग्रहों में ब्रहसपती और दिकपालों में महेंद्र हैं, उन श्रेष्ठ परमात्मा को मैं नमस्कार करता हूँ। जो शास्त्रों में वेद समुदाय, सदसद विवेकशील बुद्धी मानों में सरस्वती और अक्षरों में अकार हैं, उन प्रधान देव को मैं प्रणाम करता हूँ। जो मंत्रों में विश्णु मंत्र, तीर्थों में स्वयम गंगा और इंद्रियों में मन हैं, उन सर्वश्रेष्ठ को मेरा नमस्कार है। जो शस्त्रों में सुदर्शन चक्र, व्याधियों में वैश्नव, ज्वर और तेजों में भ्रम तेज है, उन वरणिये प्रभु को मेरा प्रणाम है। जो बलवानों में निशेक, कर्म, फल, भोग, शीग्र चलने वालों में मन और गणना करने वालों में काल है उन विलक्षन देव को मैं अभिवादन करता हूँ जो गुरुओं में ज्यान दाता, बंधुओं में मात्र रूप और मित्रों में जन्म दाता पित्र रूप हैं, उन सार रूप परमेश्वर को मैं मस्तक जुकाता हूं जो शिल्पियों में विश्व कर्म रूप वानों में काम देव और पत्नियों में पति वरता हैं उन नम्निये प्रभु को मेरा अभिवाधन है जो प्रिये प्राणियों में पुत्र रूप, मनुश्यों में नरेश्वर और यंत्रों में शाल ग्राम है उन विशिष्ट को मैं नमस्कार करता हूँ जो कल्यान बीजों में धर्म, वेदों में सामवेद और धर्मों में सत्य रूप हैं, उन विशिष्ट को मैं प्रणाम करता हूँ जो जल में शीतलता, पृत्वी में गंध और आकाश में शब्द रूप से विध्यमान हैं, उन वंदनिये को मैं अभिवादन करता हूँ जो यग्यों में राजसुए यग्य और चंदों में गायतरी चंद है तथा जो गंधर्वों में चित्ररत है उन परम महनिये को मैं सिर्ध जुकाता हूँ जो गव्य पदार्थों में दूद्स्वरूप, पवित्रों में अगनी और पुण्य प्रदान करने वालों में स्तोत्र है उन शुब धायक को मैं प्रणी पात करता हूँ जो त्रेणों में कुश रूप और शत्रूओं में रोग रूप है तथा जो गुणों में शांत रूप है उन विचित्र रूप धारी को मैं नमन करता हूँ जो तेजो रूप, ज्यान रूप, सर्व रूप और महान है उन सबके द्वारा अनिर्वचनिये, सर्व व्यापी, स्वयम प्रभु को मेरा नमस्कार है जो सर्व आधार स्वरूपों में वायू और नित्य रूप धारियों में आत्मा के समान है तथा जो आकाश की भांती व्याप्त हैं उन सर्व व्यापक को मेरा प्रणाम है जो वेदों द्वारा अववर्णनिये है अतह विद्वान जिनकी स्तुती करने में असमर्थ है तथा जिनका गुनगान वाक शक्ती के बाहर है भला उनका स्तवन करके कौन पार पा सकता है जिनकी स्तुती करने में वेद समर्थ नहीं है तथा सरस्वती जड़सी हो जाती है मन वानी से परे उन भगवान का कौन विद्वान स्तवन कर सकता है जो शुद्ध, तेजह स्वरूप, भक्तों के लिए मूर्तिमान अनुग्रह और अत्यंत सुन्दर है उन श्याम रूपधारी प्रभु को मेरा अभिवादन है जिनके दो भुजाएं हैं, मुख पर मुर्ली सुशोभित है, किशोर अवस्था है, जो आनंद पूर्वक मुस्कुरा रही हैं, गोपांगनाय निरंतर जिनकी और निहारा करती हैं, उन्हें मेरा प्रणाम स्विकार हो जो रतन निर्मित सिंहासन पर विराजमान है और राधाद्वारा दिये गए पान को चबा रही हैं, उन्हें मैं नमस्कार करता हूँ जो रतनों के आभूशनों से भली बांती सुसजित हैं, तथा जिन पर पारशत प्रवर गोप कुमार श्वेच चमर डुला रही हैं, उन्हें मैं नमस्कार करता हूँ जो रमणिये वरिंदावन के भीतर, रास मंडल के मध्य स्थित होकर, रास क्रीडा के उलाद से समुझसुक हैं, उन्हें मेरा प्रणाम हैं जो शत्श्रिंग की चोटियों पर, महाशैल पर, गो लोक में रत्न परवत पर, तथा विर्जा नदी के रमणिये तट पर विहार करने वाले हैं, उन्हें मेरा नमस्कार है जो परिपूर्णतम, शान्त, राधा के प्रियतम, मन को हरन करने वाले सत्य रूप और भ्रह्म स्वरूप हैं, उन्हें अविनाशी श्री कृष्ण को मैं अभिवादन करता हूँ जो मनुष्य भारत वर्ष में श्री कृष्ण के इस तोत्र का तीनो काल पाठ करता है, वे धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष का दाता हो जाता है इस तोत्र की कृपा से श्री हरी में उसकी भक्ती सूद्रिड हो जाती है उसे श्री हरी की दास्ता मिल जाती है और वह इस लोक में निश्चय ही विश्णु तुल्य जगत पूज्य हो जाता है वह शांती लाप करके समस्त सिद्धों का इश्वर हो जाता है और अंत में श्री हरी के परमपत को प्राप्त कर लेता है तथा भूतल पर अपने तेज और यश्च से सूर्य की तरह प्रकाशित होता है वह जीवन मुक्त श्री कृष्ण भक्त सदा निरोग गुणवान विद्वान पुत्रवान और धनी हो जाता है इसमें तनिक भी संशे नहीं है वह निश्चे ही छहों विश्यों का जानकार दसों बलों से संपन्द, मन के सद्रिश वेकशाली, सरवग्य, सरवस्वदान करने वाला और संपूर्ण संपदाओं का दाता हो जाता है तथा श्री कृष्ण की कृपा से वह निरंतर कल्प वरिक्ष के समान बना रहता है वत्स इस प्रकार मैंने इस तोत्र का वर्णन कर दिया, अब तुम पुष्कर में जाओ और वहां मंत्र सिद्ध करो, तत पश्चात तुम्हें अभीष्ट फल की प्राप्ती होगी मुनी श्रेष्ट यो श्री कृष्ण की कृपा से तथा मेरे आशीरवात से तुम सुख पूर्वक पृत्वी को 21 बार क्षत्रियों से शून्य करो पुष्कर में जाकर परशुराम का तपस्या करना, श्री कृष्ण द्वारा वर प्राप्ती, आश्रम पर मित्रों के साथ उनका विजय यात्रा करना और शुप शकुनों का प्रकट होना, नर्मदा तट पर रात्री में परशुराम को स्वप्न में शुप शकुनों का देना श्री नारायन कहते हैं नारत तदनंतर भ्रिगुवंशी परशुराम हर्ष पूर्वक शिव दुर्गा तथा भद्रकाली को प्रणाम करके पुशकर तीर्थ में गए और वहां मंत्र सिध्ध करने लगे उन्होंने एक महीने तक अन्न जल का परित्याक कर दिया और भक् पूर्वक श्री कृष्ण के चरण कमल का ध्यान करते हुए वायू को अवरुद्ध कर दिया फिर आँखे खोल कर देखा तो उनको आकाश एक अद्भुत तेज से व्याप्त दिखाई पड़ा उस तेज से दसो दिशाएं उद्दीप्त हो रही थी और सूर्य का तेज प्र पुरुष द्रिश्टी गोचर हो रहे थे वे भगतों पर अनूग्रह करने वाले थे तथा उनका मुख मंद मुस्कान से खिल रहा था परशुराम ने उन ईश्वर को दंड की भांती लेट कर सिर से प्रणाम किया और वर मांगा भगवन मैं 21 बार पृत्वी को भू बालों से रहित कर दूँ आपके चरण कमलों में मेरी अनपाइनी सुद्रिड भक्ती हो और मैं निरंतर आपके पादार विंद का दास बना रहूं यह वर मुझे प्रदान कीजिए तब श्री कृष्ण उन्हें वह वर देकर वहीं अंतरधान हो गए और परशुराम उन परातपर क को नमस्कार करके अपने आश्रम को लौट आये उस समय उनका दाहिना अंग फड़कने लगा जो शुब मंगलों का सूचक था रात में उन्हें वांच्छा सिध्धी को प्रकट करने वाला उत्तम स्वपन भी देख पड़ा इससे उनका मन रात दिन प्रसंद और रहने लगा वे स्वजनों से सारा वृत्तांत पूर्णत्या बतलाकर आनंद पूर्वक आश्रम में निवास करने लगे तद नंतर महाबली परशुराम ने अपने शिश्यों को पिता के शिश्यों को भाईयों को तथा बंधु बांधवों को बुला बुलाकर उनके साथ त उध्यत हुए उस समय परशु राम को मंगल शकुन दिखाई पड़ने लगे और जय की सूचना देने वाले शब्द सुनाई दिये तब उन्होंने मन ही मन सब का विचार करके निश्चे कर लिया कि मेरी विजय होगी और शत्रूओं का संहार होगा यात्रा के अफसर पर सहसा मुनी को अपने सामने मयूर की बोली, सिहं की गर्जना, घंटा और दुन्दुभी की ध्वनी, संगीत, कल्यान कारी नवीन सांकेतिक शब्द और विजय सूचक बादलों की गड़-गड़ाहट सुनाई पड़ी उसी समय आकाशवानी भी हुई कि तुम्हारी विजय होगी इस तरहें अनेक प्रकार के शुप शब्दों को सुनते हुए भगवान परशुराम ने यात्रा आरंब की चलते ही उन्होंने अपने आगे भ्रामन, वंदी, जियोतिशी और भिक्षुक को देखा फिर नाना प्रकार के आभुशनों से सजी हुई एक पती पुत्र संपन्ना सती नारी हाथ में प्रज्वलित दीपक लिये हुए मुस्कुराती हुई सामने आई चलते चलते परशुरामने अपनी दाहिनी और यात्रा के समय मंगल की सूचना देने वाले शव, श्रीगाली, जल से पूर्ण घट, नीलकंट, नेवला, कृष्नसार म्रिग, हाथी, सीह, घोडा, गैंडा, द्विप, चमरी गाएं, राजहंस, चक्रवाक, शुक, कोयल, मोर खंजन, सफेद चील, चकोर, कबूतर, बगुलों की पंक्ती, बतक, चातक, गोरईया, बिजली, इंद्रधनुष, सूर्य, सूर्य की प्रभा, तुरंत का काटा हुआ मास, जीवित मचली, शंक, सुवर्ण, मानिक्य, चांदी, मोती, हीरा, मूंगा, दही, लावा, सफेद सफेद फूल, कुमकुम, पान का पत्ता, पताका, छत्र, दरपन, श्वेद चमवर, सवत्सा गों, रथा रूड भूपाल, दूद, खी, राशी-राशी अम्रित, खीर, शाल ग्राम, पका हुआ फल, स्वस्तिक, शक्कर, मधु, बिलाव, सांड, भेडा, पर्वतिय चूहा, मेगा चन सूर्य का उदय, चंद्र मंडल, कस्तूरी, पंखा, जल, हल्दी, तीर्थ की मिट्टी, पीली या सफेद सर्सों, दूब, भ्रामन का बालक और कन्या, म्रिग, वैश्या, भोरा, कपूर, पीला वस्त्र, गो मूत्र, गोबर, गो के खुर की धुली, गोपच से चि गोश्ट, गोओं का मार्ग, रमनिय गोशाला, सुन्दर गोगती, भूशन, देव प्रतिमा, प्रज्वलित अग्नी, महोत्सव, तांबा, स्वतिक, वैद्य, सिंदूर, माला, चंदन, सुगंध, हीरा और रत्न देखा, उन्हें सुगंधित वायू का आग्रान और ब्राम का शुभाशीर्वात प्राप्त हुआ, इस प्रकार मांगलिक अफसर जानकर वे हर्ष पूर्वक आगे बढ़े और सुर्यास्त होते होते नर्मदा के तट पर पहुँच गए, वहां उन्हें एक अत्यंत मनुहर दिव्य, अक्षय वट दिखाई पड़ा, वे अत्यंत उच विस्तार वाला और उत्तम एवं पावन आश्रम स्थान था, वहां सुगंधित वायू बह रही थी, वहीं पुलस्ते नंदन ने तपस्या की थी, वहीं कार्थ वीर्य अर्जुन के आश्रम के निकट परशुराम अपने गणों के साथ ठहर गए, वहां उन्होंने रात में पुष्पशया पर शयन किया, ठके तो वे थे ही अतह किंकरों द्वारा भली भांती सेवा किये जाने पर, पर्मानंद में निमगन हो, निद्रा के वशी भूत हो गए, रात व्यतीत होते होते, भारगव परशुराम को एक सुन्दर स्वपन दिखाई दिया, जो वायू, प गोडा, परवत, अठालिका, गौँ और फल युक्त वरिक्ष पर चड़ा हुआ हूँ, मुझे कीडे काट रहे हैं, जिससे मैं रो रहा हूँ, मेरे शरीर में चंदन लगा है, मैं पीले वस्त्र से शोभित तथा पुष्प माला धारन किये हुए हूँ, मेरा सारा शरीर मल म मूत्र से सराबोर है और उसमें मज्जा और पीप चुपड़ा हुआ है, ऐसी दशा में मैं नौका पर सवार हूँ और उत्तम वीना बजा रहा हूँ, फिर देखा कि मैं नदी तट पर बड़े बड़े कमल पत्रों पर रख कर दही, घी और मधु मिश्रित खीर खा रहा हू पुन्हें देखा कि मैं पान चबा रहा हूँ, मेरे सामने फल, पुष्प और दीपक रखे हुए हैं तथा भ्रामण मुझे आशीरवाद दे रही हैं, फिर अपने को बारम बार पके हुए फल, दूद, शक्कर मिश्रित, गर्मा गरम अन, स्वास्तिक के अकार की बनी और मैं भैभीत होकर भाग रहा हूँ, फिर देखा कि मैं चंद्रमा और सूर्य का मंडल, पती और पुत्र से संपन्न नारी और मुस्कुराते हुए ब्रामण को देख रहा हूँ, पुन्हें अपने को सुन्दर वेश्वाली, परम संतुष्ट कन्या तथा संतुष्ट एव मुस्कान युक्त ब्रामण द्वारा आलिंगित होते हुए देखा, फिर देखा कि मैं फल, पुष्प, समन्वित, व्रिक्ष, देवता की मूर्ती तथा हाथी पर एवं रत पर सवार हुए राजा को देख रहा हूँ, पुन्हें उन्होंने देखा कि मैं एक ऐसी ब्रामण को देख रहा हूँ, जो पीला वस्त्र धारन किये हुए है, रत्नों के आभूशनों से भूशित है और घर में प्रवेश कर रही है, फिर अपने को शंक, स्वटिक, श्वेत माला, मोती, चंदन, सोना, चांदी और रत्न देखते हुए पाया, पुन्हें भार्गव को हाथी बैल, श्वेत सर्प, श्वेत चवर और नीला कमल और दरपण दिखाई पढ़ा, परशुराम ने स्वपन में अपने को रथारूड, नए रतनों से संयुक्त, मालती की मालाओं से शोभित और रत्न सिंहासन पर स्थित देखा, परशुराम ने स्वपन में कमलों की पंक्ती भरा हुआ घट, दही, लावा, घी, मधु, पत्ते का छत्र और नाई देखा भ्रिगु नंदन ने स्वप्न में बगुलों की कतार, हंसों की पांती और मंगल कलश की पूजा करती हुई व्रती कन्याओं की पंक्ती देखी पर्शु राम ने स्वप्न में उन भ्रामनों को देखा, जो मंडप में स्थित होकर शिव और विष्णू की पूजा कर रहे थे तथा जय हो ऐसा उच्चारण कर रहे थे फिर परशु रामने, स्वप्न में सुधा व्रिष्टी, पत्तों की वर्षा, फलों की वरिष्टी, लगातार होती हुई पुष्प और चंदन की वर्षा, तुरंद का काटा हुआ मास, जीवित मचली, मोर, श्वेत खंजन, सरोवर, तीर्थ, कबूतर, शुक, नील कंट, सफ से धान का विशाल परवत, प्रज्वलित अगनी, दूब, समुह के समुह देव मंदिर, पूजित शिवलिंग और पूजा की हुई शिव की मृण्मई मूर्ती को देखा, परशु रामने, स्वप्न में जों और गेहुं के आटे की पूड़ी और लड़ू देखा, और उन् समर्ण करते हुए उठ बैठे, इस स्वप्न से उन्हें अत्यंत हर्श हुआ, तट पश्चाथ उन्होंने अपना प्रातेह कालिक नित्यकर्म संपन्न किया, और मन में ऐसा समझ लिया, कि निश्चे ही सारे शत्रूओं को जीत लूँगा, परशुराम का कार्ट वीरी के पास दूद भेजना, दूद की बात सुनकर राजा का युद्ध के लिए उध्धित होना, और रानी मनोर्मा से स्वप्न द्रिष्ट अप्शकुन का वर्णन करना, रानी का उन्हें परशुराम की शरण ग्रहन करने को कहना, परंतु राजा क परशुराम का मनोर्मा को समझा कर युद्ध यात्रा के लिए उध्धित होना, श्री नारायन कहते हैं नारत, तदनंतर रिगुवंशी परशुराम ने प्रातह कालिक नित्य कर्म समाप्त करके भाई बंदूओं के साथ परामर्श किया और कार्ट वीरी के आश्रम पर दू रिगुवंशी परशुराम भाईयों साइथ पधारेवे हैं, वे 21 बार प्रिथ्वी को राजाओं से शूनिकरेंगे, अता आप उहां चलिए, अत्वा भाई बंदूओं के साथ युद्ध कीजिए, इतना कहकर परशुराम का दूद उनके पास से लोट गया, इधर राजा कवज धारन करके रण यात्रा के लिए उध्ध हुआ, तब महरानी मनोरमा ने अपने प्राण पती को युद्ध में जाने के लिए उध्ध देख, उसे रोख दिया और अपने पासी बिठा लिया, मुने मनोरमा को देखकर राजा के नेत्र और मुख प्रसन्नता से खिल वे मुझे युद्ध के लिए ललकार रहे हैं, मुझे शंकर जी से सस्त्र और श्रीहरी का मंत्र तथा कवज प्राप्त हो गया है, अता वे 21 बार भुमी को भुपालों से हीन कर देना चाहते हैं, इस समचार से मेरे प्राण कांप उठे हैं, मन बारं बार शुब्द हो रहा है, और मेरा बाया अंग निरंतर फड़क रहा है, प्रिये मैंने एक स्वपन भी देखा है, सुनो, मैंने देखा है, मैं तेल से सराबोर हूँ, लाल वस्त धारन किये हुए हूँ, शरीर पर लाल चंदन लगा है, लोहे के आभुशनों से भूशित हूँ, अड़हूल के चंद्रमा और सूर्य से रहित होकर संध्या कालिन लालिमा से व्याप्त हो गया है, मैंने एक विद्वास्त्री को देखा, जो लाल वस्तर पहने थी, केश खुले थे, नाक कट गई थी, और वो अठाहास करती हुई नाच रही थी, महरानी, मैंने एक चिता देखी, जिस पर बाना विचे थे और वो अगनी से रहित एवं भस्म से संयूक्त थी, फिर राक की वर्षा, रक्त की वर्षा और अंगारों की वर्षा होते हुए देखा, पृत्वी पके हुए ताड के फलों से अच्छादित और हड्यों से संयूक्त थी, फिर खोपडियों की धेरी दिक पड़ी जो कटे हुए बालों और नकों से युक्त थी फिर रात के समय नमक का पहाड कोडियों की धेरी और धूल तथा तेल की कंद्रा द्रिष्टी गोचर हुई फिर फूलों से लदे हुए अशोक और करवीर के व्रिक्ष दिख पड़े वही ताल के व्रिक्ष भी थे जिन मंदल को तथा उलका पात धूम केतू और सूर्य एवं चंद्रमा के ग्रहन को देखा फिर एक ऐसे भयानक पुरुष को सामने आते हुए देखा जिसका आकार बेडोल था मुख विक्राल था और जिसके शरीर पर वस्त्र नहीं था रात ने मैंने ये भी देखा कि एक बारा पुर्ण चित्र से बोलते हुए अता मैं आपके घर से वन को चली जाओंगी इसके लिए मुझे आग्या दीजे मैंने देखा कि कुरुद्ध ब्राह्मन सन्यासी और गुरु मुझे शाब दे रहे हैं और दिवाल पर चित्रित पुत्लिकाएं नाच रही हैं रात ने मैंने देखा कि चंचल गीधों कवों और भैसों का समू मुझे पीडा पहुचा रहा है महरानी मैंने तेल तेली द्वरा घुमाया जाता हुआ कोलू और पाशधारी दिगंबरों को देखा मैंने रात में देखा कि मिरे घर में परमानंद दायक विवासो मनाया जा रहा है जिसमे रात ने मोटक, पिंड, सवशयूक्त, शमशान, लाल वस्त्र और सफेद वस्त्र भी दिखे शोबने मैंने देखा कि एक विदवास्त्री जो काले रंकी थी और काला वस्त्र पहने हुए थी तथा जिसके बाल खुले वे थे नंगी होकर मेरा अलिंगन कर रही है पर ये ना बहुत बड़ी राशी और कुमार के चाक को भूमी पर घुमते हुए देखा सुवरते रात में देखा कि आंधी ने एक सूखे पेड को जगजोर कर उखाड दिया है और वह व्रिक्ष पुना उठकर खड़ा हो गया है तथा बिना सेर के धर चक्कर काट रहा है श्रिष्ठ ने मैंने ये भी देखा कि जुंड के जुंड भूत प्रेट जिनके बाल खुले हुए थे और जो मुक से आग उगल रहे थे मुझे लगातार भैभीत कर रहे थे रात में मैंने जला हुआ जीव जुलसा हुआ व्रिक्ष व्याधी ग्रस्त मनुष्य और अंग हिन शुद्र को भी देखा है रात में मैंने ये भी देखा कि सहसा घर परवत और रिक्ष गिर रहे हैं और बारंबार वज्य प्रात हो रहा है रात में घर घर में कुट्टे और सियार निशित रूप से बारंबार रो रहे हैं मुझे ये भी दिखाई पड़ा है मैंने एक पुरुष को देखा जो दिगंबर था जिसके बाल विक्रे थे और जो नीचे मस्तक तथा पैर उपर करके प्रिथ्वी पर घूम रहा था उसकी आकृती और बोली विकृत थी फिर प्राता काल ग्राम के अधिदेवता का रुदन सुनकर में जाग उठा अब बतलाओ इसका क्या उपाए र प्रोती हुई राजा दिराज कार्त वीर्य से कद्ध वानी में बोली मनोरमा ने कहा हे नात आप रमन करने वालों में उत्तम समस्त महिपालों में स्रेश्ट और मुझे प्राणों से भी अधिक प्रिये हैं प्राणेश्वर मेरा शुबकारक वचन सुनिए जमदगनी नंद महाबली भगवान परशुराम नारायन के अंश हैं ये स्रिष्टी का संगहार करने वाले जगदीश्वर शिव के शिष्ष हैं जिनकी ऐसी प्रतिग्या है कि मैं 21 बार प्रिथ्व को भूपालों से शून्य कर दूंगा उनके साथ आप युद्ध न शेडिए पापी राव और वो जीते हुए भी मृतक के समान हैं जो धर्म तथा शुभाशुब कर्म के साक्षी और आत्मा राम हैं वे निरंतर अपने अंदर वर्तमान हैं परंतु आपकी बुद्धी मोहाच्छन हो गई है अता आप उन्हें नहीं देखते हैं नरेश उत्तम धर्मात्माओं के ज संत लोग संसार को स्वपन सद्रिश मानकर निरंतर धर्म का ध्यान करते हैं और भक्ति पूर्वक्त अपस्याओं में रत रहते हैं राजन मालूम होता है तत्तात्रे जी ने जो ग्यान दिया था वो सब भूल गये हैं यदि है तो फिर आपका मन ब्राम्भन की हत्या करने के कैसे प्रवृत हुआ आप तो मनोविनोत के लिए शिकार खिलने गए थे वहां ब्राम्भन के आश्रम में ठहर कर आपने अपूरु मिष्ठान का भूजन किया और व्यर्थी ब्राम्भन को मार डाला जो गुरु ब्राम्भन और देवता का अपमान करता है उसके इस देव पर रुष्ठ हो जाते हैं और विपत्ति उसे घेर लेती है अतहराजेंद्र आप दतात्रे जी के चरण कमलों का स्मरण कीजिए क्योंकि गुरु भक्ति सब के संपूर्ण विगनों का विनाश करने वाली है अब आप गुरुदेव की भलीभाती अर्चना करके उन ब्रिग उसे श्रवन करो शोग पिडित लोगों के वचन सभाओं में प्रसंशनी नहीं माने जाते सुंदरी कर्म भोग के योग्य काल आने पर सुख दुख भय शोग कलह और प्रेम ये सभी होते रहते हैं क्योंकि काल राज्य देता है काल मृत्यू और पुनर्जन का कारण होता है काल संसार की स्रिष्टी करता है काल ही पुनह उसका संहार करता है और काल ही पालन करता है काल भगवान जनार्दन का सुरूप है परंतु स्रिक्रिष्ण उस काल के भी काल और विधाता के भी ब्रह्मा है स्रिष्टी का आविरभाव और तिरोधान उन्हीं की आग्या से होता मनुष्य के सारे कारे उन्हीं की आग्या से होते हैं अपनी इच्छा से कुछ भी नहीं होता महाभली बगवान परशुराम नारायन के अंश है यदि उन्होंने ऐसी प्रतिग्या कर ली है कि मैं 21 बार प्रतिवी को राजाओं से शूनि कर दूंगा तो उनकी प्रतिग्या कभ कीर्ती मृत्यू से भी बढ़कर दुखदाइनी होती है इतना कहकर समराट कार्त वीर्य ने समर भूमी में जाने के लिए उधित्त बाजा बजवाया और मांगली कार्य संपन्न करवाए वो असंखे राजाओं को तीन लाक राजा धिराजों को महान बल पराक्रम से संपन्न एक सो अक्षोहिनी चेनाओं को तथा असंख्य घोडे, हाती, पैदल, सिपाही और रथों को साथ लेकर रण यात्रा के लिए तैयार हुआ उसे कवच और बान सहित अक्षय धनुझ धारण करके यात्रा के लिए समुद्शुक देख साध्वी मनोरमा स्थब्ध हो गई राजा को युद्ध के लिए उध्यत देख मनोरमा का योग द्वारा शरीर्त्यार, राजा का विलाप और आकाश्वानी सुनकर उसकी अंतियश्टी क्रिया करना, युद्ध यात्रा के समय नाना प्रकार के अपशकुन देखना, कार्थ वीर्य और परशुराम का मनोरमा ने अपने स्वामी के मुक से भविश्य की जो जो बाते सुनी उन्हें मन में धारन कर लिया और यह समझ लिया कि ये बातें अवश्य सत्य होंगी, अतह उसने उसी क्षण अपने प्राणनात को अपनी चाती से लगा लिया और पुत्रों, बांधवों तथा अपने भृत्यों को आगे करके वह भगवचरणों का ध्यान करने लगी, फिर उसने योग द्वारा शट चक्र का भेदन करके वायू को मूर्धा में स्थापित किया और चंचल मन को जल के बुलबुले के सद्रिश क्षण भंगुर विश्यों से खीच कर ब्रह्म रंध्र में स्थ सहस्त्र दल संयुक्त कमल पर स्थापित करके उसे ज्यान द्वारा निश्कल भ्रह्म में बान दिया, तत पश्चात निर्मूल एवं पुनर जनम रहित द्वीविध कर्म का परित्याग करके उसने वहीं प्रांट त्याग दिये, परंतु प्राणों से अधिक प्रिये प्रकार आकाश्वानी हुई, महाराज शांत हो जाओ, क्यों रो रहे हो, तुम तो दत्ता त्रे की कृपा से बड़े बड़े ज्यानियों में श्रेष्ट हो, अतह सारे संसार को जो रमनिये दिख रहा है, जल के बुलबुले के सद्रिश क्षन भंगुर समझो, वह साधवी मनोर्मा तो लक्ष्मी के अंच से उत्पन हुई थी, अतह वह लक्ष्मी के वास्थान को चली गई, अब तुम भी रण भूमी में युद्ध करके वैकुंट में जाओ, आकाश्वानी के इस वचन को सुनकर नरेश ने शोक का परित्याग कर दिया, तत पश्चात चंदन की लकडी से दिव्य चिता तैयार की और पुत्र द्वारा अगनी संसकार कराकर उसका दह कराया, फिर मनोर्मा के पुन्य के निमित, हर्ष पूर्वक भ्रामनों को नाना प्रकार के रत्न, भांती-भांती के वस्त्र और अनेक तरहें के अन्याने दान दिये, मुने उस अफसर पर कार्ट वीर्य के आश्रम में सर्वत्र निरंतर यही शब्द होता था कि दान दो, दान दो और खाओ, खाओ, उस समय राजा द्वारा अधिकृत कोशों में जो जो धन मौजूद था, उसे उसने मनोर्मा के पुन्य के निमित, हर्ष पूर्वक भ्रामनों को दान कर दिय तद नंतर असंख्य बाजों तथ सैन्य समूहों को साथ लेकर राजा दुखी हृदय से समर भूमी के लिए प्रस्थित हुआ, आगे बढ़ने पर यद्यपी राजा को प्रतेक मार्ग में अमंगल के ही दर्शन हुए, तथा पी वह रणक शेत्र की और ही बढ़ता गया, उ उन्हें राजधानी को नहीं लोटा, राजा को मार्ग में एक नगन स्त्री मिली, जिसके बाल बिखरे थे, नाक कटी थी और वह रो रही थी, दूसरी विद्वा भी मिली, जो काला वस्त्र पहने थी, आगे मुख दुष्टा, योनी दुष्टा, रोगिनी, कुटनी, पती कुटसित वस्त्र, अत्यंत रूखा शरीर, नंगा, काशाय वस्त्रधारी, चर्बी बेचने वाला, कन्या विक्रई, चिता में जलता हुआ शव, बुझे हुए अंगारों वाली राक, सर्प से डसा हुआ मनुश्य, सांप, गोह, खरगोश, विश, श्रात के लिए पकाया ह पाक, पिंड, मोटक, तिल, देव मूर्तियों पर चड़ह हुए धन से जीवन निर्वह करने वाला भ्रामन, व्रिश्वाह, शुद्र के श्राधन का भोजी, शुद्र का रसोईया, शुद्र का पुरोहित, गाउं का पुरोहित, कुश्की पुतलिका, मुर्दा जलाने वा तेल, नमक, हड्डी, रुई, कच्छुआ, धूल, भोंकता हुआ कुत्ता, दाहिनी और भ्यंकर शब्द करता हुआ सियार, जटा, हजामत, कटा हुआ बाल, नक, मल, कलह, विलाप करता हुआ मनुश्य, अमंगल सूचक विलाप करने वाला, तथा शोक कारक रूदन करने वा चोर मनुश्य, हत्यारा, कुल्टा का पती और पुत्र, कुल्टा का अन खाने वाला, देवता, गुरू और भ्रामनों की वस्तुओं तथा धन का अभरन करने वाला, दान देकर छीन लेने वाला, डाकू, हिंसक, चुगल खोर, दुष्ट, पिता माता से विरक्त, ब्रामन और पीपल का विघातक, सत्य का हनन करने वाला, कृतगन, धरोहर हडप लेने वाला मनुश्य, विप्रद रोही, मित्र रोही, गायल, विश्वास खातक, गुरू, देवता और भ्रामन की निंदा करने वाला, अपने अंगों को काटने वाला, जीव हिंसक, अपने अंग से ह जहित, दीकशाहीन, नपुनसक, कुष्ठ रोगी, काना, बहरा, पुककस, कटे हुए लिंगवाला, मदिरा से मतवाला, पागल, खून उगलने वाला, भैंसा, गधा, मूत्र, विश्ठा, कफ, मनुश्य की सूखी खोपडी, प्रचंड आंधी, रप्त की व्रिष्टी, बा सुवर, गीध, बाज, कंक, भालू, पाश, सूखी लकडी, कौवा, गंधक, पहले-पहल दान लेने वाला ब्रहमन, तंत्र मंत्र से जीवी का चलाने वाला, वैद्य, रत्न पुष्प, औशद, भूसी, दूशित समाचार, मृतक की बातचीत, ब्रहमन का दारुन शाप, द दुर्गंध, युक्त, वायू, और दुह, शब्द, आदी, राजा के सामने आये, राजा का मन दूशित हो गया, प्राण, निरंतर्क, शुब्ध, रहने लगे, बाया, अंग, फड़कने लगा, और शरीर में जड़ता आ गई, तथा पी, राजा को युद्ध में ही अपन देखकर वह तुरंत रत से उतर पड़ा, और भक्ती पूर्वक बड़े-बड़े राजाओं के साथ दंड की भांती भूमी पर लेट कर उन्हें प्रणाम किया, तब परशुराम ने तुम स्वर्ग में जाओ, ऐसा राजा को उसका अभीष्ट आशीरवाद दिया, वह उनक के मनों अनुकूल ही हुआ, क्योंकि भ्रामन के आशीरवचन दुर लंग्य होते हैं, तद नंतर राज-राजेश्वर कार्त वीर्य उसी क्षण राजाओं सहित परशुराम को नमस्कार करके तुरंत ही रत पर जो नाना प्रकार की युद्ध सामगरी से संपन था, सवार हु फिर उसने सहसा दुन्दुभी, मुरज, आधी तरहें-तरहें के बाजे बजवाए और भ्रामनों को धन दान किया, तब वेद वेताओं में श्रेष्ठ परशुराम राजाओं की उस सभा में राजाधी राजकार्त वीर्य से हित कारक, सत्य एवं नीती युक्त वचन बोले परशुराम ने कहा, अए धर्मिष्ठ राजेंद्र, तुम तो चंद्रवंश में उत्पन हुए हो और विष्णु के अंश भूत बुद्धी मान दत्तात्रे के शिश्य हो, तुम स्वयम विद्वान हो और वेदग्यों के मुख से तुमने वेदों का श्रवन भी किया है, तुमने पहले लोभवश नीरीह भ्रामन की हत्या कैसे कर डाली, जिसके कारण सती साधवी भ्रामनी शोक संतप्त होकर पती के साथ सती हो गई, भूपाल इन दोनों के वद्ध से परलोक में तुम्हारी क्या गती होगी, यह सारा संसार तो कमल के पत्ते पर पड़े हुए ज अथा मात्र अफशिष्ट रह जाती है, अहो सत पूरुशों की दुश कीरती हो, इससे बढ़कर और क्या विडंबना होगी, कपिला कहां गई, तुम कहां गए, विवाद कहां गई, तब ब्रहस्पती के समान बुद्धिमान राजा ने कहना आरंभ किया, कार्टवीरय अर्जुन ने कहा, हे राम, आप श्री हरी के अंश, हरी के भक्त और जीतेंद्रिये हैं, मैंने जिनके मुक से धर्म श्रवन किया है, आप उनके गुरू के भी गुरू है, जो कर्म वश ब्रहमन कुल में उत्पन हुआ है, ब्रहम चिंतन करता है, और अपने ध घर्म में ततपर एवं शुद्ध है इसलिए वह ब्रह्मन कहलाता है जो मनन करने के कारण नित्य बाहर भीतर कर्म करता रहता है सदा मौन धारण किये रहता है और समय आने पर बोलता है वह मुनी कहलाता है जिसकी सुवर्ण और मिट्टी के ढेले में घर और जंगल में तथा क पीचड और अत्यंत चिकने चंदन में समता की भावना है वह योगी कहा जाता है जो संपूर्ण जीवों में समतव बुद्धी से विष्णू की भावना करता है और श्री हरी की भक्ती करता है वह हरी भक्त कहा जाता है ब्रामनों का धन तप है चूकि तपस्या कल्पतरू और कामधेनू के समान है इसलिए उनके निरंतर तप में इच्छा लगी रहती है रजोगुणी पुरुष कर्मों के रागवश राजसिक कार्य करता है और रागांध होकर रजोगुणी कार्यों में लगा रहता है इसी कारण वह राजा कहा जाता है मुने रागवश मैंने क काम धेनूं की याचना की थी अतेह मुझ अनुरागी ख्षत्रिय का इसमें कौन सा अपराथ हुआ फिर भी आपके पिता ने महान बल पराकरम से संपन बहुत से भूपालों का वध कर डाला इस समय यहां शिशु अवस्था वाले राजकुमार ही आएं हैं आपने संपूर्ण प्रित्वी को 21 बार भूपालों से शुन्य कर देने के लिए जो प्रतिग्या की है उसका पालन कीजिए युद्ध करना तो क्षत्रियों का धर्म ही है युद्ध में मृत्यों को प्राप्त हो जाना उनके लिए निंदित नहीं है परन्तु भ्रामनों की रण स्प्रिहा लो युग में स्वस्ति कारक कर्म है युद्ध करना ब्रामन का धर्म नहीं है शांती परायन ब्रामन युद्ध के लिए उध्योकशील हो ऐसा तो ना देखने में ही आया है और ना सुना ही गया है भगवान नारायन के विद्यमान रहते यह दूसरी तरह का उलट फेर कैसे हो गया रण आंगण में यों कहकर राजेंद्र कार्तवीर्य शांत हो गया उसके उस वचन को सुनकर सभी लोग मौन हो गए तदनंतर परशुराम के सभी भाई जो बड़े शूरवीर तथा हाथों में अत्यंत तीखे शस्त्र धारन किये हुए थे उनकी आग्या से युद्ध करने के लिए आगे बढ़े तब जो स्वयम मंगल स्वरूप तथा मंगलों का आश्रे स्थान था उस महाबली मत्से राज ने भी उन सबको युद्धोन मुक देख कर युद्ध करना आरंभ किया उस राजेंद्र ने बाणों का जाल बिचा कर उन सभी को रोग दिया तब जमदगनी के पुत्रों ने उस बाण समुह को चिन भिन कर दिया मुने राजाने सैंकडों सूरियों के समान प्रकाश मान दिव्वय अस्त्र चलाया परन्तु मुनियों ने महेश्वर अस्त्र के द्वारा खेल ही खेल में उसे काट दिया पुन्हे मुनियों ने दिव्य अस्त्रद्वारा राजा के बान सहित, धनुष, रत, सार्थी और कवच की धजियां उड़ा दी इस प्रकार राजा को शस्त्रहीन देख कर मुनियों को महान हर्ष हुआ तब उन्होंने मत्से राज का वद करने की इच्छा से शिवजी का त्रिशूल हाथ में उठाया त्रिशूल चलाते समय आकाश वानी हुई, विप्रवरो, शिवजी का यह त्रिशूल अमोग है, इसे मत चलाओ क्योंकि मत्से राज के गले में सरवांगों की रक्षा करने वाला शिवजी का दिव्य कवच बंधा है जिसे पूर्वकाल में दुर्वासा ने दिया था अतेह पहले राजा से उस प्राण प्रदान करने वाले कवच को मांग लो मुने तद नंतर परशुराम ने त्रिशूल चला कर राजा पर चोट की परंतु राजा के शरीर से टकरा कर उस त्रिशूल के सो टुकडे हो गए तब आकाश वानी सुनकर महान पराक्रमी जमद अगनी नंदन परशुराम ने श्रिंगधारी सन्यासी का वेश धारण करके राजा से कवच की याचना की राजा ने ब्रह्मान विजय नामक वह उत्तम कवच उन्हें दे दिया उस कवच को लेकर परशुराम ने पुनहे त्रिशूल से ही प्रहार किया उसके आगात से मत्से राज जो चंद्रवंश में उत्पन गुणवान और महाबली था जिसके मुक की कांती सैंक्डों चंद्रमाओं की समान थी भूतल पर गिर पड़ा नारद ने कहा महाभाग नारायन मत्से राज ने शिवजी के जिस कवच को धारण किया था उसका वर्णन कीजिए क्योंकि उसे सुनने के लिए मुझे कौतुहल हो रहा है नारायन बोले विप्रवर महात्मा शंकर के उस ब्रह्मान विजय नामक कवच का जो सर्वांग की रक्षा करने वाला है वर्णन करता हूं सुनो पूर्वकाल में दुर्वासा ने बुद्धिमान मत्से राज को संपूर्ण पापों का समूल नाश करने वाला शड़क्षर मंत्र बतलाकर इसे प्रदान किया था यदि सिध्धी प्राप्त हो जाए तो इस कवच के शरीर पर स्थित रहते अस्त्र शस्त्र के प्रहार के समय जल में तथा अगनी में प्राणियों के मृत्यों नहीं होती इसमें संशे नहीं है जिसे पढ़कर एवं धारन करके दुर्वासा सिध्ध होकर लोक पूजित हो गए जिसके पढ़ने और धारन करने से जैगी शव्य महायोगी कहलाने लगे जिसे धारन करके वामदेव, देवल, स्वयम चैवन, अगस्ते और पुलस्ते विश्ववन्धे हो गए ओम नमह शिवाय यह सदा मेरे मस्तक की रक्षा करे ओम नमह शिवाय स्वाह यह सदा ललाट की रक्षा करे ओम रीम श्रीम क्लीम शिवाय स्वाह सदा नेत्रों की रक्षा करे ओम रीम क्लीम हूम शिवाय नमह मेरे नासिका की रक्षा करे। ओम नमह शिवाय शांताय स्वाह सदा कंट की रक्षा करे। ओम रीम शिरीम हूम संगार करतरे स्वाह सदा कानों की रक्षा करे। ओम रीम शिरीम पंच वक्तराय स्वाह सदा दांत की रक्षा करे। ओम रीम महेशाय स्वाह सदा मेरे ओट की रक्षा करे। ओम रीम श्रीम क्लीम त्री नेतराय स्वाह सदा केशों की रक्षा करें ओम रीम एम महा देवाय स्वाह सदा चाती की रक्षा करें ओम रीम श्रीम क्लीम एम रुद्राय स्वाह सदा नाभी की रक्षा करें ओम रीम एम श्रीम ईश्वराय स्वाह सदा परिष्ट भाग की रक्षा करे ओम रीम ईश्वराय स्वाह सदा मेरे उधर की रक्षा करे ओम श्रीम क्लीम मृत्योंजाय स्वाहा सदा भुजाओं की रक्षा करे ओम रीम श्रीम क्लीम ईश्वराय स्वाहा मेरे हाथों की रक्षा करे ओम महेश्वराय रूद्राय नमह सदा मेरे नितंब की रक्षा करे ओम रीम श्रीम भूत नाथाय स्वाहा सदा पैरों की रक्षा करे। ओम सर्वेश्वराय सर्वाय स्वाहा सदा सर्वांग की रक्षा करे। पूर्व में भूतेश मेरी रक्षा करे। अगनी कोण में शंकर रक्षा करे। दक्षिन में रूद्र तथा नेरित्य कोण में स्थानू मेरी रक्षा करे। पश्चिम में खंड पर्शू, वायवय कोण में चंदर शेखर, उत्तर में गिरीश और इशान कोण में स्वयम इश रक्षा करें उधर्व भाग में म्रिड और अधो भाग में स्वयम मृत्य अंजय सदा रक्षा करें जल में स्थल में आकाश में सोते समय अथ्वा जाकते रहने पर भक्त वत्सल पिना की सदा मुझ भक्त की स्नेह पूर्वक रक्षा करें वत्स इस प्रकार मैंने तुमसे इस परम अद्भुत कवच का वर्णन कर दिया इसके 10 लाग जब से ही सिद्धी हो जाती है यह निश्चित है यदि यह कवच सिद्ध हो जाए तो वह निश्चे ही रूद्र तुल्य हो जाता है वत्स तुम्हारे स्नेह के कारण मैंने वर्णन कर दिया है तुम्हें इसे किसी को नहीं बतलाना चाहिए क्योंकि यह काण्व शाखोक्त कवच, अत्यंत गोपनिये तथा परम दुरलब है सहस्त्रों अश्वमेद और सैंक्डों राज सुए यह सभी इस कवच की सोलवीं कला की समानता नहीं कर सकते इस कवच की कृपा से मनुष्य निश्चेथी जीवनमुक्त, सरवग्य, संपूर्ण सिध्धियों का स्वामी और मन के समान वेक्षाली हो जाता है इस कवच को बिना जाने जो भगवान शंकर का भजन करता है उसके लिए एक करोड जब करने पर भी मंत्र सिध्धी दायक नहीं होता मत्से राज के वध के पश्चात अनेकों राजाओं का आना और परशु राम द्वारा मारा जाना पुन्हे राजा सूचंद्र और परशु राम का युद्ध परशु राम द्वारा काली स्तवन ब्रह्मा का आकर परशु राम को युक्ति बताना परशु राम का राजा सूचंद्र से मंत्र और कवच मांग कर उसका वध करना श्री नारायन कहते हैं नारत युद्ध में मत्से राज के गिर जाने पर महाराज कार्त वीर्य के भेजे हुए ब्रहद्वल, सोमदत, विधर्ब, मिथिलेश्वर, निशदराज, मघद आधिपती, एवं कान्य कुप्ज, सौराष्ट्र, राढिये, वारेंद्र, सौम्य परिये, महाराष्ट्र, गुर्जर जातिये, और कलिंग आधी के सैंक्डों सैंक्डों राजा, बारहें अक्षोहीनी सैना के साथ आए, परंतु पर्शु राम जी ने सबको रण भूमी में सुला दिया। यह देखकर, एक लाख नर्पतियों के साथ, बारहें अक्षोहीनी सैना लेकर, राजा सूचंद्र रण स्थल में आए, सूचंद्र के साथ भयानक युद्ध हुआ, पर्वे परास्त न हो सके। तब पर्शु राम ने देखा कि मुंड माला धारन किये हुए, विक्टा नना, भयंकर जग जन्नी भद्र काली उनकी रक्षा कर रही है। यह द आप शंकर जी की प्रियतमा पत्नी है, आपको नमस्कार है, सार स्वरूपा आपको बारंबार प्रणाम है, दुर्गती नाशनी को मेरा अभिवादन है, माया रूपा आपको मैं बारंबार सिर्ध जुकाता हूँ। जगत धातरी को नमस्कार नमस्कार, जगत करतरी को पुनहे पुनहे प्रणाम, जगत जन्नी को मेरा नमस्कार प्राप्त हो, कारण रूपा आपको बारंबार अभिवादन है, श्रिष्टी का संहार करने वाली जगनमाता प्रसन होईए, मैं आपके चरणों की शरण ग्रहन करता हूं मेरी प्रतिग्या सफल कीजिए मेरे प्रति आपके विमुक हो जाने पर कौन मेरी रक्षा कर सकता है भक्त वचसले शुभे आप मुझ भक्त पर कृपा कीजिए सुमुखी पहले शिव लोक में आप लोगों ने मुझे जो वर्दान दिया था उस वर को आपको सफल क करना चाहिए पर्शु राम द्वारा किये गए इस तवन को सुनकर अंबिका का मन प्रसन हो गया और भय मत करो यो कहकर वे वहीं अंतरधान हो गई जो मनुश्य भक्ति पूर्वक इस पर्शु राम कृत्स तोत्र का पाठ करता है वे अनायासी महान भय से छूट जाता है वे क्रिलोकी में पूजित, त्रैलोक्य विजई, ज्यानियों में श्रेष्ठ और शत्रुपक्ष का विमर्दन करने वाला हो जाता है इसी बीज ब्रह्मा जी धर्मात्माओं में श्रेष्ठ भ्रिगुवंशी पर्शु राम के पास आकर उनसे उस रहस्य का वर्णन करने लगे ब्रह्माजी बोले महाभाग राम अपनी प्रतिग्य सफल करने के लिए पहले तुम सूचंद्र की विजए के हेतु भूत रहस्य का मुझसे श्रवन करो पूर्वकाल में दुर्वासा ने सूचंद्र को दशाक्षरी महाविद्या तथा भद्रकाली का परम दुरलब कवच प्रदान किया था भद्रकाली का कवच देवताओं के लिए भी अत्यन्त धुरलब है यह कवच संपूर्ण शत्रूओं का विनाश करने वाला अत्यन्त पूजनिये, प्रशंसनिये और त्रिलोकी पर विजय पाने का कारण है वह कवच जिसके गले में वर्तमान है उसे जीतने के लिए भूतल पर तुम कैसे समर्थ हो सकते हो अतेह भारगव तुम भिक्षा के लिए जाओ और राजा से प्रार्थना करो सूर्य वंश में उत्पन हुआ वह राजा परम धर्मात्मा एवं दानी है मांगने पर वह निश्चे ही प्राण, कवच, मंत्र आदी सब कुछ दे डालेगा मुने तब परशुराम सन्यासी का वेश धारन करके राजा के पास गए और उससे उन्होंने मंत्र तथा परम अद्भुत कवच की याचना की तब राजा ने अत्यंत आदर पूर्वक उन्हें मंत्र और कवच दे दिया तदनंतर परशुराम ने शंकर जी के त्रिशूल से उस राजा का काम तमाम कर दिया तशाक्षरी विद्या तथा काली कवच का वर्णन नाराजी ने कहा सरवग्यनात अब मैं आपके मुख से भद्र काली कवच तथा उस तशाक्षरी विद्या को सुनना चाहता हूं श्री नारायन बोले नारत मैं दसाक्षरी महाविद्या तथा तीनों लोकों में दुरलब उस गोपनिय कवच का वर्णन करता हूँ सुनो ओम हरीम श्रीम कलिम कालिकाय स्वाहा यही दसाक्षरी विद्या है इसे पुषकर तेर्थ में सूरिक रहन के आउसर पर दुर्वासा ने राजा को दिया था उस समय राजा ने दस लाग जब करके मंत्र सिद्ध किया और उस उत्तम कवच के पांच लाग जब से ही सिद्ध कवच हो गए ततपश्यात वियायुध्या में लोट आए और इस कवच की कृपा से उन्होंने सारी प्रित्वी को जीत लिया नारत जी शिव की विजे के लिए नारायन ने कृपा करके शिव को जो परम अधबुत कवच प्रदान किया था उसका वर्णन करता हूं सुनो मुने वो कवच अत्यंत गोपनियों से भी गोपनिये तत्व स्वरूप तथा संपूर्ण मंत्र समुदाय का मूर्तिमान स्वरूप है उस ओम रीम नेत्रों की रक्षा करे ओम रीम त्रिलो चने स्वाहा सदा मेरी नासिका की रक्षा करे क्रीम कालिके रक्ष रक्ष स्वाहा सदा दातों की रक्षा करे ओम रीम क्रीम कालिकाय स्वाहा सदा कंठ की रक्षा करे ओम रीम कालिकाय स्वाहा सदा दोनों कानों की रक्षा करे। ओम रीम चामुंडाय स्वाहा सदा मेरे सरवांग की रक्षा करे। वस ये कवच समस्त मंत्र समूह का मूर्त रूप संपूर्ण कवचों का सारभूत और उतक्रिष्ट से भी उतक्रिष्ट तर है। इसे मैंने तुम्हें बतला दिया। जो इस कवच को जाने बिना जगत जननी काली का भजन करता है। उसके लिए एक करोर जब करने पर भी ये मंत्र सिद्ध दायक नहीं होता। सूचंद्र पुत्र पुष्कराक्ष के साथ परशुराम का युद्ध परशुपतास्त्र छोडने के लिए उध्यत परशुराम के पास विष्णु का आना और उन्हें समझाना विष्णु का विपरवेश से पुत्र सहित पुषकराक्ष से लक्ष्मी कवच तथा नारायन कहते हैं ब्रह्मन रणक शेत्र में राजाधी राजों के शिरोमनी सूचंद्र के गिर जाने पर तीन अक्षों हीनी सैना के साथ पुश्कराक्ष आधमका महान पराक्रमी राजा पुश्कराक्ष सूर्यवंश में उत्पन महालक्ष्मी का सेवक लक्ष्मीवान और वह सूच चंद्र का पुत्र था उसके गले में महालक्ष्मी का मनोहर कवच बंधा था जिसके प्रभाव से वह परमेश्वर्य संपन और त्रीलोक विजई हो गया था उसे देखकर बुद्धिमान परशुराम के सभी भाई हाथों में नाना प्रकार के शस्त्र अस्त्र धारन करके युद्ध करने के लिए आडटे राजा ने लीला पूर्वक बाण समुह की वर्षा करके उन्हें छेत डाला तब उन वीरों ने भी हस्ते हस्ते उन बाणों के टुकडे टुकडे कर डाले फिर तो पुश्कराक्ष के साथ घोर युद्ध आरंब हुआ परशुराम ने परशुपत अस्त्र के सिवा सभी अस्त्र शस्त्रों का प्रियोग किया पर पुश्कराक्ष ने सबको काट गिराया तब अपने समस्त शस्त्र अस्त्रों को विफल देखकर परशुराम ने सनान करके शिवजी को प्रणाम किया और पशुपत अस्त्र का प्रियोग करना चाहा इतने में भगवान नारायन ब्रह्मन का वेश धारन करके वहाँ प्रकट हो गए और बोले ब्रह्मन वेश धारी नारायन ने कहा वद्स भारगव यह क्या कर रहे हो तुम तो ग्यानियों में श्रेष्ट हो फिर भ्रमवश क्रोधा वेश में आकर मनुश्य का वद करने के लिए पाशुपत का प्रियोग क्यों कर रहे हो इस पाशुपत से तो ततकाल ही सारा विश्व भस्म हो सकता है क्योंकि यह शस्त्र परमेश्वर श्री कृष्ण के अतिरिक्त और सबका विनाशक है अहो पाशुपत को जीतने की शक्ती तो सुदर्शन चक्र में ही है क्योंकि श्री हरी का सुदर्शन चक्र समस्त अस्त्रों का मान मर्दन करने माला है शिवजी का पाशुपत अस्त्र और श्री हरी का सुदर्शन चक्र ये ही दोनों तीनों लोकों में समस्त अस्त्रों में प्रधान है इसलिए भ्रह्मन तुम पाशुपत अस्त्र को रख दो और मेरी बात सुनो इस समय तुम जिस प्रकार महाबली राजा पुश्कराक्ष को जीत सकोगे तथा जिस प्रकार अजय कार्त वीर्य पर विजय पा सकोगे वह सारा उपाय तुम्हें बतलाता हूँ सावधानत्या श्रवन करो महालक्ष्मी का कवच जो तीनों लोकों में दुरलब है पुश्कराक्ष ने भक्ति पूर्वक विधी विधान के साथ अपने गले में धारण कर रखा है और पुश्कराक्ष का पुत्र दुर्गती नाशनी दुर्गा का परम अद्भुत एवं उत्तम कवच अपनी दाहिनी भुजा पर बांधे हुए हैं इन कवचों की कृपा से वे दोनों विश्व पर विजय पा लेने में समर्थ हैं उनके शरीर पर कवचों के वरतमान रहते त्रिभूवन में उन्हें कौन जीत सकता है मुने मैं तुम्हारी प्रतिग्या सफल करने के निम्मित उन दोनों के सन निकेट मांगने के लिए जाऊंगा और उनसे कवच की याचना करूंगा ब्रहमन की बात सुनकर परशुराम का मन भैभीत हो गया तब वे दुखी हृदय से उस वृद्ध ब्रहमन से बोले परशुराम ने कहा महा प्राग्ये ब्रहमन रूपधारी आप कौन है मैं यह नहीं जान पा रहा हूं अतह मुझ अंजान को शीग्र ही अपना परिचय दीजिए तत पश्चात राजा के पास जाईए परशुराम का वचन सुनकर भ्रहमन को हसी आ गई वे मैं विश्नु हूं यों कहकर राजा के पास याचना करने के लिए चले गए उन दोनों के सन्निकट ज दोनों कवच दान कर दिये भगवान विश्नु उन कवचों को लेकर वेकुंट को चले गए नारज जी ने पूछा महामुने भूपाल पुश्कराक्ष को महालक्षमी का कवच किसने दिया था तथा पुश्कराक्ष के पुत्र को दुर्गा का दुरलब कवच किसने बताया था आप इसे बतलाने की कृपा करें क्योंकि इसे सुनने की मेरी प्रबल उतकंठा है जगत गुरो साथ ही मुझे यह भी बताईए कि उन दोनों के कवच कैसे थे उनका क्या फल है और वे दोनों मंत्र किस तरहें के थे श्री नारायन ने कहा नारद बुद्धिमान पुश्कर को महालक्ष्मी का कवच और दशाक्षर मंत्र सनत कुमार ने दिया था उन्हों ने ही गोपनिय स्तोत्र उसका चरित पूजा की विधी और साम वेदोक्त मनोहर ध्यान भी बतलाया था दुर्गा का कवच गुहय स्तोत्र और दशाक्षर मंत्र पूर्वकाल में दुर्वासा पुष्कराक्ष पुत्र को प्रदान किया था इसके पश्चाद देवी के उस परम अद्भुत संपूर्ण चरित को सुनोगे जिसे उन्होंने महा युद्ध के आरंभ में प्रार्थना करने पर बतलाया था अब मैं तुम्हें महा लक्ष्मी का मंत्र बतलाता हूँ उसे श्रवन करो ओम श्रीम कमल वासिनई स्वाहा यही वह परम अद्भुत मंत्र है मुने सनत कुमार ने बुद्धिमान पुष्कराक्ष को जो पूजा विधी और साम वेदोक्त ध्यान बतलाया था उसे सुनो सहस्त्र दल कमल जिनका आसन है जो भगवान पद्म नाप की सती साध्वी प्रियतमा है कमल जिनका घर है जिनका मुक कमल के सद्रिश और नेत्र कमल पत्र की सी आभा वाले हैं कमल का फूल जिन्हें अधिक प्रिये है जो कमल पुष्प की शयया पर शयन करती है जिनके हाथों में कमल शोभा पाता है जो कमल पुष्पों की माला से विभूशित है कमलों के आभूशन जिनकी शोभा बढ़ाते हैं जो स्वयम कमलों की शोभा की वृध्धी करने वाली ह और मुस्कुराती हुई जो कमल वन की और निहार रही हैं उन पदमिनी देवी का मैं आनंद पूर्वक भजन करता हूँ साधक को चाहिए कि चंदन का अश्ट दल कमल बनाकर उस पर कमल पुषपों द्वारा महालक्ष्मी की पूजा करें फिर गण का भली भांती पूजन करके उन्हें शोड़ शोपचार समर्पित करें तदनंतर स्तुती करके भक्ती पूर्वक उनके सामने सिर जुकावें ब्रह्मन अब सबका सार रूप कवच तुम्हें बतलाता हूँ सुनो श्री नारायन आगे कहते हैं विप्रवर भगवान पद्म नाब ने अपने नाभी कमल पर स्थित ब्रह्मा को लक्ष्मी का जो परम शुप कारप कवच प्रदान किया था उसे सुनो उस कवच को पाकर ब्रह्मा ने कमल पर बैठे बैठे जगत की सुरिष्टी की और महालक्ष्मी की कृपा से वे लक्ष्मी वान हो गए फिर पद्मालय से वरदान प्राप्त करके ब्रह्मा लोकों के अधीश्वर हो गए उन्हीं ब्रह्मा ने पद्मकल्प में अपने प्रिये पुत्र बुद्धीमान सनत कुमार को यह परम अध्भुत कवच दिया था नारद सनत कुमार ने वह कवच पुष्कराक्ष को प्रदान किया था जिसके पढ़ने एवं धारन करने से प्रह्मा समस्त सिध्धों के स्वामी, महान परम एश्वर्य से संपन और संपूर्ण संपदाओं से युक्त हो गए संपूर्ण संपत्यों के प्रदाता इस कवज के प्रजापती रिशी है, ब्रहती छंद है, स्वयम पदमाल्या देवी है और धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष में इसका विनियोग किया जाता है, यह परम अद्भुत कवज महा पुरुषों के पुन्या का कारण है ओम रीम कमल वासिनई स्वाहा मेरे मस्तक की रक्षा करे, श्रीम मेरे कपाल की और श्रीम श्रियाई नमह नेत्रों की रक्षा करे, ओम श्रीम श्रियाई स्वाहा सदा दोनों कानों की रक्षा करे, ओम रीम श्रीम क्लीम महा लक्षमेई स्वाहा मेरी नासिका की रक्षा करे ओम श्रीम पदमालियाई स्वाहा सदा दांतों की रक्षा करे ओम श्रीम कृष्ण प्रियाई स्वाहा सदा दांतों के छिद्रों की रक्षा करे ओम श्रीम नारायनेशाई स्वाहा सदा मेरे कंट की रक्षा करे ओम श्रीम केशव कांतेई स्वाहा सदा मेरे कंधों की रक्षा करे ओम श्रीम पदमालियाई स्वाहा सदा दांतों की रक्षा करे ओम रीम श्रीम संसार मात्रे स्वाहा सदा मेरे वक्षे स्थल की रक्षा करे ओम श्रीम श्रीम क्रिश्न कांतेई स्वाहा सदा पीट की रक्षा करे ओम रीम श्रीम श्रियेई स्वाहा सदा मेरे हाथों की रक्षा करे ओम श्रीम निवास कांतेई स्वाहा सदा मेरे पैरों की रक्षा करे ओम रीम श्रीम क्लीम श्रियेई स्वाहा मेरे सरवांग की रक्षा करे पूर्व दिशा में महालक्ष्मी और अगनी कोण में कमलाल्या मेरी रक्षा करें दक्षिन में पद्मा और नैरित्य कोण में श्री हरी प्रिया मेरी रक्षा करें पश्चिम में पद्माल्या और वायवय कोण में स्वयम श्री मेरी रक्षा करें उत्तर में कमला और इशान कोण में सिंधु कन्या का रक्षा करें उधर्व भाग में नारायनेशी रक्षा करें अधो भाग में विश्णु प्रिया रक्षा करें विश्णु प्राणाधिका सदा सब और से मेरी रक्षा करें वत्स इस प्रकार मैंने तुमसे इस सर्वेश्वर्य प्रद नामक परम अध्भुत कवच का वर्णन कर दिया। यह समस्त मंत्र समुदाय का मूर्ती मान स्वरूप है। धर्मात्मा पुरुष भ्रामन को मेरू के समान सुवर्ण का पहार दान करके जो फल पाता है उससे कहीं अधिक फल इस कवच से मिलता है। जो मनुष्य विधिवत गुरु की अर्चना करके इस कवच को गले में अथ्वा दाहिनी बुझा पर धारन करता है। वह प्रत्येक ज देवेंद्रों तथा राक्षस राजों द्वारा निश्चे ही अवध्य हो जाता है। जिसके गले में यह कवच विध्यमान रहता है। उस बुद्धी मानने सभी प्रकार के पुण्य कर लिये। संपूर्ण यग्यों में दीक्षा ग्रहन कर ली और समस्त तीर्थों में स् भी इसे जिस किसी को नहीं देना चाहिए। अपीतु शर्णागत एवं गुरु भक्त शिश्य के सामने ही प्रकट करना चाहिए। इस कवच का ज्यान प्राप्त किये बिना जो जगत जन्नी लक्षमी का जब करता है। उसके लिए करोडों की संख्या में जब करने पर भी म अंत्र सिध्धी दायक नहीं होता। दुर्गा कवच का वर्णन नारत जी ने कहा प्रभो महा लक्षमी के मनोहर कवच का वर्णन तो आपने कर दिया। ब्रह्मन अब दुर्गती नाशनी दुर्गा के उस उत्तम कवच को बतलाईए जो पदमाक्ष के प्रांटुल्य, जी श्री नारायन बोले, नारद प्राचीन काल में श्री कृष्ण ने गो लोक में ब्रह्मा को दुर्गा का जो शुप प्रत कवच दिया था, उसका वर्णन करता हूँ, सुनो। पूर्व काल में त्रिपूर संग्राम के अफसर पर ब्रह्मा जी ने इसे शंकर को दिया, जिस शंकर ने इसे गौतम को और गौतम ने पदमाक्ष को दिया, जिसके प्रभाव से विजई पदमाक्ष सातों द्वीपों का अधिपती हो गया, जिसके पढ़ने एवं धारन करने से ब्रह्मा भूतल पर ज्यानवान और शक्ति संपन्न हो गये, जिसके प्रभाव से शिव सर ब्रह्मान विजई नामक कवच के प्रजापती रिशी हैं, गायतरी चंद है, दुर्गती नाशिनी दुर्गा देवी हैं और ब्रह्मान विजई के लिए इसका विनियोग किया जाता है, यह परम अद्भुत कवच महा पुरुषों का पुर्ण्य तीर्थ है, ओम रीम दु कित्रों की रक्षा करे, ओम दुर्गाई नमह सदा मेरे दोनों कानों की रक्षा करे, ओम रीम श्रीम सदा सब और से मेरी नासिका की रक्षा करे, रीम श्रीम हूम दातों की और क्लीम दोनों ओष्ठों की रक्षा करे, क्रीम क्रीम कंट की रक्षा करे, दुर्गे कपोल की रक्षा करे दुर्ग विनाशिनई स्वाहा निरंतर कंधों की रक्षा करे विपद विनाशिनई स्वाहा सब और से मेरे वक्षे स्थल की रक्षा करे दुर्गे दुर्गे रक्ष नीती स्वाहा सदा नाभी की रक्षा करे दुर्गे दुर्गे रक्ष रक्ष सब और से मेरी पीट की रक्षा करे। प्रकार मैं तुम्हें यह ब्रह्मान विजय नामक कवच बतला दिया। यह परम अद्भुत तथा संपूर्ण मंत्र समुदाय का मूर्तिमान स्वरूप है समस्त तीर्थों में भली भांती गोता लगाने से संपूर्ण यग्यों का अनुष्ठान करने से तथा सभी प्रकार के वृतो अपवास करने से जो फल प्राप्त होता है वह फल मनुष्य इस कवच के धारन करने से पा लेता है जो विधी पूर्वक वस्त्र, अलंकार और चंदन से गुरु की पूजा करके इस कवच को गले में अत्वा दाहिनी भुजा पर धारन करता है वह संपूर्ण शत्रूओं का मर्दन करने वाला तथा त्रिलोक विजई होता है जो इस कवच को न जानकर दुर्गती नाशिनी दुर्गा का भजन करता है उसके लिए एक करोड जब करने पर भी मंत्र सिध्धी दायक नहीं होता नारद यह काण्व शाखोक्त सुन्दर कवज जिसका मैंने वर्णन किया है परम गोपनिये तथा अत्यंत दुर्लब है इसे जिस किसी को नहीं देना चाहिए परशुराम द्वारा पूत्र सहित राजा सहस्तराक्ष कवद कार्थवीर्य परशुराम युद्ध परशुराम की मुर्चा शिव द्वारा उन्हें पुनर जीवन दान श्री नारायन कहते हैं नारत जब भगवान विष्णू महालक्ष्मी कवच तथा दुरगा कवच को लेकर वैकुंठ चले गए तब भ्रिगु नंदन परशु राम ने पुत्र सहित राजा सहस्त्राक्ष पर प्रहार किया यदपी राजा कवचीन था तथा पी वो प्रयत्न पूर्वक ब्रह्मास्त द्वारा एक सप्ता तक युद्ध करता रहा अंततो गत्वा पुत्र सहित धराशाई हो गया सहस्त्राक्ष के गिर जाने पर महाबली कार्ट विर्यारजुन दो लाक अक्षोहिनी सेना के साथ स्वयम युद्ध करने के लिए आया वो रत्न निर्मित खोल से अक्षादित सुर्ण मय रत पर सवार हो अपने चारों और नाना प्रकार के अस्त्रों को सुसजित करके रण च्छत्र उसकी शोभा बढ़ा रहा था वो रत्नों के गहनों से विभूशित था उसके सर्वांग में चंदन की खौर लगी हुई थी उसका रूप अत्यंत मनोहर था वो मंद मंद मुस्कुरा रहा था राजा मुनिवर पर शुराम को देख रत से उतर पड़ा और उन्हें प्रणाम कर पुनह रत पर सवार हो राज समुदाय के साथ सामने खड़ा हुआ तब पर शुराम ने राजा को समयोजित शुभाशिरवात दिया और पुनह यों कहा अनियायों सही तुम स्वर्ग में जाओ नारत इसके बाद वहां दोनु से नाओं में युद्ध होने लग शुष्ट धारियों में श्रेष्ट परशुराम को अपनी तता राजा की सेना नहीं दिख रही थी फिर तो परस पर घोर दिव्यास्त्रों का प्रयोग होने लगा अंत में राजा ने दत्तात्रे के दिये हुए अमोग शूल को यथा विधी मंत्रों का पाठ करके परशुर धराशाई हो गए तद्रंतर भगवान शीव ने वहां आकर परशुराम को पुनर जीवन दान दिया इसी समय वहां युद्ध स्थल में भक्त वत्सल कृपालु भगवान दत्तात्रे शिष्ष की रक्षा करने के लिए आ पहुँचे फिर परशुराम ने कृद्ध होकर पा से बजा रहे हैं सैकडों गोप जिनके साथ हैं जो मुस्कुराते हुए प्रज्वलित सुदर्शन चक्र को निरंतर घुमा रहे हैं और अनेकों पार्शदों से घिरे हुए एवं ब्रह्म्हा विष्णू और महेश्वर जिनका स्तवन कर रहे हैं वे गोप वेश धारी श्र राजा की दाहिनी भुजा पर बंधा हुआ है अतहा योगियों के गुरू शंकर भिक्षा रूप से जब उस कवच को मांग लेंगे तभी परशुराम राजा का वद करने में समर्थ हो सकेंगे नारत उस आकाश वानी को सुनकर शंकर ब्रह्म्हा का रूप धारण करके गए और राजा से याचना करके उसका कवच मांग लाए फिर शंभू ने श्रिक्रिष्न का वो कवच परशुराम को दे दिया इसके बाद देवगण अपने अपने उत्तम स्थान को चले गए तब परशुराम ने राजा को युद्ध के लिए प्रेरित करते हुए कहा परशुर परशुराम में यथोवर्धक कार्य किया है इस समय मुझे मुर्शित कर दिया है सभी राजाओं को जीत लिया है लीला पूर्वक रावन को काबू में कर लिया है और दत्तात्रे द्वारा दिये गए त्रिशूल से मुझे पराजित कर दिया है परशुराम की बात सुनकर प प्रिट्वी का क्या उत्तम शाषन किया भूथल पर मेरे समान कितने भूपाल इस लोक से चले गए मेरी बुद्धी तेज पराक्रम विविद प्रकार की युद्ध निपूर्टा लक्ष्मी एश्वर्य ग्यान दान शक्ति लौकिक गुण आचार विने विद्या के शरीर में तिरोहित हो जाएगी समय आने पर सभी देवता मर जाएंगे और समय आने पर त्रिलोकी में स्थित समस्त चर अचर प्राणी नश्ट हो जाते हैं काल का अतिक्रमन करना दुश्कर है परातपर श्रीकृष्ण उस काल के काल है और स्वेच्छा नुसार श्रिष् सारे विश्व जिनके रोए हैं वो महाविराट पूरुष के तेज से परमात्मा श्रीकृष्ण के सोलवे अंश के बराबर हैं जिससे शूद्र विराट उत्पन्न हुआ है जो सबका उत्कृष्ट करने के कारण है जो स्वेम स्रिष्टा है और ब्रह्मा जिसके नाभी कमल से उत्पन्न हुए हैं उस समय ब्रह्मा यत्न पूर्वक लाखों वर्षों तक भ्रह्मन करने पर भी जब नाभी कमल के दंड का अंत्र ना पा सके तब अपने स्थान पर स्थित हो गये वहां उन्होंने वायू का आहर करके एक लाख वर्ष तक तब किया तद्रंतर उन्हे स्रीकृष्ण गोप और गोपियों से घिरे हुए थे उनके दो भुजाएं थी हाथ में मुर्ली लिये हुए थे रत्न सिहासन पर आसीन थे और राधा को वक्ष श्थल से लगाए हुए थे उन्हें देखकर ब्रह्मा ने वारंबार प्रणाम किया और इश्वरेक्षा जान चरी के कारण भूत ब्रह्मा विष्णु महेश्वर सभी विश्वो में स्रीकृष्ण की कला से उत्पन्न हुए है प्रकृति सबको जन्म देने वाली है और श्रेक्रिश्ण प्रकृति से परे हैं माया पती परमेश्वर भी उस प्रकृति रूपिनी शक्ति के बिना श्रि कट हो जाती है जैसे मिट्टी के बिना कुमहार घड़ा नहीं बना सकता और स्वर्ण के बिना सोनार कुंडल का निर्मान करने में असमर्थ है वो शक्ति ईश्वर की इच्छा से सिस्टिकाल में राधा पद्मा सावित्री दुर्गा देवी और सरस्वती के नाम से पांच प् वे लक्षमी नाम से पुकारी जाती है जो वेद शास्त्र और योग की जननी है परम दुरलप और परमेश्वर की विध्या की अधिश्थात्री देवी है उनका नाम सावित्री है जो सर्व शक्ति स्वरूपिणी सर्व ग्यानात्मिका सर्व स्वरूपा और बुद्धी की अधिष्ठात्री देवी हैं वे दुर्ग नाशनी दुर्गा कहलाती हैं जो वानी की अधिष्ठात्री देवी सदा शास्त्र ज्यान प्रदान करने वाली है तथा जो श्रीकृष्ण के कंठ से उत्पन्न हुई है वे देवी सरस्वती कहीं जाती है आदी में स्वयम मूल भू प्रकृति परमेश्वरी देवी पांच प्रकार की थी, परंतु वे ही पीछे श्रिष्टी करम से बहुत सी कलाओं वाली हो गई, श्रिष्टी कला में माया द्वारा अस्त्रियां प्रकृति के और पुरुष गंड पुरुष के अंश से उत्पन्न हुए, क्योंकि माया शक्त बिना श्रिष्टी नहीं हो सकती, प्रत्यक विश्व में श्रिष्टी सदा ब्रह्मा से ही प्रकट होती है, विश्णु उसके पालक हैं और निरंतर मंगल प्रदान करने वाले शिव संहारक हैं, परशुराम ये ग्यान धत्तात्रय जी का दिया हुआ है, उन्होंने पुषक धनुष हाथ में लेकर वो रत पर जा बैठा, ततपश्चात परशुराम ने श्रीहरी का स्मरण करते हुए ब्रहमास्त्र द्वारा राजा की सेना का सफाया कर दिया, फिर लीला पुर्वक पाशुपताश्त्र का प्रयोग करके राजा की जीवन लीला समाप्त कर दी, इस परशुराम ने श्रीवजी का स्मरण करते हुए खेली खेल में करमसा 21 बार प्रित्वी को राजाओं से शूनिकर दिया, परशुराम ने अपनी प्रतिग्या की रक्षा करने के लिए शत्रियों के गर्ब में स्थित तथा माता की गोद में खेलने वाले शिशुओं का नौ परशुराम ने 21 बार प्रित्वी को भूपालों से हीन देख और राम को फरसे द्वारा कृड़ा करते देख उनका नाम परशुराम रख दिया नारत तब देवता मुनी देवियां सिद्ध गंधर्व के नर ये सभी लोग परशुराम के मस्तक पर पुश्पों की व्रिष् परशुराम से वहां पधारे उनके सारे अंग पुलकायमान थे और नेत्रों में आनंद के आशु छलक आये थे वे सभी हाथ में दूब और पुश्प लेकर मंगलाशन कर रहे थे तब परशुराम ने दंड की भाती भूमी पर लेट कर उन सब को प्रणाम किया तब क्रमश का सारतत्व और परिणाम में सुख दायक वचन बोले ब्रह्मा ने कहा राम जो संपूर्ण संपत्यों को देने वाला पर्मोत क्रिष्ट सर्व सम्मत और सत्य है वह काण्व शाखोक्त वचन कहता हूं सुनो जो सभी पुजनियों में इश्ट पुजितम और प्रधान है वह जन्म देने के कारण जनक और पालन करने के कारण पिता कहा जाता है किन्तु मुने जो अन्य दाता पिता है वह जन्म दाता पिता से बढ़ा है क्योंकि पिता से उत्पन्न हुआ शरीर अन्य के बिना नित्शीन होता जाता है माता उन दोनों से सौ गुनी पुजिया मान्या और वंदनिया है क्योंकि गर्ब में धारन करने और पालन पोशन करने से वो उन दोनों से बढ़ी है शुरूती में ऐसा सुना गया है कि अपना अभिष्ट देव उन सबसे सौ गुना बढ़कर पुज्य है और ग्यान विद्या तथा मंत्र देने वाला गुरू अभिष्ट द कोने पर कोई धिरक्षा नहीं कर सकता इसलिए गुरू ही ब्रह्मा गुरू ही विष्ट में महेश्वर देव गुरू पर अर ब्रह्मणों से भी बढ़कर primary हैं गुरू ही ग्यान देते हैं और वो ग्यान भर्वकति उत्पन्न्न करता है इस प्रकार जो हरी भ्रवकति लगता है उससे बढ़कर बंधू दूसरा कौन है गुरू के दिये हुए मंत्र का जब करने से ग्यान की प्राप्ति होती है और उस ग्यान से सरवग्यता तथा से धी मिलती है अता गुरू से बढ़कर बंधू दूसरा कौन है गुरू द्वारा दी गई जिस विद्या के बल स से मनुष्य सर्वत्र सुख पूर्वक विजय होता है और जगत में पुझ भी हो जाता है उस गुरु से बढ़कर बंदु दूसरा कौन है हे पुत्र श्री कृष्ण तुम्हारे अभिष्ट देव हैं और स्वयम शंकर गुरु है अता तुम अभिष्ट देव से भी बढ़कर पुझनी गुरु की शरण ग्रहन करो जिनके आश्रे से तुमने 21 बार प्रित्वी को भूपालों से रहित कर दिया है और श्री हरी की भक्ती प्राप्त की है उन शिव की शरण में जाओ जो मंगल सुरूप कल्यान की मूर्ती, कल्यान दाता, कल्यान के कारण, पार्वती के आराध्य और शांत रूप हैं, अपने गुरु देव उन शिव की शरण में जाओ, तुम्हारे इस्ट देव जो गोलोकनात भगवान श्रीकृष्ण हैं, वे ही अपने अंश से शिव का रूप धारन करके ही तुम्हारे लिए गुरु हुए हैं, अतह उनी की शरण ग्रहन क के कारण सनातन मृत्यू को जीतने वाले तथा काल के भी कारण हैं, उन गुरु की शरण में जाओ, जो ब्रह्म जयोती स्वरूप, भक्तों के लिए मूर्तिमान, अनुगरह, सरवग्य, ऐश्वर्य, शाली और सनातन हैं, उन गुरुदेव की शरण का आश्रे लो, प्रकृ जन्मा ब्रह्मा मुनियों के साथ चले गए, तब परशुराम ने भी कैलास जाने का विचार किया। श्वी को क्षत्रियों से रहित कर दिया, तब वे अपने गुरु देप, शिव को नमस्कार करने, और गुरु पतनी, अंबा शिवा को, तथा दोनों गुरु पुत्र, कार्तिके और गणेश्वर को, जो गुणों में नारायन के समान थे, देखने के लिए कैलास को चले, व वहां उन्होंने अत्यांत रमणिये परम मनोहर नगर देखा, वेह नगर ऐसी बड़ी-बड़ी सडकों से सुशोभित था, जो अत्यांत भली लगती थी, उनकी भूमी सोने की भूमी कीसी थी, चिन पर शुद्ध स्वटिक के सद्रिश मनिया जड़ी हुई थी, उस नगर में चारों और सिंदूर कीसी रंग वाली मनियों की वेदिकाएं बनी थी, वेह राशी की राशी मुकताओं से संयुक्त और मनियों के मंडपों से परिपूर्ण था, उसमें यक्षों के एक अरब दिव्य भवन थे, जो रतनों और कांचनों से परिपूर्ण, यक शेंद्र गणों से परिवेश्टित और मनि निर्मित किवाड, खंबे और सीड़ियों से शोभाएं मान थे, वेह नगर दिव्य सुवर्ण कल्षों, चांदी के बने हुए श्वेद चमरों, रतनों के अभूशनों से विभूशित था, वेह उद्दीप्त होती हुई लिए हुए निरंतर स्वचंदता पूर्वक हसते और खेरते हुए सुंदर सुंदर बालकों एवं बालिकाउं तथा स्वर्ग गंगा के तट पर उगे हुए पारिजात के व्रिक्ष समूहों से खचाखच भरा था, सुगंधित एवं खिले हुए पुश्प समूहों से पन, कल्प व्रिक्षों का आश्रय लेने वाले कामधेनू से पुरस्कृत, सिद्ध विद्या में अत्यंत निपुन, पुन्यावान सिद्धों द्वारा सेवित था, जो तीन लाख योजन उचे और सो योजन के विस्तार वाले थे, जिनमें सैंक्डों मोटी मोटी डालिया थी, जो असंख्य शाखा समुहों और असंख्य फलों से संयुक्त थे, परम मनोहर शब्द करने वाले विभिन प्रकार के पक्षी समुहों से व्याप्त थे, शीतल सुगंधित वायू जिन्हें कमपायमान कर रही थी, ऐसे अविनाशी वट व्रिक्षों से, सहस्त्रों पु वह नगर सुशोभित था, उसे देख कर परशुराम का मन अत्यंत प्रसनता से खिल उठा, फिर सामने ही उन्हें शंकर जी का शोभाशाली रमणिय आश्रम दिख पड़ा, विश्व कर्मा ने बहु मूल्य सुनहली मनियों द्वारा उसकी रचना की थी, उसमें हीरे जड़ हुए थे, वह 15 योजन उचा और 4 योजन विस्त्रित था, उसके चारों और अत्यंत सुन्दर सुडोल चोकोर पर कोटा बना हुआ था, दर्वाजों पर नाना प्रकार की चित्रकारियों से युक्त, रतनों के किवार लगे थे, वह उत्तम मनियों की वेदियों से युक्त, तथा मनियों के खंबों से सुशोभित था, नारद परशुराम ने उस आश्रम के प्रधान द्वार के दाहिनी और वरिशेंद्र को और बाई और सेह, तथा नंदीश्वर, महाकाल, भयंकर पिंगलाक्ष, विशालाक्ष, बान, महाबली विरुपाक्ष, विक्ताक्ष, भा पिंगार भैरव, भयंकर काल भैरव, रुरु भैरव, इश्की सी आभावाले महा भैरव, क्रिश्नांग भैरव, द्रेडपराक्रमी, क्रोध भैरव, क्रिपाल भैरव, रूद्र भैरव, तथा सिध्धेंद्रों, रूद्र गणों, विद्याधरों, गुह्यकों, भूतों प्रेतों, पिशाचों, कूश मांडों, भ्रह्म राक्षसों, वेतालों, दानवों, जटाधारी योगींदरों, यक्षों, किम पुरुषों और किन्रों को देखा। उन्हें देख कर भ्रिगु नंदन ने उनके साथ वार्तालाब किया, फिर नंदिकेश्वर की आज्या ले, वे प्रसन्न मन से भीतर गुशे। शीशे उन मंदिरों की शोभा बढ़ा रहे थे। उनमें गो रोचना नामक मनियों के हजारों खंबे लगे थे और वे मनियों की सीडियों से संपन्न थे। परशु राम ने उनके भीतरी द्वार को देखा जो नाना प्रकार की चित्रकारी से चित्रित तथा हीरे मोतियों की गुंती हुई मालाओं से सुशोभित था। उसकी बाई और कार्तिके और दाहिनी और गणेश तथा शिव तुल्य पराक्रमी विशाल काय वीर भद्र दिख पड़े। नारद वहाँ प्रधान प्रधान पार्शत और क्षेत्र पाल भी रतना भर्णों से विभूशित हो रतना निर्मित सिंहासनों पर बैठे हुए थे। महान बल पराक्रम से संपन ब्रिगुवंशी परशुराम उन सबसे संभाशन करके हाथ में फरसा लिये हुए शीग्रही आगे बढ़ने को उध्यत हुए। उन्हें आगे बढ़ते देखकर गनेश ने कहा भाई शन भर ठहर जाओ। इस समय महादेव निद्रा के वशीभूत होकर शयन कर रहे हैं। मैं उन इश्वर की आग्या लेकर यहां आता हूँ और तुम्हें साथ लिवा ले चलूँगा। इस समय रुख जाओ। गनेश की बात सुनकर महाबली परशुराम जो ब्रहस्पती के समान वक्ता थे कहने के लिए उध्यत हुए।